हेलो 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 क्या हाल चाल भाई सूप्रभात गुड मॉर्निंग एवरिबड़ी तो एक्जाम में अब तो सर दस दिन से कम बाकी है ग्यारा तारिक हो चुकी है समय पलट चुका है क्या हाल चाल भाई सबके हाउस दा जोष एर और वी ओडिबल आर वी विजिबल क्या हम ओडिबल और विजिबल है हेलो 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 सूप्रभात चलो चलो दिग गए कुछ मेरी चैट अडग गई थी तो मुझे लगा यार आवा वाज वाज तो नहीं हारी कई से क्या हाल चाले भई तो यार सूपर डूपर एक्साइटेड सूपर डूपर हैपी अब आप पुछोगे सर हैपी क्यूं क्या हो गया है ऐसा एक बच्चा निपाल से भी है अरे वाज क्या बात है ओसम अर्यू डूइंग तो भी सबसे पहले थोड़ा बात स्ट्रेच रोगेरा कर लिया जाए सुबह सुबह ताकि एकदम जोश भी सुपर हायर है फोकस भी बना रहे थोड़ा प्रड़ायम और आयम कर लिया जाए फिर शुरू करें बच्चा उल्ला ऐलव यू सर ऐलव यू टू ओ ओ ओ बहुत प्यार बरसते वे सुबह सुबही सब चंगा सी तो यार देखो कल मैं इसरल का जो लर्निंग सेंटर है वहां गया बच्चों का हमेशा बहुत प्यार मिलता है उपर वाले की बहुत क्रिपा है हम सब पे कि आप जैसे इतने प्यारे प्यारे बच्चे हमें मिलते रहते हैं मोटिवेट करते रहते हैं इंस्पायर करते रहते तो वहाँ पे बच्चों ने बोला कि सर देखो लास्ट टाइम पे सब ने हमारा हाथ हमारा साथ छोड़ दिया था लास्ट के पंदरा दिन में रिविजन कैसे करना है इतना मुश्किल हो जाता है समझना क्योंकि हमारे पास प्रॉपर रिसोर्स नहीं होता है पर इसरल हमेशा समर चला के हमारी ये लास्ट टाइम की जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है जो हमको समझ में नहीं आता वो प्रॉब्लम हमसे दूर कर लेता है मेरे को यार इतना प्राउड फील हुआ पूरी टीम पे तो यार किस कि इस समर से बहुत मदद हो रही है और उसका confidence बढ़ रहा है और उसको आप लग रहा है कि हाँ 10, 12, 15 question तो extra आप लगी जाएंगे क्योंकि हम समर फॉलो कर रहे है किस किस का ये हो रहा है पहले ये बताओ किस किस को ऐसी फील आ रही है कि हाँ सर चीजें पकड़ाई में आ रही है चीजें अब अच्छी हो रही है है ना चीजों को अब हम और बेटर रिटेन कर पा रहे है देख सकते हैं मैं एक fire के साथ बताओ यार ऐसे नहीं fire के साथ बताओ कि सर बिलकुल समझ में नहीं हा रहे है आप हो रहा है काफी बत चुगा हो रहा है चलो तो एर आज क्योंकि अब एक्जाम टाइम पास में आ चुका है बिना बिलकुल टाइम लगा है हम सीधाPower रिविजन पे खूद रहे है सबसे पहले मैंने वो वाला topic लिया है जिसमें सबसे ज़्यादा questions आते हैं तो we are going to start with hydrocarbon hydrocarbon में हम क्या-क्या कर रहे होंगे पूरा elkene, पूरी elkin, elkine और aromatic hydrocarbon ये चार topics हम इस hydrocarbon में खतम कर लेंगे आज 12 बजे तक mostly hydrocarbon हो जाएगा साड़े 11 बजे तक हो जाएगा बस आप लोग पूरे focus के साथ-साथ चलते रहें, बनते रहें ठीक है? तो यार शुरू करें, let's go आप लोग की इजाज़त हो तो शुरुआत करी जाएं और यार हम Israel में हमेशा जो इंडिया के best teachers हैं उनको लेकर आते हैं SMR में, क्योंकि ये last time है यार, आपने कहीं से भी पढ़ा हो, आप कहीं के भी बच्चे हो एक बच्चे ने इतना बढ़िया कुछ बोला था कि कुछ भी कर लो, कहीं से भी बढ़ लो SMR तो Israel से होगा सुपर मेगा रिविजन तो Israel से ही होगा तो यार, उसी चीज़ को आगे बढ़ाते हुए, आगे चलते हैं हम, और अब हम करेंगे hydrocarbon से शुरुआत ठीक है, let's go सुपर excited, इससे दो-तीन question आते हैं, आज हम अगले डेड़ घंटे में हमारे 12 नमबर बढ़ाने वाले हैं, 15 नमबर बढ़ाने वाले हैं, जो शायद negative हो जाते हैं, अब positive हो जाते हैं एक चीज़ का और जवाब दे दो ठीक है? एक चीज़ का और जवाब दे दो बीच बीच में mechanism थोड़े बहुत बताता चलू कि सिफ reactions मोटा मोटा revise कराता चलू ये और बता दो जिसको mechanism चाहिए वो mechanism लिख दो जिसको नहीं चाहिए वो बोलो no sir जिसको नहीं चाहिए वो no sir और बाकी बोलो mechanism बताओ यार देखो हम मैं तो सर पे कफन बांद के निकला हूँ कहीं पे कोई teacher तोड़ रहा है कहीं पे किसी को police protection चाहिए कहीं पे किसी को कुछ चाहिए सब लोग मेरा ये मेरा वो कर रहे है बच्चे का कोई नहीं सोच रहा है बच्चे का सोचो तुम जो भी बने हो बच्चे के कारण बने हो बच्चो का सोचो यार मैं तो से एक चीज ही बोलना चाहूंगा हम पागलों की तरह बच्चों का सोच रहे और ये आपसे वादा है जब आपके भी बच्चे हो जाएंगे तब भी हम बच्चों का सोच रहे होंगे We are here to stay We are here to make a dent कि भारत में पढ़ाई कैसे होती है और वो करके रहेंगे तो बच्चों ने मेकानिजम बोला है तो त当 बीच-वीच में मेकानिजम बताता चलूँगा ठीक है तो यार ये iLKIN के हमारे preparation methods है क्या है? iLKIN के हमारे preparation methods है सारे के सारे iLKIN को किस-kिस तरीके से prepare किया जाता है ठीक है? elcane जो होते हैं वो elcane, alkyne और alkyne में least reactive होते हैं ठीक है least reactive क्यों होते हैं ? बहुआ least reactive क्यों होते हैं, सर इसका क्या reason होता है ? जैसे मेरे पास मानदो, ethene है तो अगर ethene को किसी से भी reaction करना है तो दो bonds है मेरे पास यहाँ पर carbon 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 hydrogen single bond यह bond non-polar है कोई polarity नहीं है यह आपको कोई नहीं बताएगा सीधा सब reaction से चालू कर देते हैं सब कुछ रटना पड़ता है मैं उसमें बिल्कुल बिलीव नहीं करता आज organic को भी एकदम समझके बाते करके पढ़ेंगे पता भी नहीं चलेगा रिविजन कब हो गया है यह मेरा वादा है CH bond होता है यह भी almost non-polar होता है क्यों कि carbon और hydrogen की electronegativity is almost similar और यह दोनो bonds यह दोनो bonds काफी ज़्यादा strong होते है तो आप मानलो कोई मेरे पर attack करने आया मेरे पर कोई छोटा मोटा नन्ना मुन्ना सा ज्यादा powerful reagent नहीं आया नन्ना मुन्ना सा reagent आया तो क्या वो carbon carbon bond या carbon hydrogen bond को तोड़ पाएगा हाँ या ना चैट में जवाब देदो हाँ या ना हाँ या ना हाँ या ना क्या ये class 11 12 के student देख सकते हैं जो class 11 का और गयरिंग नहीं पड़े है देख लो यार कुछ-कुछ तो समझ में आई जाएगा फिर जब पूरा detail में बढ़ोगे तो easy रहेगा क्या कोई भी टटपंजू आदमी क्या कोई भी नन्ना मुन्ना सा चोटू मोटू सा इस पर attack कर पाएगा क्या नहीं कर पाएगा तो ये कैसे होते हैं least reactive होते हैं among alkin, alkin and alkin यहाँ पर electrons की भीड भी खटी नहीं है कि उस electron की भीड को ये दूर करना चाहे repulsion के गारण ऐसा कुछ नहीं हो रहा तो चलो हम शुरू करते हैं catalytic hydrogenation से फिर woods देखेंगे फिर decarboxylation, coal bay, fall bay, fanana, demaca करते हुए उसकी physical property देखते हुए फिर इसके chemical reactions देखते हुए हम आगे बढ़ते जाएंगे ठीक है? तो alkin's कम reactive होते हैं उनको बूला जाता है paraffin तो कहीं पे अगर paraffin लिखा आ जाए तो समझ जाना की समझते जाना की ये alkin की बात हो रही है paraffin कहीं पे भी लिखा आ जाए तो हम क्या समझेंगे? की the people are the talkings about the alkin's ठीक है? है ना? तो ये paraffin होते हैं paraffin मतलब little, effin मतलब reactivity तो अब सबसे पहले हम किसे करते हैं? भाई इसका preparation हम एक alkin को उठा के लेते हैं कि चला जा भाईया, alkin बनाना है हमको जुरत पढ़ रही है alkin की petrol वगिरा बनाने में बहुत काम आता है ये तो किसी भी alkin को पकड़के लिए आते हैं जब हम उसको alkin को पकड़के लाते हैं तो एक metal की presence में उसको catalyst बना कर हम hydrogen के साथ इसका reaction करवाते हैं ठीक है, आया समझ में है ना जैसे जैसे इस metal को हम क्या बोलेंगे कौन सा metal होता है ये बताओ ये nickel हो सकता है, palladium हो सकता है इन metals की presence में आप reaction करवाते हो तो होता क्या है थोड़ा सा इसकी detail बता देता हूँ कि जब alkene आती है metal के पास ठीक है तो metal जो है उसको electron से प्यार होता है तो वो क्या करता है इस alkene के पास जो दो extra electron है जो काफी reactive होते हैं उन electrons के साथ ऐसे एक temporary bond बना लेता है ठीक है, फिर अपने पास कौन आता है, hydrogen आता है इस hydrogen की बीच में एक bond हुआ करता था उसके electron भी ये metal अपने पास ले लेता है और ऐसे एक temporary bond बना लेता है this is a metal surface ये क्या है, एक metal का surface है यहाँ पर catalyst का क्या रोल है वो आपको बता रहो हूँ यहाँ से question आ जाते है ठीक है, फिर क्या होता है कि ये hydrogen कभी-कभी free हो जाता है गलती से तो ये जाके इधर attack कर देता है carbon और metal के bond पे तो carbon और metal का bond क्या होता है तूड जाता है, और यहाँ पर कौन जुड जाता है ये वाला hydrogen यहाँ पर attach हो जाता है similarly, उधर वाला hydrogen भी आता है similarly उधर वाला hydrogen भी आता है और यहाँ पे आके कुछ इस तरीके से कुछ इस तरीके से attach हो जाता है तो एलकीन से शुरू किया था क्या बन गया? एलकेन बन गया ठीक है? एलकीन से शुरू किया था और क्या बन गया? एलकेन बन गया क्या बन गया? गया ठीक है आया समझ में अच्छा अब एक मिल को बात बताओ मैं मेटल का ब्लॉक लूँगा कि इसको पाउडर्ड फॉर्म में लूँगा मैं पाउडर्ड फॉर्म में लूँ कि पूरा का पूरा बड़ा ब्लॉक लूँ मेटल का बताओ चलो जिसको पता है मैं powdered form में लूँ कि मैं block की form में लूँ बताओ जरा किस form में लूँ इस series से question आएंगे क्या हर साल 30 में से 18 20 question इसी series में से आते हैं इस बार भी आएंगे powdered form में मेरे को लेना है powdered form में मेरे को क्यों लेना है क्योंकि जितना ज़्यादा surface area बढ़ाऊंगा उतने ज़्यादा carbon और उतने ज़्यादा hydrogen मेरे surface पे absorb होंगे मतलब absorb में adsorb होंगे क्या होंगे adsorb होंगे reaction उतना ही तेज आगे बढ़ेगा तो ये हो गया इसका अपना पूरा mechanism ठीक है आया समझ में कि ये reaction कैसे होता है ठीक है आगे चलें एलकेन से शुरू किया था hydrogen लिया catalyst की presence में मिल गया हमको alkane क्या मिल गया हमको? हमको alkane मिल गया ये सबसे common तरीका है alkane बनाने का पूरी दुनिया में ठीक है बाउटर लेंगे surface इरे बढ़ाने के लिए कितने बच्चे ऐसे हैं अभी तो मैंने visualize भी नहीं कराया जिनको पहली बार ये mechanism पता चला है अभी तक तो सर रखते आ रहे थे आज पहली बार समझ में आया औरे हो कैसे रहा है कितने बच्चे ऐसे हैं जिनको पहली बार समझ में आया कि mechanism कैसे हो रहा इसका? चलो ठीक है जागे हैं सब? ओहो कुछ बच्चे बोले मुझे कुछ बच्चे बोले मैं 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 आगे जलते हैं है ना? तो हम catalysts कौन कौन लेते हैं PD-PT ordinary temperature पे palladium platinum ये काफी अच्छा surface प्रोवाइड करते हैं तो ordinary temperature pressure पे काम हो जाता है अगर आप निकल लेते हो तो इसी reaction को Sebatiar and Sanderson's reaction बोला जाता है आप PD-PT ले रहे हो तो normal hydrogenation हो गया अगर आप निकल ले रहे हो 200-300 degrees Celsius पर थोड़ा साब आपने temperature बढ़ा दिया reaction को करवाने के लिए activation energy से पार ले जाने के लिए तो उसको Sebatiar Sander बोला जाता है आप राने निकल भी ले सकते हो ठीक है? methane इस तरीके से prepare नहीं हो सकती सर, methane क्यों नहीं prepare हो सकती? अब बावड़ों alkene या alkene मनाने के लिए minimum 2 carbon तो चाहिए अकेले carbon के alkene कैसे बनाओगे? तो जब 2 carbon minimum alkene मनाने के लिए चाहिए और alkene से alkene बन रहा है तो फिर हम methane prepare नहीं कर सकते क्योंकि methane क्या होता है? CH4 एक carbon का alkene तो alkene एक carbon की होती नहीं है तो इसलिए एक carbon का alkene नहीं बन सकता hydrogenation के through ठीक है? आचा एक चीज और क्या catalyst reaction में participate करता है क्या? क्या catalyst reaction में participate करता है क्या? यह important point था methane not possible which of the following alkanes can be formed from hydrogenation चार option आ जाएंगे एक methane होगा तो आप cannot be formed में methane को टिक मार के आओगे यह question बहुत बार आया है अभी भी आ सकता है नहीं हो सकता तो क्या मैं catalyst को भुवाजी बोल सकता हूँ? भुवाजी हमारी उती ना पापा की बहन या मौसी या मामा बताओ क्या catalyst को मैं भुवाजी मौसी मामा बोल सकता हूँ क्या? बोलो भुवाजी मामा बोल सकता हूँ क्या? catalyst को एक बच्चा बुच रहा है क्यूँ? देखो मेरी शादी नहीं हो रही थी मतलब मैं कर नहीं रहा था तो यार भुवाजी मामा जी सारे पीछे बढ़ गये भहिया शादी कर ले दुनिया भर के रिष्टे देख लिए उनकी गुदकी शादी नहीं हो रही वो participate नहीं कर रहे हैं उस marriage में उनकी दुड़िना शादी हो रही है शादी तो मेरी हो रही है पर जबरदस्ती rate of शादी बढ़ाए जा रहे थे बढ़ाए जा रहे थे यह बस rate of reaction बढ़ा देते हैं meeting place दे देंगे बेटा में जैपुर में रहता हूँ लड़की जैपुर की है मेरा गर है यहाँ आपे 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 बिल ले ना अबे तम्हारी चलो आगे चलते हैं तो catalyst कौन होता है समझ में आगया बढ़ा जी, मामा जी, मौसी जी, जो भी, चाचे जी, चाचा जी है ना पक्का let's go आगे अब तुमको जिंदगी बर catalyst याद रहेगा आप अगर alkyl halide से बनाना चाहते हो तो कैसे होता है देखो zinc plus acid यह हमको क्या देगा electrons देगा, कितने electron यहाँ पे देगा दो electron एक electron x के पास जाएगा यह bond break होगा, यह minus बन जाएगा यह minus बन जाएगा तो अगर मैं alkyl halide से alkyl halide से alkane बनाता हूँ तो mechanism होता है carbon ion के through सबसे important point यही है सबसे important point यही है कि carbon ion के through reaction होगा तो अगर मेरे पास अगर अगर मेरे पास यह carbon ion है और मेरे पास यह carbon ion है A है और B है किस case में alkane बनने का rate ज़्यादा होगा, बताओ अगर मैं आपको A carbon ion देता हूँ एक case में B carbon ion देता हूँ जो intermediate है A और B में किसमे rate ज़्यादा होगा किसमे rate ज़्यादा होगा बताओ कुछ बच्चे बूलें A का rate ज़्यादा होगा क्यों भईया, गद्यरों मैंने क्या बोला carbon ion intermediate जो carbon ion ज़्यादा stable होगा उसकी rate ज़्यादा होगी A ज्यादा stable है कि B इसलिए इतना basic भी बता रहा हूँ गधड़े बोल रहे हैं कुछ-कुछ A, A, A अरे बावड़ों सारी A बोलने लग गए भाईया ओहो कार्ब एनायन बोल रहा हूँ कार्ब और केटायन नहीं बोल रहा हूँ फिर से ध्यान से सुनो कौन सा कार्ब एनायन ज्यादा stable होता है अब जो जितना छोटी डिग्री का होता है वो कार्ब एनायन ज्यादा stable होता है इसका तो इधर भी प्लस आई लग रहा होगा इधर से प्लस आई लग रहा होगा और अनस्टेबल कर रहा होगा इधर से वे एक का प्लसाई लग रहा है तो B ज़्यादा stable है तो B की rate ज़्यादा आएगी बाउडों द्यान दो ऐसे हवा में तीर मत मारो ठीक है चलो तो आगे चलते हैं तो carbon ion जितना stable होगा उतना ज़्यादा rate of reaction आएगा तो यहाँ पे होता क्या है R पे माइनस आता है कौन से R पे माइनस आएगा जहाँ पे X attached है वहीं पे माइनस आएगा जैसे अगर इधर CL है तो यह carbon पे माइनस आएगा अगर CL बीच में है तो यह carbon पे माइनस आएगा तो rate of reaction आपसे पूछा जा सकता है carbon ion की stability देखेंगे जो carbon ion जादा stable बन रहोगा उसका rate of reaction जादा आएगा फिर अगला woods reaction यह सबसे important है generally इसका free radical mechanism माना जाता है पर यह कभी-कभी anionic mechanism से भी होता है तो इस पे ambiguous question नहीं आते woods reaction में क्या अंतर है अंतर यह है कि यहाँ पे आपको दो molecule लेने पड़ेंगे सामने वाले alkyl halide के लिए alkane मनाने के लिए alkyl halide से जब हमने alkane मनाया तो यहाँ पे हमको एक ही molecule लेना पड़ा आप देख सकते हो पर जब हम woods के through reaction करवाते हैं woods के mechanism के through reaction करवाते हैं तो हमको दो mole या दो molecule चाहिए होते हैं RX के RX माने alkyl halide के alkane को बनाने के लिए यह अंतर है ठीक है यह अंतर है इसका part 1 कहां है Israel के channel पे है इसका part 1 आप जाके वहाँ पर देखें home page पे हमने playlist set करी हुई है आपको वहाँ मिल जाएगा मेरे जवानों ठीक है तो woods reaction में क्या हुआ दोनों मेकानिजम होती है फ्रेडिकल और कार बनाये अभी तक कोई इस conclusion पे नहीं आ पाया कि exactly क्या हो रहा है अलग-अलग result आते है तो इसलिए हमको कुछ नहीं करना dry ether दे रखा हो RX दे रखा हो NA दे रखा हो तो समझ जाना woods reaction है तो product क्या बन जाएगा इधर से ये निकला dot बना इधर से ये x निकला dot बना दो फ्रेडिकल बन गए r dot r dot तो क्या बन जाएगा r r तो क्योंकि देखो सबसे पहले organic k आपको पूरा एक gist बता देता हूँ gist बता देता हूँ gist क्या होता है की carbon don't like charge साला और charge में आप free radical भी जोड़ लेना कि पप्पू can dance साला charger don't like charge साला जब भी charge आ गया या free radical आ गया तो महा मारी मच जाती है फिर molecule पागल हो जाता है फिर वो कुछ भी करेगा उस चीज को हटाने के लिए ये पूरी organic का gist है ये पूरी organic की ताकत है organic से वितनी सी ही है charge नहीं चाहिए क्या नहीं चाहिए charge नहीं चाहिए आया समझ में है ना ठीक है ये गांट बांद लो ये गांट बांद लो अरे गौरव बोल रहा है कि सब result announce करो रुख जाओ बेटा पहले यहां पढ़ ले है अपन result इसके बाद आ जाएगा है ना यहां पर focus करो बहुत important चीज बता रहा हूं बहुत important चीज बता रहा हूं इससे सारी चीजें हो जाएगी ठीक है तो यहां पर क्या हुआ free radical बन गया दो free radical बन गया अभी दोनों एक दूसरे पर तड़ाप रहे हैं मैं का करूँ मैं क्या करूँ मैं क्या करूँ मैं क्या करूँ मिल जाएंगे पास में आकर आर आर बन जाएगा ठीक है इस method से भी हम methane नहीं बना सकते तो question कैसा आता है can methane be prepared by woods reaction no क्यूंकि हम दो alkyl halide ले रहे हैं तो दो carbon मिलेंगे तो methane नहीं बनेगा पर अगर मेरे पास CH3Cl है और मैं उसका reaction H2 के साथ करवाँ ठीक है तो मेरे पास CH4 बन सकता है तो अगर आपको methane मनाना है तो आप CS3Cl, CS3BR ये सारे molecules को पकड़ कर लेकर आओ ना hydrogenation से methane बनेगा ना woods reaction से methane बनेगा ठीक है दोनों में से नहीं बनेगा ठीक है अगर आप दो अलग-अलग alkyl halides लेते हो जैसे मान लो इसका एक example आपको देता हूँ आपने methyl halide लिया और आपने ethyl halide लिया तो सारे product बनेगे सारे product का सर क्या मतलब होता है मान लो मैंने AX लिया प्लस BX लिया ठीक है तो सारे product क्या हो गए AA भी बनेगा BB भी बनेगा और AB भी बनेगा clear है समझ में आ गया ये सबको बतादो बटावट से हाँ या ना ये बहुत important है तो जैसे इसमें question कैसे बनता है आपको कोई भी दो दे देंगे और बोलेंगे find total products आप से क्या बोलेंगे find total products ठीक है तो अगर ये reaction हो रहा है तो total product कित्ते बने एक, दो, तीन आई बात समझ में total product कित्ते बने एक, दो, और तीन इतना आसान पूछेगा क्या सर बिल्कुल इतना आसान पूछ लेता है jay mains में बिल्कुल ये questions आ चुके है ने वही वाले questions आपको बता रहा हूँ जो आ चुके है ठीक है clear एक बच्चा हो रहा है इतना easy नहीं आएगा तनिश्क और आ गया तो छोड़के आ जाएगा क्या दू पेपर में इतना easy नहीं आएगा जो ये आता है और इसमें पता है वो लोग क्या करेंगे आपको कुछ ऐसा product देंगे जिसमें ये भी बन रहा होगा CH3 let's say यहाँ पे BR कुछ ऐसा बन रहा होगा जिससे यहाँ पे एक optical center generate हो रहा होगा तो number of products count करने में आपको isomerism को भी account में लेना पड़ेगा तो ये advanced level की तरफ फिर चीज आगे बढ़ जाती है पर ऐसे question हर साल आते हैं ठीक है और अभी भी आएंगे है ना चलो बहुत बढ़िया तो इस reaction में होता क्या है इस reaction के एक problem क्या है अगर मैंने ये और ये लिया और मैं चाहता हूँ कि मेरे को सिव इथेन ही चाहिए मेरे को ये falto का ये butane और ये propane चाहिए ही नहीं तो फिर woods अच्छा method नहीं है alkane preparation का क्यों? क्योंकि ये सारे जो close members होते हैं homologa series के members होते हैं इनका boiling point बहुत close होता है boiling point बहुत close होने के कारण क्या होता है आप इनको separate नहीं कर सकते एक 25 degree पे boil हो रहा है एक 25 point एक degree पे boil हो रहा है दूसरा 25 point 7 degree पे boil हो रहा है करें कि आप थोड़ा सा भी temperature बढ़ता है सारे separate हो जाते हैं नहीं बढ़ता है तो वैसे के वैसे ही liquid form में पढ़े रहते हैं तो इसलिए woods अच्छा method नहीं है है न? woods क्या है? woods अच्छा method नहीं है अगर आप दो अलग-अलग reagents यूज़ कर रहे हो तो आप इधर भी methane इधर भी methane यूज़ कर रहे हो मतलब methyl chloride बढ़िया है methyl chloride, methyl chloride, butane मनाना है बढ़िया है पर अगर आप अलग-अलग reagents यूज़ करोगे तो बहुत सारे products बन जाएंगे जिनको आपस में separate नहीं कर सकते तो फिर एक individual product उसमें से निकालना is not possible, ठीक है दूसरी बात, ठीक है एक और बात बताता हूँ कि आप इससे odd number के alkyl halide बनाने में आपको बहुत तकलीफ आती है mostly even number of alkyl halide इससे बनते है है ना, ठीक है एक और खास बात अगर dry ether दे रखा है तो alkyne बनेगा पर अगर dry ether नहीं दे रखा और यहाँ पे water का presence है dry ether के जगे अगर यहाँ पे आपको ऐसे नीचे लगा के h2o भी दे रखा है तो फिर क्या बन जाएगा alcohol बन जाएगा क्या बन जाएगा alcohol बन जाएगा तो for example अगर मैंने CS3I का reaction करवाया sodium metal मैंने ले रखा है वहाँ पे पानी भी है तो sodium metal पहले पानी के साथ जाके reaction करके एक base बना लेगा OH- आएगा SN2 mechanism से इस पे attack करेगा iodine बाहर भग जाएगा क्या बन जाएगा CS3OH तो alcohol का formation हो जाएगा तो dry ether है तो alkane बनेगा और wet अगर दे रखा है या H2O दे रखा है तो क्या बनेगा alcohol बन जाएगा किसका alcohol बनेगा जो R लिया है उसमें X को हटाके उसमें से X को हटाके OH लगा देना ये बन जाएगा ये इसके trick हो गई ठीक है clear है X हटाओ OH लगाओ अगर यहां पर dry ether की जगे पानी भी दिया है फिर frankland reagent अगर आप woods में sodium को हटाके zinc लगा दोगे तो reaction का नाम हो जाएगा frankland reaction बस इतने अंतर है sodium हटाके अगर zinc आ गया तो frankland reaction हो जाएगा तो क्यों हो जाएगा frankland हो जाएगा है ना पक्का आगे बढ़े चलो फिर decarboxylation very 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 important एक ना एक question तो इससे कुछ न कुछ relate करके आएगा ही सही यह आज लिखा के ले लो recording कर ले ना इसकी ठीक है मैं खुदी बताऊंगा देखो बोला था कि आएगा वड़ इससे reaction आएगा तो अगर आपको soda lime दे रखाओ और carboxylic acid दे रखाओ और heat कर रखाओ तो यहां से हटा दो बस चुप चाओ यहां से हटा के इसकी जगे hydrogen लगा दो तो आपके पास क्या बन जाएगा alkane बन जाएगा और साथ में Na2CO3 का formation हो जाएगा क्या बोला मैंने अगर आपको soda lime दे रखाओ मतलब NaOH के साथ CAO heat दे रखी हो carboxylic acid हो एक reagent तो COO Na वाला part हटाओ उसकी जगे H लगाओ mechanism क्या होता है यहाँ पे carbonion mechanism होता है क्या mechanism होता है carbonion mechanism होता है यह important है तो जितना stable carbonion बनेगा reaction उतना ही अच्छा होगा यहाँ पे क्या आएगा R- क्या आएगा यहाँ पे R- ठीक है पक्का पर एक special case special case special case अगर आपने formic acid लिया है क्या लिया है आपने formic acid अगर आपने लिया है तो उस case में hydrogen gas बनेगी उस case में क्या बनेगा hydrogen gas कैसे इसका क्या काम होता है COA ने को खाना बाकी जो भी बच्चा पीछे उसको यह छोड़ देता है उस पे क्या चुड़ जाएगा H तो क्या बन गया H2 तो यहाँ पे आपको alkane नहीं मिलेगा H2 gas बनेगी ठीक है यहाँ पे क्या होएगा कि यहाँ पे आपको alkane नहीं मिलके H2 बनेगा तो जैसे यह question है चलो बताओ इसका answer बताओ give reactivity order for decarboxylation of the following इन तीनों में decarboxylation का क्या order होगा केड़ा answer सही है answer दे दो फटापट एक बच्चा बुलना ता question करवाओ लो भई आपकी demand पूरी हुई answer बताओ पटापट से राजकुमारों राजकुमारियों बताओ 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 अब क्यों सो रहे हो काहे सोरे हो या कुछ बच्चे बोलें 1 हाँ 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 कुछ बच्चे बोलें 1,2,1,2,3,2,1,1,2 कुछ बच्चे 3 भी बोल रहे है हो गया? चले आगे? चलो आंसर है 2 अरे आंसर क्या है? सही आंसर है 2 क्यों सर? ऐसा क्यों होगा? मैंने क्या बोला था? इसको पूरा उड़ा के माइनस बना देना जिसके साथ COH assigned लगा हुआ है उस पे माइनस आएगा तो तीन कार्बन आयन बने 1 डिगरी मतलब 1 डिगरी क्या? ऐलकेन वाला, सिंगल बॉंड वाला, एक डबल बॉंडेड कार्बन पे और एक ट्रिपल बॉंडेड कार्बन पे है अब क्या करेंस आप कौंस ज्यादा स स्टेबल होगा ड्रिपल बॉंडेर कार्बन वाला ज्यादा स्टेबल भी होगा कि सिंग्ल बॉंड तर फेट मुंट्य तर परसंट पर्संट परसंट छे एस केरेक्टर फिफ्टी परसंट यहां पर 50 नहीं है एक्चुली रुको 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 अदब यह SP3 है तो 25% मान लो यहां पर यहां पर 25 25% यहां पर 33 और यहां पर 50 जितना ज्यादा % s character होगा carbon iron उतना ही ज्यादा stable होगा तो हमेशा triple bonded carbon ज्यादा electro negative हो जाता है % s character होने के कारण तो उस पर carbon iron ज्यादा stable होता है यह question पिछले सालों में आया हुआ है year लिखना भूल गया मैं बाट आया हुआ question है correct answer is 2 चले आगे बढ़े लेट्स गो है ना यह आपके पास कार्बेनायन बन रहे है फिर अगर एक कमपाउंड में दो कार्बोक्सिलिक एसिड हैं तो आपको उस केस में सोडा लाइम लेने की भी जरूरत नहीं है एक कार्बोक्सिलिक एसिड अपने आप भाग जाता है जैसे अगर आपके पास यह है और आप इसको हीट करते हो बिना सोडा लाइम लिए तो एक COH ग्रूप अपने आप यहां से निकल जाएगा और आपके पास बन जाएगा यह ऐसा क्यों हो रहा है इसका क्या रीजन है इस इस वेरी स्टेबल यह कार्बनायन स्टेबल क्यों है जरा रीजन लिखके बताना मेरको चैट में यह यह जो कार्बनायन है यह स्टेबल क्यों है बताओ यह स्टेबल क्यों है यह स्टेबल क्यों है जरा बताईए तो वाई इज दिस स्टेबल बोलो जन्ता जनार्दन बोलो बोलो जल्दी जल्दी चलेंगे या रपन ऐसे तो यही चैप्टर होता जाएगा आंसर दो सो मत खुश्बू ने सही आंसर की खुश्बू फैला दी आकाश ने भी यहाँ पर भयंकर रेजरेंस हो रहा है भयंकर क्यों बोला मैंने क्योंकि कार्बन का नेगेटिव उठकर ऑक्सिजन पे जा रहा है भाई जन्ता के मज़े होगा इस मॉलिक्यूल के मज़े होगा carbon कम electronegative होता है उसको negative नहीं चाहिए पर oxygen को negative पसंद है जैसे baby को base पसंद है वैसे oxygen को negative पसंद है तो वो negative अपने पे ले लेगा तो ये carbon आयन stable है तो इसको stabilize करने के लिए मेरको soda lime की जुरत नहीं है तो खुद से ही एक ये बाहर निकल जाएगा क्या बन जाएगा acid बन जाएगा ठीक है पका सबंगे आया आगे जलते है कोल बे प्रोसेस से भी आप करा सकते हो free radical mechanism वहाँ पे होता है हम इसमें electrolysis कराते हैं बिजली की मदद लेते है बिजली सिब गाने में बिजली नहीं होती केमिस्ट्री में भी बहुत सारी बिजली होती है ठीक है है ना पका वेबब बेटा बहुत बढ़िया सर हमने भी तो बोला answer वेबब बोल रहा है लेकर तलवार खड़ा हो गया अन्याय हो रहा है यहाँ पे भाई साब यार मैंने वो जो सबसे शुरू में जिसने दिया था न वो देखकर फिर में समझाने लग गया था तो पीछे से चैट बहुत ज़्यादा नीचे चली गई तो मैं देखनी बाया माफी चाहता हूँ आपसे ठीक है माफ कर दो भी या है ना पहले IUPAC करवा देते सर अब सवाल ही नहीं आते है उसमें से उतने इसलिए उसको बाद में करेंगे करेंगे सब आज ही करेंगे इसी बाले में करेंगे पर पहले hydrocarbon करेंगे वैबब सारी बोल रहे है अरे सारी की क्या बात है यार आप तो जनता जनारदन हो है न मजाग था यार मजाग तो इसमें क्या होता है फ्रेडिकल बनता है हम क्या कराते है electrolysis कराते है sodium या potassium salt का monocarboxylic acid का concentrated aquos solution हम लेते हैं तो हम इसका concentrated aquos solution लेते है aquos solution लेते है electrolysis कराते है तो anode पे alkane और CO2 मिल जाता है cathode पे base और hydrogen gas बन जाती है तो पता कैसे चलता है reaction हो गया fizzing होती है जैसे हम soda की bottle खोलते है तो fizzing होती है CO2 gas बाहर निकलती है यहाँ पे जो अपने experimental setup होता है जैसे reaction आगे की तरफ जाता है completion की तरफ बढ़ता है तो fizzing होना शुरू हो जाती है किसकी? H2 की और यह कैसी gas होती है colorless gas होती है ठीक है? कैसी gas होती है? colorless बिना color की gas होती है दिखती भी नहीं है पर वास आजते है समझे है? तो अगर मैं CS3 COONA का electrolysis कराऊंगा तो क्या बन जाएगा? RR सामचारण और NTR को लाके बनेगा यहां तो नहीं बनेगा यहां तो आर आर ही बनेगा राइज एंड रिवोल्ट रोर नहीं होगा यहां पर रोर कौन गड़ता है एच्टू गड़ता है ओओ वाँ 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 कितना सड़ा जोगता चलो आगे चलें CH3COONA दो मोल मैंने लिए मैंने उनको इलेक्टरल से सेटप में पटका CH3 CH3 बन गया यहां पर भी सेम चीज है क्योंकि फ्री रेडिकल बन रहा है क्योंकि फ्री रेडिकल बन रहा है तो सारे पॉसिबल अरेंजमेंट्स बनेंगे तो अगर आर और आर डैश मतलब अलग अलग कार्बॉक्सलिक असिड लेते हैं तो अल पॉसिबल प्रोड़क्स बनेंगे तो जो तकलीफ वुड्स में आती है वो ही तकलीफ यहां पर भी आएगी ठीक है अब इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज क्या होती है C1 से C4 वाले सारे गैस होते हैं मतलब मीथेन ब्यूटेन तक सारे क्या होते हैं गैस होते हैं ठीक है नियो पेंटेन और आईजो पेंटेन यह मतलब नियो पेंटेन तो गैस होता है पर एन पेंटेन और आईजो पेंटेन लो बॉइलिंग पॉइंट वाले लिक्विड्स होते हैं C6 से C17 कलरलेस लिक्विड्स और C17 से उपर वैक्सी इसका रीजन कौन बताएगा कि सर कम कार्बन है तो गैस थोड़े कार्बन बढ़े तो लिक्विड और उससे भी ज्यादा कार्बन बढ़ गए तो सॉलिड ऐसा क्यूं हो रहा है रीजन बताओ जरा चैट में चैट में रीजन बताओ फटावट से बताओ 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 बोलो वांडर वाल फोर्सेज एकदम सही रीजन बताया हमारे प्यारे चात्रों और चात्राओं ने होता क्या है जैसे जैसे नंबर ओफ कार्बन बढ़ते हैं तो मास बढ़ता है साथ में इनका सर्फेस एरिया बढ़ता है एक मॉलिक्यूल इतना है एक मॉलिक्यूल इतना है क्योंकि ये सारे non-polar होते हैं तो यहाँ पे कोई dipole dipole, iron dipole तो लग नी रहा होता सिर्फ wonder wall forces लग रहे होते हैं क्या लग रहे होते हैं? wonder wall forces जितना छोटा surface area होगा wonder wall forces उतने कमेरिया पे लग पाएंगे तो दो molecules आपस में अच्छे से bind नहीं हो पाएंगे यहाँ पे surface area बहुत बढ़ गया है surface area बढ़ने के कारण force बढ़ जाएगा और आपको तो बताएए दो molecules के बीच में अगर force बढ़ेगा तो वो liquid या solid बनने की तरफ जाएंगे तो जैसे जैसे number of carbon बढ़ते हैं surface area बढ़ता है और जैसे जैसे surface area बढ़ता है wonder wall forces बढ़ते हैं और जैसे जैसे wonder wall forces बढ़ते हैं वैसे वैसे आप liquid और फिर liquid से solid की तरफ जाते हो तो क्या ये याद करना है बिल्कुल याद नहीं करना कोई दिक्कत नहीं है बस एक समझाने के लिए forces का आपको बताया था boiling point molecular weight के proportional होता है नॉर्मल एलकेंस के लिए ठीक है molecular weight के proportional surface area molecule के proportional तो heptane का boiling point hexane से ज़्यादा hexane का pentane से ज़्यादा अब कुछ एक और चीजे हैं जैसे जैसे मैं side chain बढ़ाता जाऊंगा वैसे वैसे boiling point कम होता जाएगा क्या बोला मैंने जैसे जैसे side chain बढ़ाता जाऊंगा boiling point कम होता जाएगा जैसे मेरे पास एक ये molecule है इसको मैं बुल रहा हूँ A अबे ओ ओ ठीक है color change कर लेते हैं सपेद बनाते हैं एक molecule है ये इसको मैं बुल रहा हूँ B color change कर लेते हैं blue ले ले हैं बहुत time हो गया blue लिये है इसरल वाला color क्यूंकि blue है पानी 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 और दिन में सानी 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 जानी जानी सानी आ जाओ मिलके पढ़ाई करें इसी बात पे ये है C किसका boiling point सबसे ज़्यादा होगा बोलो है अब यहां answer लिक रहा है तो भी गलत दे रहे हो पगलो ऐसे मत करो उपर point भी लिक रहा है boiling point सबसे ज़्यादा होगा C का जैसे जैसे side chain बढ़ाओगे वैसे वैसे surface area decrease होगा जैसे जैसे surface area decrease होगा force decrease होगा force decrease होगा तो boiling point भी decrease होगा तो answer सही है C C का boiling point सबसे ज़्यादा होगा फिर इसके बाद जो melting point होता है वो packing पे बहुत depend करता है तो अगर आपके पास odd number of carbon है मतलब अगर आपके पास hexane है 6 carbon और आपके पास heptane है 7 carbon तो hexane का melting point heptane से ज़्यादा होगा क्यों? क्योंकि even number of carbon में packing effective होती है odd number of carbon में packing effective नहीं हो पाती layer पे layer, layer पे layer, layer पे layer, layer पे layer पे layer नहीं जम पाती तो इसलिए even number of carbon का melting point ज़्यादा होता है odd number of carbon का melting point कम होता है adjacent में मैं कब compare करूँगा C6 और C7 में compare करूँगा अगर मैं C6 और C12 या C13 में compare करूँगा तो C13 का ही ज़्यादा होगा molecular mass वहाँ पे जीतने लग जाएगा पर adjacent में compare करूँगा C12 का melting point C13 से ज़्यादा होगा तो adjacent में even का odd से ज़्यादा और अगर बहुत दूरी में देख रहा हूँ तो molecular mass ज़्यादेगा जिसमें जितने ज़्यादा carbon उसका melting point उतना ज़्यादा ठीक है clear है न चलो बहुत बढ़िया क्या गानक आया भीया विगनेश ने मैंने भी कुछ तो अच्छा पड़ा विशेश बूल रहा है आ जाओ अन बीच सारान सर की फोटो खीज फूटी किस्मत होगी तेरी जो प्रतीक सर की बात न वानी बढ़िया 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 ओसम दन्यवाद चलो आगे बढ़ते हैं अब हम इसका उक्सिडेशन करा सकते हैं अब हम फिजिकल प्रॉपटीस से आगे बढ़कर केमिकल प्रॉपटीस पर आ सकते हैं आप कोई भी एलकेल ले लो उसको अगर आप सफिशेंट मातरा में ओक्सिजन दोगे तो carbon dioxide बन जाएगा ठीक है यह exothermik reaction होगा अगर आप उसको थोड़ी limited मातरा में oxygen दोगे तो carbon monoxide बना देगा और अगर आप बिचारे मीथेन को सिर्फ एक O2 का मॉलिक्यूल दे रहे हो तो carbon black बन जाएगा जो printing में यूज होता है तो आपके पास अगर आप easter light हो तो printed study material पहुचा होगा जही वालों के पास वो किससे बना है उसकी ink कैसे produce होती है ऐसे produce होती है अगर आप neat वाले S parent हो तो पहुचने वाला है उसमें जो ink अभी हम use कर रहे है तो वो किससे होता है वो इससे होता है तो ये printing में use आता है formation कैसे होता है essay formation होता है clear? है न? आगे चले let's go forward फिर catalytic oxidation आप करा सकते हो important reaction है mechanism इसका कुछ नहीं होता है unknown type का ही mechanism है बस अगर आप दो methane के molecule लेते हो एक oxygen का molecule लेते हो और red hot copper या iron tube पे high pressure temperature condition में reaction करवाते हो तो alcohol का formation हो जाएगा आपको याद क्या करना है इसमें ये reagent ये catalyst याद होना चाहिए क्या याद होना चाहिए? ये catalyst याद होना चाहिए आपको ये दे देंगे, ये दे देंगे ऐसा लिख देंगे, पूछले क्या बना तो जब भी मैं इलकेन का reaction oxygen के साथ कराऊंगा controlled environment में red hot copper या iron tube के उपर इसका surface यूज़ करते हुए इसको catalyst यूज़ करते हुए ठीक है? अगर मैं manganese acetate यूज़ करता हूँ तो मेरे को क्या मिलेगा? acid मिलेगा बहुत सारे यहाँ पे मेरे पास क्या है? लंबी carbon chain है तो जो carbon chain का last वाला part होगा, जो last methyl group होगा, वो oxidize हो जाएगा और क्या बना देगा? acid. इन acids को क्या बोलते है? fatty acids बोलते हैं, यह सब याद करने का है इसमें कुछ समझने का नहीं है तो यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ learn आपके पास PDF आ जाएगी, आप उसमें जहाँ जहाँ learn लिखा है, रटे मार लेना बैट कर, इसी में आपकी भलाई है, हम को क्या करना है? वहाँ पे बैट के हम रटे मारेंगे हम वहाँ पे रटे मारेंगे खुशी पूच रहे हैं, आप reply क्यों नहीं कर रहे क्योंकि बेटा मैं पढ़ा रहा हूँ अब मेरे दो आखें पीछे नहीं है मेरी से दो आखें आगे है ना में डॉक्टर स्ट्रेंज हो, इसकी थर्ड आई भी आ गई है तो पहले पढ़ा लेंगे फिर चैड देख लेंगे प्लीज माफी चाहूंगा गुस्सा मत हो यार, प्यारे बच्चे हो आप सब यहाँ तक क्लियर है, है ना अगर आपको टर्शरी एलकेंस को भी ऑक्सिडाइस कराना है इनको ऑक्सिडाइस करना मुश्किल होता है यह वैसे स्टेबल ज़्यादा होता है ठीक है, तो आपको इसमें केमिनोफोर यूस करना पढ़ेगा क्या यूस करना पढ़ेगा केमिनोफोर कुछ बच्चे इसको दूसरे नाम से भी जानते हैं ठीक है इस पे आपको केमिनोफोर यूज करना पड़ेगा तो आपके बास टर्शरी एलकोहॉल बन जाएगा अब इसके बाद मैं चैट पढ़ लूँगा पहले आप यहां तक पढ़ लो इसको भी लर्ण हाँ भई खुशी दुख्य में तो अब बता अब बता तेरे दुख दूर भगाने आया हूँ मैं खुशी को दुबारा खुश करने बता क्या पूछना चारी थी अम्में रिप्लाइ कर रहा हूं तो पूछ तो ले बेटा अईसे क्या करते हो मजे ले रहे हो हमारे वेबब पांडे बोल रहा है क्या इसका नाम ये है क्या वोही नाम है उसका जो तू चैट में बोल रहा है मैं बोल नहीं सकता उसको नहीं तो तुम फिर इसका वीडियो काट के डाल दोगे फिर बोलोगे सर ऐसी बाते करते हैं हाँ नेसेंट ऑक्सिजन की प्रेजिन्स में तो ये जो है न के मिनो फोर ये नेसेंट ऑक्सिजन देता है खुशी अब पूछी नीरी यार वो गुस्टा खाके चली गई मिर से ओ मैं गौड विनोध पूछ रहा है सर टाइपिंग में टाइम लगेगा खुश्बू बोल रही है सर रिपीट नितिन बिटा क्या रिपीट करूँ अब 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 को समझ में आ गया सर अगर करना है स्कोर तो SRM से अच्छा स्कोर आएगा क्या SRM क्या है SRM तो बिटा प्राइविट कॉलेज है वहाँ से अच्छा स्कोर करके भी बहुत अच्छी नौकरी तो नहीं मिलेगी IT के लिए फाइट मार लो तुम है न SRM क्या होता है SRM SRM चले आगे बड़े तू SMR की बात कर रहे हैं मैं समझ गया देख जो बच्चे मेर से ये पूछ रहे है SRM मैं SMR कर लूँगा तो अच्छे नंबर आ जाएंगे बहुत सीधी सिंपल सी बात है अगर तुमने अभी तक घास काटी है एक साल दो साल मेहनत नहीं करी तो सिर्फ SMR से नंबर नहीं आएंगे मैं तुम्हारा टाइम वेस नहीं कराना चाहता तुम जबरदस्ती के एक होप में महीना बर अपना बरबाद कर लोगे बारवी कक्षा की बच्ची है अभी तक कुछ नहीं पड़ा तो जाके ड्रॉप ले ले बहुत सिंपल सी बात है यहाँ पे जादू नहीं होएगा पर अगर तुमने पढ़ रखा है है ना अगर तुमने पढ़ रखा है और रिविजन में तकलीफ है लास्ट टाइम में कैसे मैनेज किया जाए तो मैं गैरेंटी देता हूँ यह SMR Physics Chemistry Maths तीनों की तुमने अच्छे से जब मैं सेंटर पे गया था इस बार भी जाओंगा बच्चों ने सीधा आके बोला सर इनौर्गेनिक में आपने नो कोस्चन जो आने थे आपने जो करवाया उस में से साथ कोस्चन आए नो में से साथ इस बार भी आएंगे पर अगर तुझे कुछ नहीं आता पर अगर तुझे कुछ नहीं आता न तो मेरे से उम्मीद मत लगाना कि तुँ एकदम से जाके एक्जाम फोड़ के आजएगी वो बिचारे भापड़े जो दो साल से दस-दस घंडे बढ़ रहे हैं हमारे मेंटर्स जिनको खून पिला रहें और वो खून पी रहें उनकी तो सोच यार है ना तो अगर पहले से आता है तो SMR से बहुत advantage हो जाएगा और अगर पहले से नहीं आता है तो drop ले ले और अगर already dropper है यही last chance है तो यह सवाल वैसे भी irrelevant है जितनी ताकत है लगा दे कुछ तो improvement होगा यह पक्का है ठीक है SMR मतलब super mega revision है ना सर how much score can be scored from SMR खुशी फिर से यही चीज़ पूछ लिए देख मैंने मेरा जवाब दे दिया है ना मैं यह बोलूँगा कि SMR से 270 नमबर लिएगी नहीं लाएगी पर अगर तेरे अभी 80 नमबर आ रहे हैं तो SMR देखकर तो 130-140 पर पहुंच सकती है पर 270 पर नहीं पहुंचेगी अगर तेरे 180 नमबर आ रहे हैं तो 220-230 तक पहुंच सकती है अगर तेरे 210 नमबर आ रहे हैं तो 250-260 तक पहुंच सकती है तुम भी कर सकते हो है ना चलो आगे बड़े अब आजाते हैं हम हेलोजेनेशन पे अब ये chemical properties actual वाली शुरू हो चुकी है और ये पूरे अलकेन की chemical properties का most important reaction है तीक है इसके बारे मैं थोड़ा सा बताता हूं CL CL पे जब मैं धूप मारता हूं तो ये CL.CL. में क्यों टूट जाता है बताओ दो question है यहाँ पे पहला question तो ये 2T क्यों रहा है और दूसरा question free radical क्यों बन रहा है देखो अब हम advanced level की भी साथ में preparation करते जा रहे है ठीक है दो question है मेरे यहाँ पे पहली बात तो 2T क्यों रहा है ऐसा क्या हो गया धूप देने से है ना और दूसरा free radical क्यों बन रहा है कि टायन एनायन क्यों नहीं बन रहे बतादो भड़ावट बताओ क्लोरीन और क्लोरीन ये तीन लोन पेर लेके बैठा है जैसे आप इसको energy दोगे तो ये वाला bond जो break होने की कगार पे है इसको एक motivation मिल जाएगा break होने के लिए तो ये break हो जाएगा और यहाँ पे क्यूंकि आपने कोई medium नहीं लिया है तो ये charges में break नहीं हो सकता charges को support करने के लिए आपको polar protect, polar aprotect solvent चाहिए होते हैं जो इन charges को support कर सकें charge को support करने वाला कोई नहीं है इसलिए बनेगा free radical तो तूट क्यों रहा है और ऐसे ही क्यों तूट रहा है इसका जवाब मिल गया question यहीं से बनता है advance में qualitative question आ सकते हैं ठीक है बिलकुल आ सकते हैं कुछ बच्चे बुल रहा है similar electronegativity के कारण free radical बन रहा है एकदम correct बात है बहुत बड़ा यहाँ पे एक reason वो भी है but अगर मैं यहाँ पे कोई solvent ले लूँ और कुछ conditions डाल दूँ तो यह CL minus और CL plus में भी break हो सकता है similar electronegativity होने के बावजूद तो एक reason similar electronegativity है और एक reason है lack of medium ठीक है तो इसको बोला जाता है homolytic cleavage तो halogenation तीन step में होता है पहला chain initiation step जहाँ पे हम free radical की chain को initiate कर रहे है हमने धूप मारी या heat किया दोनो chlorine CL dot CL dot में तूट गए अब chlorine electronegativity होता है उसको तो साला भंकर परिशानी वी जाती है मेरे पे free radical कार्बन के होते हुए मेरे पे free radical तुम पागल समझे हो का हम में दिमाग नहीं है का वो सीधा जाता है और कार्बन से H dot खीच के लिए आता है मेरे को कुछ नहीं पता तू अपना जान मैं तो हो गया stable HCl बना के कार्बन बिचारा कम electronegativity है तो CL से तो कम परेशान है बट कम परेशान है इसका मतब यह नहीं परेशान नहीं है यह भी परेशान तो है तो यह बोलेगा चल रहे निकल लड़ा निकल तूने मेरे पे पहले कर लिया जब तक मैं neutral था इसलिए मैंने तेरी बात सुन ली तू तो तेरी परेशानी मेरे सर पे डाल के चला गया इसकी टोपी उसके सर तो मैं भी इसकी टोपी उसके सर तो यह क्या हो गया चेन प्रोपोगेशन स्टेप एक के साथ धोका हुआ उसने दूसरे के साथ किया दूसरे के साथ धोका हुआ उसने तीसरे के साथ कर लिया जैसा आजकल पूरा चल रहा है आपने न्यूस तो सुन ही ली होगी पहले में यहाँ था फिर मैं वहाँ चला गया फिर मैं वहाँ चला गया फिर मैं वहाँ चला गया यह ऐसे ही होता है तूने मेरे साथ गलत किया ठीक है, अब मैं किसी और के साथ गलत करूँ है फिर ये किसी और के साथ गलत करेगा, तो ये चलता रहेगा फाइनली फिर जब दो free radicals आपस में अगर मिल गए, तो stabilization हो जाता है chain terminate हो जाती है chain क्या हो जाती है chain terminate हो जाती है ठीक है महेश मिराजे बीटा spam मत कर, है ना इतना spam करना ठीक नहीं है है ना, ठीक है पक्का है ना चलो, बहुत बढ़िया ठीक है तो यहाँ पर क्या प्रोडक्ट बन गया मैंने alkane से शुरू किया था मेरे पास alkyl halide बन गया majorly यही बनता है तो alkyl halide का formation हो गया reactivity order क्या है F2 more than Cl2 more than Br2 more than I2 इसका reason बताओ चैट में देखते हैं तुम्हें कितना आता है reason बताओ जब तक मैं पानी पी लेता हूँ पटाफट से इसका reason बताओ reason बताओ विनीद गुपता मेरे से कब से पूछे जा रहा है कि सर में कुछ भी नहीं पढ़ा हूँ ऐसे पढ़के जही फोड सकता हूँ क्या मेरे भाई कुछ भी नहीं पढ़ा है तो पढ़ ले ना अब तो पढ़ ले अब तो पढ़ा रहा हूँ यही पूस्ता जाएगा चैट में तो पढ़ेगा कब है F सबसे जादा इलेक्टर नेगटिव है नहीं भीया लेस साइज मोर इलेक्टर नेगटिव इसका रीजन नहीं है स्मॉल साइज इसका रीजन है इसके पास भी तीन लोन पेर इसके पास भी इसके पास भी इसके पास बहुत छोटे से एरिया में तीन लोन पेर है वो आपस में एक दूसरे की जान ले लेंगे जान ले लेंगे तो यह बहुत छोटा है तो यह सबसे जल्दी तूटेगा इसका free radical सबसे जल्दी बनेगा इसलिए इसकी rate सबसे ज़्यादा आएगी ठीक है? चल वा, आगे, बढ़ वा बढ़ते हैं iodine के reaction में हमको एक चीज ध्यान रखनी है कि अगर मैं यहाँ पे कोई catalyst नहीं लेता हूं यहाँ पे एक और parallel में reaction नहीं खड़ी करता हूं तो यह reaction reversible होता है तो यहाँ पे yield अच्छी नहीं आती yield is less तो मैं ली चैटलियर प्रिंसिपल लगा देता हूं मैं यहाँ पे हाँ योथरी साथ में ले लेता हूं हाँ योथरी क्या करता है? ही को खा जाता है तो मैं अगर product हटाता जाऊंगा तो reaction आगे आता जाएगा हमको चाहिए क्या? यह चाहिए तो इसलिए ली चैटलियर प्रिंसिपल लगाऊंगा सामके session में chemical equilibrium revise जब करेंगे हम तब यह देखेंगे ठीक है? तो iodination को जब भी मेरे को कराना है तो मैं HIO3, HIO4, HNO3, HGO वगेरा जैसे oxidizing agent साथ में लेता हूं जिससे मेरा HI destroy हो जाता है तो reaction आगे जाता जाएगा ठीक है? पक्का चलबा? आगे चलबा का? चलो फिर reactivity order अगर मैं alkane का बोलूँ तो free radical intermediate है जितना free radical stable होगा उतना जादा reaction जल्दी आगे जाएगा तो free radical जब कब stable होगा जितना जादा plus I होगा plus I किस में जादा होता है? tertiary में 3 degree, more than 2 degree, more than 1 degree तो अगर मेरे पास ये तीन alkane's हैं A, B और C सबसे जादा तेज rate किसकी आएगी? A, B और C में सबसे जादा तेज rate किसकी आएगी? अब एक बच्चा बहुत next level का सवाल पूछ रहा है मेरे से पहले इसका answer दो फिर मैं उसका answer करूँगा रुग जा भईया, रुग जा Slayer, Code M, जो भी तो है Slayer, Code M, मैं तेरे message को Slayer कर दूँगा अब, रुग जा रुग जा रे पंची के अब ये हाँ, रुग गया वो, क्या बात है मेरी बात मानते हैं हाँ, तो इसका सभी answer है क्यों? क्योंकि सर अभी तो आपने बताया महीं पे तो लिखा हुआ है हमको पढ़ना तो आता ही है इतने भी हम वो नहीं है, अनपढ़ कमार आपने बोला, टर्शरी का जादा होगा टर्शरी लिख दिया हो, तो उसका ही जादा होगा ये answer आजाएगा, दिमाग लगा है विना ऐसे नहीं करना, उसका free radical सबसे जादा rate देगा, ठीक है, समझा गया है ना अबे, A answer है, गदेडों ये B वाले अबे, A answer है ऐसे क्या कर रहे हो यार A answer है, A A, A for आगरा, पहले हम आपे पागल खाना था सब वहां चल जाओ, महीं बढ़ती हो जाओ जाके जितने भी A के अलावा कुछ और बोल रहे है अबे, जितना जादा डिगरी होगा न, कार्वन का, उतना ही free radical stable बनेगा, प्लस I के कारण answer होगा A ठीक है, A बोलने के बाद भी कुछ बच्चे C लिख रहे हैं हाँ, आगे बढ़ो हम nitrogen भी करा सकते हैं तो अगर मैं HNO3 लेता हूँ तो यहाँ पे oxygen के lone pair और nitrogen के lone pair में repulsion होता है तो NO2 डोट बन जाएगा OH डोट बन जाएगा, तो RNO2 और H2O बनेगा अब आप मेरे को यह बताओ, कि सर ROH क्यों नहीं बन रहा NO2 डोट क्यों जादा जाके भिढ़ रहा है OH के comparison में बताओ सर, बताओ यहाँ पे ROH भी तो बनना चीए अब बी कैसे होगा आरे मैंने ऐसे नहीं लिखा भाई अब यार यह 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 ऐसा है यह ऐसा है, जो A वाला option है वो ऐसा है, यह है जो B वाला option है, वो यह है अब यह 1 डिग्री नहीं है मेरे भाईयों इस पे 3 कार बने और जुड़े हुए OH SORRY, मैं यहाँ पे 3 लगाना बुल लिए रहा MY MISTIC SORRY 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 वहिया MY MISTAKE, MAH MISTAKE BRO, MAH MISTAKE, MAH MISTAKE MAH MISTAKE, SORRY PLEASE, PATHRना मारे जाडू लेकर ना आए SORRY लिख दिया, लिख दिया, लिख दिया भाई साब ठीक है, आगे बड़े हैं चलो इसका जवाब दे दो यहाँ पर RNO2 क्यों बन रहा है ROH भी तो बन सकता था आपने .OH पर भी लगाए YRNO2 YRNO2 बिल्कुल क्योंकि NO2.SOR ज़्यादा रियाक्टिव है अव्व्यस सी बात है क्यों? क्योंकि देखो सर आपने N पर डॉट लगा दिया और साथ में दो ऑक्सिजन मिलके उसकी बैंड भी बजा रहे हैं खीच रहे हैं उससे सारे उलेक्ट्रोन और आपने उपर से उस पे उलेक्ट्रोन और एक कम कर दिया तो ये ज़्यादा परेशान है तो ये ज़्यादा ताकत से रियाक्ट करेगा थीक है तो RNO2 बन जाएगा चलो आगे बढ़ते हैं है ना? तो अगर मैं CS3 CS3 पे HNO3 का रियाक्शन करवाऊंगा तो एक हटेगा NO2 जड़ जाएगा ठीक है या फिर ये बीच में से भी ब्रेक हो सकता है और CH3 NO2 बना लेगा All possible products यहाँ पे बन जाते हैं दो कार्बन हैं तो एक कार्बन का product भी बनेगा दो कार्बन का product भी बनेगा यह important है तो आपसे number of reaction मतलब number of products पूछे जा सकते हैं तो इसका ध्यान रखना number of products निकालते time you have to take care ठीक है अगर मैंने मालो propane ले लिया तो 1 nitro propane बनेगा 2 nitro propane बनेगा nitro ethane बनेगा और nitro methane बनेगा तो total number of products खित्ते बन गए 4 क्या मैंने ये 4 सही लिखा है क्या बताओ क्या ये 4 मैंने सही लिखा है क्या is the answer correct 4 क्या total 4 ही product बनेगे यहाँ पे बोलो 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 अब मैं तुम्हें पागल बना रहा हूँ चार ही बनेंगे और कोई isomerism possible नहीं है लोगों लग रहा है यहाँ पे वह जाएगा optical isomerism नहीं होगा क्योंकि 2 nitro propane है इधर भी CH3 उधर भी CH3 chiral center generate नहीं होगा 4 ही बनेंगे ठीक है चलो आगे चलते हैं sulfonation भी हम करा सकते हैं तो यहाँ पे SO3H dot बनेगा obviously वो ज़्यादा reactive है तो वो इसको हटा लेगा ठीक है पक्का पर यह उतना reactive नहीं होता तो यह ज़्यादा तोड़फोड नहीं मचाएगा और सिर्फ एक ही प्रोड़क बनता है और वो भी यह तो यह sulfonation में और nitrogen में फरक है यह अंतर है sulfonation और nitrogen में अरे यह बच्चे जितने भी बोल रहे हैं admit card आ गया और यह हो गया और वो हो गया और फलाना और दिमा का admit card आ गया अभी जाके देखेगा क्या पढ़ ले बाद में देख ले न और कुछ बच्चे देखने भी चले गए पागल कोई भी तुम्हें आके इतना सा distract करा जाता है तुम उड़ते उड़ते पहुंच जाते हो क्यों भाई किस खुशी में गदड़े हो क्या बाद में देख ले न नहां यार पाल तु बोल अगर actually में आ भी गया हो तो भी क्या फरक पढ़ रहा है भाई तो भी काहीं फरक पढ़ रही हो चे भाई है ना पढ़ाई करते हैं अपन ठीक है isomerization very very important यह पता नहीं यह क्योंकि practical chemistry से related है actually में industry में काम आता है तो यह बहुत important है इसको याद करना है there is no mechanism to it तो यहाँ पे भी लिख रहा हूँ learn भाई आपने butane लिया ALCL3 HCL से reaction करवा होगे तो isomerize हो जाएगा यह बन जाएगा आपने यह जो भी इसका नाम होता है मिरको नहीं पता है इसका क्या नाम होता है इसको लोगे तो एक chain का length कम हो जाएगी और यह उठके बीच वाले carbon पे आ जाएगा यह उठके बीच वाले carbon पे आ जाएगा इसका यही product बनता है यहाँ पे CH3 क्यों नहीं लगता पता नहीं इसका reaction mechanism उतना clear नहीं है scientifically भी नहीं है तो इसका यह product बनता है तो आपको यह याद करना है तो आपको यह याद करना है ठीक है चले आगे है ना फिर hydroforming या dehydrogenation या cyclization या catalytic reforming या aromatization most important reaction है अभी तक हमने जो भी पढ़ा है उसका most important इसको भी याद करना है तो होता क्या है अगर मैंने ethane या मैंने normal hexane लिया मैंने क्या लिया normal hexane C-C-C-C-C-C-C और उसमें मैंने CR2O3, AL2O3 की presence में 500 degree पे reaction करवा दिया तो benzene का formation हो जाएगा aromatization हो गया normal हमने alkane से aromatic compound बना दिया अगर मैं ये लेता हूँ तो दो product बनेंगे कैसे? देखो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो या तो ये 6 मिलके aromatize हो जाएगे तो ये product बन जाएगा या फिर ये 6 मिलके aromatize हो जाएगे तो ये product बन जाएगा दोनों बराबर मातरा में बनेंगे कोई दिक्कत नहीं है ये नाम आपको याद होना चाहिए जब एक benzene पे 2 CH3 होते हैं तो उसको xylene बुला जाता है learn question में directly xylene दे दिया जाएगा क्या दे दिया जाएगा xylene दे दिया जाएगा क्या दे दिया जाएगा xylene दे दिया जाएगा question में directly xylene दे दिया जाएगा ठीक है तो दो product बन सकते हैं वह आप इससे बूचेंगे number of products 2 clear normal octane अगर में लेता हूँ और उससे CR2-3, L2-3 का reaction करा दो 500 degree Celsius पे तो मेरे पस दो product बनेंगे ortho xylene और यह जो भी है ठीक है तो aliphatic से aromatic पे जाना है one of the bestest reactions ठीक है अब हम आ जाते हैं alkyns पे तो alkyn, alkyn से ज़्यादा reactive होते हैं बताओ क्यूं अगर मेरे पास CH2 double bond CH2 है तो इसकी reactivity CH3, CH3 से ज़्यादा होगी बताओ क्यूं सर इतना basic क्यूं पढ़ा रहे हो क्यूंकि आगे जाकर यही सबसे ज़्यादा काम आएगा अभी जो हम revise करेंगे उसके अंदर ठीक है ऐसा क्यूं होता है अलकीन ज़्यादा उचल कूद क्यूं मचाते हैं अलकेन के comparison में बता दो हाई France हलो France डैड्स प्रिंसेज बोलरी हाई France हलो France हलो France सर क्लास 11 कब से होगा प्लीज यह कौन सी है क्लास 13 बढ़ा 11 वी कक्षाई है फड़ा clarity से question पूछो तो clarity से answer दूँगा पाई बाउन डे सर इसमें अच्छो मुझे तो दिखी नहीं रहा जवाब सही है बट वो तो दिख रहा है न physics का reason क्या है physics क्या है इसमें what is the physics पाई बाउन वी कर होता है क्यूं का है पाई बाउन वी कर होता है electron density increases क्या बात है अवतार तुने मेरे मन की बात बोल दी यहाँ पर छोटी सी जगे में double bond होने के करण bond length और कम हो गई है और आपने छोटी सी जगे में 4 electron गुसा दिये तो repulsion मनमान बढ़ चुका है तो यह चाहता है यह 2 electron को किसी को दे आओ यार मेरी आफ़त खतम कहां 4 electron लेके गुँँगा तो यह ज़्यादा reactive हो जाता है यहाँ पर ऐसी कोई तकलीफ नहीं थी इनको oil forming gas भी बोला जाता है olifiant gas से जो term ने term लिया है इनको olifines बोला जाता है उनको paraffines बोला जाता था इनको olifines बोला जाता है तो alkene मनता कैसे है आप dehydration करा लो carbogatine rearrangement उसमें हो जाएगा फिर dehydro-halogenation फिर kolbe, linla, rosenman, birch de-halogenation, vitic reaction तो एक-एक करके देख लेते हैं यहाँ पर क्या बनेगा? carbogatine बनेगा carbogatine कैसे बनेगा सर? देखो, H plus है अब आपसे एक question बूछूँगा पक्का जवाब दोगे? है ना? Please जवाब दोगे? जवाब दोगे? है ना? यह H plus इस पूरे molecule में किसके पास जाएगा? जरा बताओ यह जो H plus है यह इस पूरे molecule में किसके पास जाने वाला है? बतादो फटाबट से अरे हो studies lover boys uncle रुख जा बेटा इतना spam मत कर ऐसे क्यों कुरता है? किसके पास जाएगा? इसका पहला प्यार कौन है? अब एक गाना आए था नहीं यार पहला प्यार या प्यार पे कुछ बचपन का प्यार में न दूर नहीं जाना रहे तो इसका बचपन का प्यार कौन है? O.H. क्यूं? इसके पास क्या नहीं है? इसके पास क्या जादा है इलेक्टरॉन ओहो राम मिला ही जोड़ी है भाई साब उपर वाले ने बना के भेजी है तो ये इसके पास चला जाएगा वे आर ऐसे क्या गड़ते हो ये गया तो क्या हो गया ओ पे आ गया प्लस क्योंकि ये एच तो यहाँ पे आके जुड़ गया अब आपको पूरे और गयानिक की सबसे सची बात बता रहा हूँ जो आपके बहुत ज़्यादा काम आएगी काम आएगी वो क्या है कि OH2 मतलब पानी और N2 ये BLG होते हैं ये क्या होते हैं BLG सर ये कौन सी नहीं चीज़ लेगे आगे हो आप ये क्या होते हैं BLG BLG का फुल फॉर्म जो बताएगा उसके J में 40 नमबर ज़्यादा आएंगे बता दो BLG का फुल फॉर्म जिसने BLG का फुल फॉर्म सही बता दिया उसके 30-40 नमबर बढ़ जाएंगे क्या वाथे क्या बात है क्या वाथे मजा वागा ये पूरी और्गानिक के best living groups हैं इनको जाने से कोई नहीं रोक सकता चाहे पीछे जो बच जाए ये आज कल के नलायक बच्चे जो होते न पहले माबाप से पूरे पैसे ले लेते हैं उनका सब कुछ करा लेते हैं फिर मेरे गाउं में मेरे शहर में अपॉर्चुनिटी नहीं है साब मैं छोड़के जा रहा हूँ आप देखते रहे ना आपके बीचे बढ़ापे में मैं क्या गरूँ तुम ऐसे मत बनना यार मेरे दिल पे यही सबसे ज़्यादा बात चुबती है पड़ लिख लिए ना तुम्हारे गाउं में शहर में अपॉर्चुनिटी नहीं अपॉर्चुनिटी बनाओ नहीं यार सर पेरेंट्स ही तो हैं क्या है जहां पे 50-60 साल जिंदगी के गुजार चुके हैं इतने रिष्टे बना चुके हैं ये काम मत करना ओएजटू एजटू और एजटू तक ठीक है ये तो केमिकल्स हैं कोई फरक नहीं बढ़ता आप बैड लिविंग ग्रूप बनना आप बैस लिविंग ग्रूप मत बनना है ना हर बच्चा यहाँ पे क्या बनेगा पील जी बनेगा पेरेंट्स का साथ कभी नहीं छोड़ेगा चाहे जो हो जाए शाप लगेगा वरना मेरा ठीक है है ना माता पिता से बड़ा कोई नहीं होता चाहे जो हो जाए ठीक है है ना मैं मेरे को तो मन करता है दो बता नहीं सकता मैं खेर जो भी है, तो N2O और H2O best living groups होते हैं, तो यह फटाक से यहाँ भाग जाएगा, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, positive charge, logical भी है, positive oxygen को दूँ की carbon को, obviously carbon को देंगे, तो यह जो mechanism होता है, यह mechanism होता है, carbo cation पे based, तो यहाँ पे intermediate कौन सा बना, C+, यही इस reaction की सबसे बड़ी ताकत है, और क्यूंकि मैंने यहाँ पे heat कर रखा है, तो यह C+, बड़ा unstable है, तो यह इस hydrogen को यहाँ से भगा देगा, और double bond बना लेगा, ठीक है, तो क्या बन गया, alken बन गया, तो क्या बन गया, alken बन गया, क्या बन गया, तो क्या बन जाएगा, alken बन जाएगा, सबसे important बात, कार्बोकटाइन बना है, आप यहाँ पे concentrated H2SO4 यूज कर सकते हो, H3PO4, KHSO4, यह endothermik reaction होता है, कार्बोकटाइन intermediate बनता है, और आपको higher temperature dehydration कराने के लिए, तो जैसे मैंने mechanism बताया था, यह वैसा ही हो रहा है, ठीक है, पक्का, कार्बोकटाइन का बनना is the RDS, जितना stable कार्बोकटाइन, reaction उतना ही तेज, तो अब जब कार्बोकटाइन बनता है, तो वो rearrange भी होता है, rearrangement का मतलब, मान लो आपका कार्बोकटाइन यहाँ पे बना, leaving group यहाँ पे था, वो यहीं पे कार्बोकटाइन छोड़ के चला गया, molecule आपस में एक दूसरे का ध्यान ही रख लेगा, वो बोलेगा यहाँ पे कार्बोकटाइन stable नहीं है, बहुत unstable है, methyl तो निकल, methyl वहाँ चला गया, यह कहाँ पे आगया, यहाँ पे, पहले कार्बन क्या था, 1 degree, कार्बोकटाइन, अब कार्बोकटाइन कितना हो गया, 3 degree, फरक्या पड़ा, यहाँ पे, hyperconjugation नहीं था, यहाँ पे बहुत भयंकर hyperconjugation है, 8 alpha hydrogen है यहाँ पे, ठीक है, तो stability बढ़ जाएगी, ठीक है, आगे चले, SN1 reaction है यह, बिल्कुल, SN1 reaction तो नहीं बुलेंगे, E1 reaction है यह तो, SN1 यह, E1 है, ठीक है, पक्का, यहाँ पे 3 membered cyclic transition state बनती है, migration सिर्फ एक चीज़ को देखता है, कि finally जो कार्बोकटाइन मन रहा है, वो most stable होना चाहिए, वो क्या होना चाहिए, most stable होना चाहिए, बाकी लोग बाग, migratory aptitude और यह सब पनाला दिमा का रट लेते हैं, मैं वैसा कुछ नहीं कराऊंगा, जो most stable कार्बोकटाइन मने, उसको बना दो जाके, तो जैसे यह है, अब यहाँ पे 2 possibility है, Ethyl migrate करे, plus charge यहाँ पे आए, Ethyl यहाँ पे आए, यह वाला option, दूसरा option है, Methyl migrate करे, plus charge यहाँ पे आए, क्योंकि migration तो होगा, अभी 2 degree है, Carbocatine 3 degree बनने की पूरी उम्मीद है, तो migration होगा, तो migration किस case में होगा, इस case में होगा, किसका होगा, Ethyl का होगा, क्यों? Ethyl क्यों जाएगा? क्योंकि जब Ethyl जाएगा, तो 6 alpha H आएंगे, जितने alpha H, उतनी stability, तो कौन जाएगा? Ethyl जाएगा, जब भी, एक बहुत बड़ा key point, master key point, अब ध्यान से सुनेंगे, बहुत बड़ा key point, हम यहाँ पे देखते हैं, बहुत बड़ा key point, हम यहाँ पे देखते हैं, और वो यह है, कि, वो यह है, देखो, अभी में पढ़ाने लग गया न, तो लोग कम होने लग गए, यही आपको जीत दिलाएगा, अभी में बक्वास करता रहूँगा, मजे करता रहूँगा, तो लोग बढ़ते रहेंगे, और जैसे पढ़ाने लगूँगा, लोग कम हो जाएगे, लास्ट टाइम पे भी, अगर हमको मस्ती मजाग चाहिए, तो ड्रॉप येर में आपसे मिलते हैं, अब पूरा फोकस पढ़ाई पे करेंगे, टाइम कम है हमारे पास, फोर मेंबर रिंग, फाइव मेंबर रिंग पे आगे चली जाएगी, अगर उसके पास मौका होगा तो, तो अगर आपके पास, फाइव और सिक्स मेंबर रिंग बन रही है, सिर्फ उस केस में ही, रिंग एक्सपैंशन होगा, कार्बुक के टायान रियरेंजमेंट के थुरू, उसके अलावा नहीं होगा, सेविन मेंबर, एट मेंबर बन रही है, तो रिंग एक्सपैंशन सिर्फ तभी होगा, जब आप फोर मेंबर से फाइव मेंबर या फाइव मेंबर से शिक्स मेंबर रिंग की तरफ जा रहे हो, ठीक है, पक्का, यह वन डिग्री था, यह टू डिग्री है, पर यहाँ पे सिर्फ अलपा हाइडरोजन के कारण स्टेबिलिटी नहीं आई, कि रिंग स्ट्रेइन भी कम हुआ, क्या कम हुआ, रिंग स्ट्रेइन भी कम हुआ, ठीक है, रिंग स्ट्रेइन भी कम हुआ, है न, क्लियर है, तो फाइव सिक्स मेंबर रिंग जब भी बनेगी, ring expansion हो जाएगा क्यूंकि carbocatine की stability बन रही है और ring strain भी कम हो रहा है clear है? है ना? आगे चले चलो एक case में ring contraction भी होता है जिसको हम जानते है dancing resonance के नाम से किसके नाम से जानते हैं? dancing resonance के नाम से जानते हैं four member ring है वो three member ring में चली जाएगी पर सर यहाँ पे तो stability कम हो गई नहीं यही तो बात है बहुत special case है dancing resonance अभी जब GOC का revision करेंगे इसके बाद वहाँ पे आपको बता दूँगा बड़ी हमको ध्यान में रखना है ring expansion कब होगा? जब five member या six member ring बनेगी ring contraction कब होगा? सिर्फ dancing resonance के case में ही ring contraction होगा मतलब अगर आपके पास एक four member ring है कुछ इस प्रकार से और उसके उपर positive charge है तो वो contract होकर यह बना लेगी यह आपको याद रखना है यह आपको याद रखना है यह आपको याद रखना है ठीक है? पक्का? पॉजिटिव चार्ज माइगरेट करके यहाँ पर जाएगा फिर दो possibility बनती है double bond या तो इधर बन जाए ring के अंदर या double bond बाहर बन जाए तो जहाँ पर number of alpha hydrogen जादा होंगे double bond वहीं पर बनेगा वो ही major product होगा यहाँ पर count करो 2 और 2 चार यहाँ पर count करो 3 और 2 और 2 7 तो यह वाला product major होगा question ऐसे ही आते है which of the following will be the major product ऐसे ही question जही मेंस पूछता जाता है तो number of alpha hydrogen count करेंगे alkyne के उससे stability decide करेंगे तो major product बनेगा वो उधर वाला तो आप alkyl halide से भी बना सकते हो E2 mechanism इसमें होता है आपने बहुत strong base लिया है alcoholic QH OH- आएगा इसको उठा कर जाएगा यह negative charge बनेगा carbon पे negative दूँ कि halogen पे carbon को भी पता है मेरे से अच्छा halogen negative charge को समालेगा तो इधर यह इसको break करेगा मतलब इधर अपने electrons को डालेगा इसके पास ज़्यादा electrons होते जा रहे है तो यह इसको X- निकाल के बाहर भगा देगा इसको बोलते है E2 elimination क्या बोलते है E2 elimination या alpha beta elimination तो मेरे पास क्या बन गया alkene मेरे पास बन गई simple सी चीज है ठीक है क्या है यह simple सी चीज है है ना चले आगे पक्का फिर आप coal way method से भी बना सकते हो coal way में क्या होता है यह दोनों पार्ट निकल जाएंगे इसका सी OON है इसका सी OON है इस पे dot आएगा और इस पे dot आएगा एक ही molecule में दो dot आपस में bond बना लेंगे तो क्या बन गया alkene बन गया बहुत effective method है alkene बनाने का यह सब हम पढ़ चुक है फिर आप catalytic hydrogenation करा रहो alkynes का देखो अगर आपने poisoned catalyst नहीं लिया तो alkyn से alkene बन जाएगा अगर मैंने PC प्रियंका चोपड़ा नहीं poisoned catalyst नहीं लिया तो alkene बन जाएगा पर अगर मैंने प्रियंका चोपड़ा को बीच में डाल दिया तो reaction alkene पे जाके रुख जाएगा ठीक है तो दो possibility है या तो cis alkene बन जाएगी sin addition करके या trans addition करके trans alkene बन जाएगी ठीक है दो possibilities generate होती है है ना दो possibilities रहे शौर आगे बढ़े let's go तो क्या क्या होता है भाईया तीन reaction होता है जिसमें cis alkene मनती है याद कर ले ना जहाँ जहाँ पे PDF में learn लिका है लिंडलार रोजनमंड और निकल पुराइट तो अगर मैंने एक alkene alkene सरी अगर मैंने एक alkene लिया है उस पे मैं H2PD का reaction करूँ CACO3 के साथ presence में तीक है और साथ में CACO3 क्या है प्रियंका चोपडा मतलब poison catalyst ये reaction को बहुत ज़्यादा आगे नहीं जाने देगा एक step के बाद रोग देगा तो क्या बना cis alkene फिर BASO4 क्या है प्रियंका चोपडा और nickel boride क्या है प्रियंका चोपडा ये सारे के सारे क्या करेंगे cis alkene मना देंगे तो alkene से cis alkene मनाने का तरीका होता है ये तीनो linlarz, rosenmant और nickel boride ठीक है linlarz, rosenmant और nickel boride clear है आगे चले है ना सरपर में trans addition कराना जाता हूँ तो burch reduction करा दो क्या करा दो अगर आपको trans alkene मनानी है trans alkene यहाँ पर बनी है तो आप burch reduction करा दो burch में हम क्या लेते है sodium या lithium के साथ liquid NH3 हम क्या लेते है sodium लीथियम के साथ liquid NH3 NH2- generate होता है mechanism इनके J-means के point of view से important नहीं है जब J-advance का revision करेंगे तब mechanism देखेंगे अभी सिर्फ product important है तो cis alkene भी बना सकते है trans alkene भी बना सकते है तो यह चारों हमारे पास है इसको आप learn कर लेना यह आपको copy में बना होना चाहिए और यह आपको याद होना चाहिए लिंडलार, रोजनमंड, निकल बोराइड से बनेगा cis बर्च से बनेगा trans इससे cis बनेगा इससे भी cis बनेगा इससे cis बनेगा इससे trans बनेगा ठीक है चौलो भाई फिर हम de-halogenation भी करा सकते हैं de-halogenation का मतलब अगर दो आजू-बाजू वाले कारवन पे एक-एक हेलोजन लगी हुई है और मैं उसका reaction zinc dust के साथ करा दो zinc क्या करेगा electron देगा कितने? 2 जैसे ही वो 2 electron देगा ये minus बनके बाहर भग जाएगा इसके उपर minus आजाएगा जैसे इसके उपर minus आएगा ये बोलेगा अरे मैं क्या करूँ? मैंने जैसे शुरू में बोला था किसी के उपर भी carbon पे charge नहीं आना चाहिए वरना वो carbon बावडा हो जाता है पगला हो जाता है वो बोलेगा भाई तेरे पास halogen लेना तूरा के electron ये बोलेगा आपे मेर को भी नीची है हेलोजन को दे देगा तो हेलोजन बाहर यहाँ पे क्या बन गया? double bond तो CH3, CH double bond CH2 बन जाएगा इसको लता है de-halogenation विटिग reaction विटिग में आप फॉस्फोरस इलाइड्स नाम के compound लेते हो बहुत special class of compounds है कम ही बनाया जाता है industrial purpose के लिए बनाया जाता है जिसमें आप EPS3 फॉस्फोरस के साथ double bond मनाते हो CR2 का मतलब CR2 एक compound है उसके साथ आप double bond मना रहे हो अब यहाँ पे होगा क्या? मेरे को एक question का answer करना फॉस्फोरस का oxygen से प्यार ज़्यादा कि carbon का कि carbon का oxygen से प्यार ज़्यादा बताओ फॉस्टाफट कौन ज़्यादा प्यार करता है फॉस्फोरस oxygen को ज़्यादा प्यार करता है कि carbon oxygen को ज़्यादा प्यार करता है बताओ चैट में जल्दी से बताओ फटावट से बताओ फॉस्फोरस का प्यार ज्यादा है तो फॉस्फोरस क्या बोलेगा ओक्सिजन को बाई मेरे पास आने दे तो वो ये ओक्सिजन को काट के यहां से ले जाएगा दोनों कारबन दुखी बचेंगे डबल बॉन्ट मना लेंगे बन जाएगा आपके पास ये तो इसको बोला जाता है विटिक रियाक्शन आ जाता है पेपर में फिछले दो-तिन साल में दो या तीन बर अलग-अलग शिफ्ट में आया हुआ है तो पॉसिबिलिटी है विटिक के भी आने की ठीक है फिर एलकीन की फिजिकल प्रपरटी C1 से C3 गैस होती है C4 से C20 लिक्विड C20 के बाद सॉलिड यहां पे भी सेम फंडने है डाइपोल मोमेंट ट्रांस का तो 0 होता है और सिस का कुछ डाइपोल मोमेंट होता है तो सिस वाला पोलर होता है ट्रांस वाला अल्मोस्ट नॉन फोलर होता है ठीक है है ना सिस का ट्रांस से ज़्यादा मेल्टिंग पॉइंट की अगर हम बात करें तो ट्रांस में पैकिंग बेटर होती है जैसा कि आप देख रहे हो यह एक दूसरे के उपर लेयर बनाके बहुत इजिली पैक हो जाते है तो पैकिंग इस बेटर तो ट्रांस में क्योंकि पैकिंग बेटर है मेल्टिंग किस पे डिपेंड करता है मेल्टिंग पॉइंट पैकिंग पे डिपेंड करता है तो ट्रांस का मेल्टिंग पॉइंट सिस से ज़्यादा होगा packing efficiency के कारण boiling point के अगर हम बात करेंगे तो वो सिस का trans से ज़्यादा होगा क्यों? क्योंकि boiling point जो है वो forces पे depend करता है, वो packing पे depend नहीं करता, वो intermolecular forces पे depend करता है, और क्योंकि सिस polar है, सिस क्या है polar है, तो polar में dipole-dipole force लगेगा और dipole-dipole force लगने के कारण, क्या होगा? क्या होगा? boiling point increase हो जाएगा, तो सिस का boiling point trans से ज़्यादा, और molecular weight जैसे जैसे बढ़ता है, melting point, boiling point दोनों बढ़ता है, solubility सारे के सारे alkenes non-polar solvent में जादा soluble होते हैं, बट अगर polarity है, तो कुछ-कुछ alkenes जो है, वो polar solubents में भी soluble हो सकते हैं, बट non-polar में ही होते हैं, majorly, ठीक है अब इनकी chemical properties, काफी question आते है, alkenes की chemical property में तो आप H2 का addition करा दो formation of alkenes में जो हमने revise किया था, catalyst लो hydrogenation कराओ, alkenes बन जाएगा, इसको दुबारा नहीं देखेंगे अब ये important है alkenes के पास एक बद बताओ, क्या जादा है क्या electron alkenes के पास जादा है, क्या? हाँ या ना में जवाब दो, फटाफट हाँ या ना में जवाब दो क्या alkenes के पास electron जादा है, क्या? बताओ और भई, अमूद, कैसा है बेटा? बढ़ियाँ हाँ तो वो अपने पास किसको attract करेगा? जिसके पास electron कम है, मेरे पास जादा है तो मेरे से ले ले, तो इसके पास कौन आएगा? Electrophile मतलब electron loving, और electron से प्यार कौन करेगा? जिसके पास electron कम है, ठीक है? तो alkenes के उपर electrophile आकर add होता है इसलिए electrophilic addition reaction तो xy आएगा, add होगा x जुड़ जाएगा, y जुड़ जाएगा compound बन जाएगा, तो अलग-अलग होते जैसे hcl आ सकता है halogen acid, तो क्या होगा? carbogatine का formation होगा, h plus आके attack करेगा, यहाँ पे positive charge बनेगा, और उस पे आके cl जुड़ जाएगा, तो जो आया समझ में, तो यहाँ पे अब Marko Nicole rule लगता है halogen कहाँ पे जुड़ेगा, जहाँ पे hydrogen कम है ठीक है, halogen कहाँ पे जुड़ेगा, जहाँ पे hydrogen कम है, halogen atom goes to the unsaturated carbon atom bearing lesser number of hydrogen atom तो x कहाँ पे जुड़ा जहाँ पे hydrogen कम थे x यहाँ पे जुड़ेगा, ठीक है रटने की ज़रूत नहीं है, simple mechanism होता है, hx है h पे delta plus है, x पे delta minus है, polar molecule है तो यह alkene क्या करेगी अपने electron इधर shift करेगी 1 degree पे carbon ion ज़्यादा stable, तो इधर shift होगा इसका plus आये भी लग रहा है यहाँ पे तो इस पे एक negative charge आएगा इस पे negative charge आएगा, तो यह इस पे attack करके, यहाँ से h plus खा के आजाएगा x minus को बाहर भगा देगा तो इस पे क्या आया, positive charge तो x minus किस पे आएक आएक करेगा इस पे आएक करेगा, तो यह मारको निकोब सब फरजी है, हमको क्या होना चाहिए, हमको आना चाहिए भगया, क्या चीज mechanism, हमको क्या आना चाहिए mechanism आना चाहिए ठीक है, clear है तो hydrogen कहाँ जाएगा जहाँ पे hydrogen कम है बट अगर carbocatine rearrangement हो रहा है, जब भी carbocatine बनेगा, एक और चीज आपको बता दूँ, जब भी c plus बनेगा, और अगर rearrangement possible है तो rearrangement होगा mostly बच्चे rearrangement नहीं करते answer लिखके आ जाते हैं उनके number कटते हैं, जैसे इस case में, अगर मैं hbr ccl4 लेता हूँ अगर मैं hbr ccl4 लेता हूँ तो होगा क्या, positive charge पहले यहाँ बनेगा ठीक है, यह h इदर जाएगा, यह plus इदर आएगा, यहाँ पे आके br जुड़ेगा, तो actual product यह बनेगा, तो carbocation rearrangement हमको कराना है ठीक है, simple है sub stability का खेले, rule, rule sub, फरजी, कभी लगते कभी नहीं लगते, पर mechanism सच्ची, rule फरजी, mechanism mechanism सच्ची, ठीक है पक्का, ब्रेक नहीं देंगे, अरब hydrocarbon खतम होने वाल है, फिर ब्रेक लेते रहना कोई दिक्कत नहीं है, अगर मैं परोक्साइड ले लेता हूँ जैसे HBR के साथ अगर मैं परोक्साइड ले लेता हूँ, तो उसको परोक्साइड इफेक्ट बोला जाता है, मारको निकोव रूल काम नहीं करता है, इसका एक और नाम होता है, खराश इफेक्ट, क्या रियाक्शन होता है, ये रियाक्शन होता है, देखो अगर मैंने HBR ROR लिया है, परोक्साइड लिया है, तो ये परोक्साइड फ्री रेडिकल में ब्रेक हो जाता है, तो यहाँ पे जो मेकैनिजम होगा, वो फ्री रेडिकल मेकैनिजम होगा, क्या होगा, फ्री रेडिकल मेकैनिजम होगा, तो सर अब फ्री रेडिकल मेकैनिजम से क्या हु फ्री रेडिकल मेकैनिजम से यह हुआ कि बियार डॉट बन जाएगा क्या बनेगा बियार डॉट तो इस मॉलिक्यूल पे दो आप्शन है या फिर उपर वाला ए है नीचे वाला बी है ए बनेगा की बनेगा पटाफट से बता दो ए बनेगा की बनेगा बता दो पटाफट ए बनेगा की बनेगा टेल मी टेल मी टेल मी टेल मी टेल मी टेल मी नाम क्या है नाम जानकर क्या करो यह भी या पढ़ाई कर लो अभी नाम जानना है ना काम जानना है पढ़ाई करनी है ए बनेगा क्या बना ए बना तो अवविस्सी बात है जादा stable radical जहांपे बनेगा वो यह बनेगा तो बियार कहांपे एड हुआ जो लेस सबस्टीट्टैड है बियार वहांपे जाके एड हुएगा तो प्रोड़क्ट क्या बनेगा यह बनेगा तो अगर मैं एच बियार C-C-L 4 करा रहा हूं तो कार्बो कटायन पर अगर HBR परोकसाइड तो फ्री रेडिकल मेकानिसम ठीक है अब क्वेस्चन ही आता है कि परोकसाइड इफेक्ट सिर्व HBR के साथ ही क्यों लगता है सिंपल सा परोकसाइड बनके आपस में मिल जाते हैं वो कार्बन के और हैड्रोजन के बाउंड को नहीं तोड़ पाते तो इसलिए जो खराश इफेक्ट है या परोकसाइड इफेक्ट है वो सिर्फ और सिर्फ ब्रोमीन के केस में काम करता है HF तो वैसे भी ये सारे रियक्शन नहीं देता तो जो खराश इफेक्ट या परोकसाइड इफेक्ट है वो सिर्फ ब्रोमीन के साथ काम करेगा वो क्या करेगा उसे ब्रोमीन के साथ काम करेगा तो अगर मेरे पास ये condition है HBR परोक्साइड तो चुपचाप BR यहाँ पे लगा दो काम खतम free radical का rearrangement नहीं होता HCL परोक्साइड दे रखा है कोई फरक नी पड़ेगा यहाँ परोक्साइड doesn't matter reaction कैसे होगा कार्बोकटाइन के थू होगा और कार्बोकटाइन क्या करेगा rearrange होगा rearrange होके यहाँ पे जाएगा तो CL यहाँ पे लगेगा HBR CCL4 सेम mechanism है यह बन जाएगा आप पानी का addition कर सकते हो dilute H2SO4 ले लो बीच वाले कार्बन पे OH आकर लग जाएगा क्यों क्योंकि कार्बोकटाइन यहाँ पे है important बात क्या है अगर मैं पानी का addition कराता हूँ तो कार्बोकटाइन intermediate बनता है उसके बाद की सारी कहानी सेम है बस HCL के case में chlorine minus nucleophile था पानी के case में H2O nucleophile है nucleophile change किया है बाकी reaction exact same है X2 के addition करा सकता हूँ non classical carbocatine के through यह होता है three member ring यहाँ पे बनती है ठीक है है न X2 के addition में तो जहाँ पे भी alkene है दोनों तरफ halogen halogen जुड़ जाएगा इधर भी halogen इधर भी halogen तो RCHX, CH2X vicinal halides या vicinal dye halides इनको vicinal halides बोला जाता है vicinal मतलब vicinal का क्या मतलब होता है adjacent carbon तो इनको क्या बोला जाएगा vicinal halide vicinal में अपने आप सुन्ज़ना आगया दो halide होंगे और कहां होंगे adjacent carbons पे होंगे ठीक है फिर super important most important reaction आप इसको मान सकते हो alkene का test of uncerturation bromine water test इसको बोला जाता है देखो अगर मैं bromine water लेता हूँ ठीक है अगर मैं bromine water लेता हूँ उसका एक brown color बहुत सुन्दर सा brown color solution का होता है अगर मैं उस brown color के पानी में bromine water में alkene डाल दूँगा तो alkene bromine के साथ reaction करके vicinal halide बना लेंगे तो color किसके कारण आ रहा था bromine के कारण color उड़ जाएगा निगल लेगा तक लिया तो color उड़ गया तो मेरा जो brown color का solution था वो अब कैसा हो गया colorless हो गया तो brown से colorless मैं अलग से practical organic chemistry POC नहीं कराऊंगा revision में बीच बीच में POC आता जा रहा है तो बाद में मत बोलना की POC कैसे होगा ठीक है साथ साथ में हम POC कर रहे हैं साथ साथ में POC कर रहे हैं ठीक है है ना चलो बहुत बढ़िया आगे बढ़े तो कौन सा इसमें से test of unsaturation दे देगा ये नहीं पूछा कौन सा नहीं देगा unsaturation का test VR2 CCL4 के साथ बता दो फटावट से अंसर कर दो फटावट से बता दो कौन साथ ढावट पावट Mm पाँ-था पाँ-था-था-बधा-था-था इसे नहीं देगा तो इसलिए यह टेस्ट नहीं देगा तो अंदे काम मत करना कि answer mark करके आगए third पर पहुंचा ही नहीं ऐसे नहीं करना, सारे options देखने चाहिए ठीक है, तो आंसर हो गया 3, फिर आप HOX या X2 H2O, एक ही बात है, मैं HOBR लिखूँ या BR2 H2O लिखूँ बात एक ही है, ठीक है This is one and the same thing तो इसमें क्या होता है, OH OH पे, CL पे डिल्टा प्लस या अलकीन ऐसे तूटके, इस पे reaction कर देगी, attack कर देगी तो CL, इधर जुड़िया CH2, CH3 पे प्लस दो option है, अभी CH3 के प्लस के पास बाहर का molecule आके attack करे, या जो अंदर का chlorine है उसके पास जो lone pair है वो ही attack कर दे, तो दो possibilities हो गई intra attack की inter attack inter मतलब बाहर का molecule intra मतलब अंदर का ही कोई कौन सा attack faster होता है, intra की inter, फटावर्ट से बता दो कौन सा attack faster होता है intra की inter, फटावर्ट बताओ जल्दी जल्दी बात बताएंगे अब intra attack faster होता है तो ये फटावर्ट से जाके attack कर देगा, ये क्या बन गया non classical cation इसको carbon cation नहीं बोलेंगे क्योंकि ये carbon के उपर cation नहीं बना है, non classical cation 3mcts 3-membered cyclic transition state पूरे molecule के उपर plus है, OH- बाहर ही घुम रहा है मंद रहाता हुआ, अवे काँ plus है, काँ plus है इदर, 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 उसको दिख जाएगा, इस पर plus है, आओ देखेगा न ताओ, इदर से आके नीचे उपर से attack कर देगा, सर नीचे से क्यों करेगा, भया नीचे बहुत सारे molecule है, आने में, गुसने में परिशानी होगी इसलिए उपर से आएगा, उपर से आना असान है, तो anti attack होगा तो एक पे जुड़ जाएगा OH एक पे जुड़ जाएगा CL, ये fast step है ये slow step है, यहाँ पे ये वाला कार्बन पे प्लस आना is always a slower step, ठीक है उसके बाद तो fast ही fast है है ना, ठीक है तो intra attack पहले inter attack बाद में है ना, तो दो तरह के electrophile हमने पढ़े, पहला electrophile जिसमें खुद के पास loan pair नहीं है, तो वो classical carbo ketion बनाएगा ठीक है, तो उसमें rearrangement भी होगा, ये सारे वो हैं, HCl, HBr, HI, Di, H2SO4, H2OH+, ROH, H+, CS3C, OH, H+, ये सारे कैसे reaction करेंगे कार्बो ketion मना के reaction करेंगे, दूसरे तरह के कौन हो गए, जिसमें खुद के पास एक loan pair है, तो cyclic ketion मनेगा, cyclic carbo ketion नहीं, cyclic ketion मनेगा, ऐसे कौन हो गए, ये सारे, इन सब के पास खुद का एक loan pair है, तो यहाँ पे 3 MCTS बनेगी, cyclic ketion का formation होगा, तो यहाँ पे, क्या rearrangement होगा, क्या, नहीं, सर, rearrangement नहीं होगा, rearrangement नत्थी होगो, नाहीं, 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 rearrangement नाहीं होगा, cool है, चाला आगे, ठीक है, फिर, क्या-क्या chemical reactions होते हैं, किसके, alkene के, वो देख लेते हैं, और इसके अलावा क्या-क्या होते हैं, कार्बीन का addition, मैंने CH2N2 लिया, ठीक है, CH2N2 में क्या होता है, ये N2 अच्छा living group है, ये छोड़ के भाग जाएगा, तो इसके पास एक vacant orbital आ जाएगा, इसके पास extra electron है, तो ये अपने 2 electron यहाँ पे डाल देंगे, तो होता क्या है, ऐसा कुछ हो जाए, ये vacant electron, यहाँ पे extra electron थे, जो एलकीन थी, इसके पास vacant orbital था, तो ये electron यहाँ चले गए, तो क्या बन गया, 3-membered ring, बस इसको heat करने की जड़ोद थी है, जैसे heat किया, ये अच्छा living group है, नालाइक बच्चों की तरह, जो माबाप को छोड़ के निकल जाते हैं, ये निकल के छोड़ गया, सोचा भी नहीं, पीछे बिचारे CH2 का क्या होगा, कोई electron का जुगार भी नहीं है, मारा जाएगा गरीब, पर ये अच्छे बच्चे थे, दूसरों के माबाप का भी ध्यान रखते हैं, रखा, three-membered ring बना दी, क्या बना दिया, three-membered ring बना दी, three-membered ring बना दी, three-membered ring बना दी, ठीक है, है ना, चले आगे, let's go, important reaction है, कारबीन बहुत कम बनता है, कुछ-कुछ cases में बनता है, यहां बन रहा है, reaction हो जाएगा, इसको क्या बोलते हैं, di-azomethane, question में directly di-azomethane दे दिया जाएगा, आपको पता होना चाहिए, di-azomethane is CH2N2, ठीक है, फिर oxidation reaction, आप आराम से oxidize करा सकते हो, combustion reaction करवा लिया, carbon dioxide water बन जाएगा, ठीक है, अब, most important reaction दुबारा से आ गया है, ozone olysis, दो तरह की ozone olysis होते हैं, oxidative और reductive, अगर zinc लोगे, तो reductive ozone olysis होगा, मतलब acid नहीं बनेगा, aldehyde से, aldehyde पे ही reaction रुख जाएगा, और अगर ketone बन रहा होगा, तो वैसे भी acid नहीं बनता है, तो अगर मैंने zinc और water लिया, साथ में ozone लिया, तो aldehyde ketone बनेंगे, ठीक है, है ना, तो इससे क्या होता है, हमें double bond का एक alkyne में पता चल जाता है, अगर aldehyde बना, तो unbranched alkyne था, मतलब, जैसे अभी आपको उताता हूँ, अगर मैं इसके उपर reductive ozone analysis कराऊंगा, तो aldehyde बन जाएगा, क्योंकि यहाँ पर branches नहीं थी, वहीं पर अगर मैं, इस पर ozone analysis कराऊंगा, तो ketone बनेगा, क्योंकि यह branched है, तो double bond की position पता करने के लिए, ozone analysis काम में आता है, ठीक है, double bond की position पता करने के लिए, ozone analysis काम में आता है, ठीक है, तो भाई, अगर मेरे पास ozone analysis कराने के बाद, HCHO, methanol और propanol बनता है, तो double bond कहाँ पे था, 1 और 2 के बीच में, अगर मेरे पास, propanol बनते हैं 2, तो double bond कहाँ पे था, इस तरह के molecule में, 2, 3, dimethyl, but2, in, से मैंने क्या बनाया है, मैंने इस molecule पे, ozone analysis कराया, तो ये बनेगा, but1, in पे ozone analysis कराया, तो ये बनेगा, तो products को देखकर, मैं idea लगा सकता हूँ, कि original alken क्या होगा, ठीक है, अब, आपने oxygen से reaction करवाया, ozone में, ये nascent oxygen देता है, इस तरह का एक intermediate बनता है, जिससे, एक nascent oxygen further generate होती है, अब आप उसके बाद, hydrolysis कराते हो, दो तरीके हैं, zinc मतलो, तो oxidative हो जाएगा, जो aldehyde है, वो further acid में चला जाएगा, ketone, ketone ही रहेगा, reductive करा लो, अगर aldehyde बनाना है, तो, acid बनाना चाहते हो, तो zinc मतलो, अगर aldehyde बनाना चाहते हो, तो zinc लो, ठीक है, simple है, एक further, अगर आप oxidative ozonolisis कराते हो, और formaldehyde बन गया, तो वो finally, carboxylic acid बनाने की बज़ाए, CO2 बना लेगा, एक सबसे बड़ा key point आज आपको देता हूं, क्या देता हूं, एक सबसे बड़ा key point आपको देता हूं, और वो key point है, एक carbon पे 2 OH, जैसे एक मयान में 2 तलवारे नहीं रह सकती, वैसे एक carbon पे 2 OH नहीं रह सकते, ये बहुत unstable होता है, breakdown हो जाता है, तो अगर ozonolisis में oxidative ozonolisis है, बिना zinc के करवाया जा रहा है, तो अगर HCHO बना, CO2 बना देगा, तो ozonolisis के reagent क्या होता है, आपने लिया है O3, और आप लेते हो H2O2, so this is oxidative, this is oxidative, अगर मैंने अब यहाँ पे O3 लिया, H2O2 लिया, zinc ले लिया, तो this is reductive, तो अगर मेरे पास यह है, इसका oxidative नहीं है, ozonolisis कराऊंगा, यहाँ से bond break होगा, इधर double bond हो लगेगा, double bond हो लगेगा, क्या बना, aldehyde, oxidative कराया है, तो aldehyde क्या बना देगा, acid, क्या बन गया, acetic acid, reductive कराया है, aldehyde, aldehyde बही बना रहेगा, तो क्या बन गया, acetal, ठीक है, यह compound लिया, यहाँ से break होगा, यह तो ketone ही बनेगा, oxidative कराओ, reductive कराओ, ketone will be ketone, यहाँ double bond आएगा, क्या बना यह, aldehyde, यह भी break होगा, जितने double bond ने, सारे break हो जाएंगे, double bond break करो, double bond हो लगाते जाओ, तो यहाँ पर अगर हम मैं ध्यान से देखू, ketone, ketone रहेगा, यहाँ पर, दो aldehyde बन रहे हैं, दोनो aldehyde, acid में convert हो जाएंगे, तो ketone, दोनो aldehyde थे, acid में convert हो गए, oxalic acid, यह क्या बना, formaldehyde, यह किस में जाएगा, CO2 में, यह सारे product आपको याद होने चाहिए, भाई यह safe technique, अभी बहुत ज़्यादा spamming हो गई है, तो इसलिए, माफी चाहूंगा मैं, थोड़ी दिर के लिए आप रुख जाओ, है ना, ठीक है, reductive कराता हूँ, जो product यहाँ बना है, as it is वही बनेंगे, इसको बुला जाता है, glyoxal, याद कर ले ना, इसका नाम, directly दे दिया जाता है, ठीक है, और HCHO, और ketone, है ना, फिर आप hydroxylation करा सकते हो, कैसे कराओगे, आप ऐसे hydroxylation कराओगे, Bayer's reagent से, Bayer's reagent क्या होता है, 1% cold K-minophore, फिर से K-minophore आ गया, वैब आप फिर से समझ जाएगा, कै-minophore का दूसरा नाम, जिससे हम उसको याद करते हैं, ठीक है, है ना, ठीक है, तो इससे क्या बनेगा, मैंने इलकीन लिया, मैंने Bayer's reagent लिया, Bayer's reagent क्या करता है, nascent oxygen प्रोवाइड करता है, पानी लिया, बन जाएगा, यह, डाय ओल, क्या बन गया, डाय ओल यहाँ पर फॉर्म हो गया, प्रोपेन 1, 2, डाय ओल, ठीक है, important reaction है, oxidation कराने के लिए, important reaction है, Bayer's reagent, दुबारा से, यह practical organic chemistry का reaction है, क्यूं, ब्रेकडाउन हो गया, तो इसका pink color चला जाएगा, उसकी जगे आपको brown precipitate मिल जाएगा, MnO2 का, तो question कैसे पूछा जाता है, कि एक reaction है, उसमें pink color decolorize होके, brown precipitate बनाता है, बताओ product क्या बनेगा, तो आप बोलोगे, diol बनेगा, फिर आप strong oxidizing agent ले सकते हो, जैसे oxidative cleavage आप करा रहे हो, जो हमने किस में कराया था, exact same product बनेगा, oxidative ozonolysis की तरह, as oxidative ozonolysis, तो strong oxidizing agent कौन से होते हैं, k-menopor, h plus, या फिर diachromate, तो permanganate ले लो, या diachromate ले लो, ये आपको पूरा end तक acid बना के छोड़ेंगे, product कैसे बनाएंगे, इसको break किया, double bond O लगाया, double bond O लगाया, जो ketone है, वो ketone मन के रह जाएगा, जो aldeide है, वो acid बन जाएगा, तो एक तरफ बचेगा, acid और एक तरफ बचेगा ketone, ठीक है, simple है, अब आप substitution reaction करवा सकते हो, दो तरह के substitution होते हैं, allylic substitution, या benzylic substitution, तो होगा क्या, जब आप reaction करवा होगे, मानलो इसका, heat करके, तो allylic position पे, एक free radical generate होगा, क्या mechanism होता है, free radical mechanism होता है, यहाँ पे free radical generate होगा, यहाँ पे आके CL जड़ ज़ड़ जाएगा, क्यों, क्योंकि CL, CL, temperature बढ़ाया हुआ है, तो dot dot में convert, उसके बाद की कहानी हमको पता है, और because this free radical is very stable, resonance stabilized है, तो यह reaction, अच्छी rate से आगे बढ़ेगा, इसको बोला जाता है, allyl chloride, या फिर 3 chloro prop 1 in, 3 chloro prop 1 in, ठीक है, 3 chloro, अरे यह जो spam कर रहे हैं, इनको करने दो, जब जही का paper आएगा, यह सारे paper में spam होंगे, हम पहुँचेंगे IIT, यह drop year या private college, बिल्कुल मज़े से spam करने दो, आप अपना ध्यान focus मत अटाओ, ठीक है, हम पूरा पढ़ाई पे ध्यान देते हैं, इनको करने दो, पहुँचेंगे यह जहां पहुँचना है, ठीक है, अब, N-bromo succinamide, super important reaction, वापिस से यहाँ पे लिख देता हूँ, आपको सीधा N-B-S दे दिया जाएगा, free radical mechanism के through reaction होता है, जहां free radical सबसे ज़्यादा stable बनेगा, वही पे bromine जुडेगा, या chlorine जुडेगा, ठीक है, अगर N-B-S से कराय है, तो bromine जुडेगा, C-L-2 500 degree Celsius के है, तो C-L जुडेगा, दो जगे पे free radical बन सकते थे, एक यहाँ, एक यहाँ, बट this is more stable, ज़्यादा substituted है, resonance stabilized है, तो C-L कहाँ जुडेगा, यहाँ, ठीक है, पक्का, सेम काम N-B-S से भी होता है, N-bromo succinamide से, आप free radical बना कर कर सकते हो, polymerization दुबारा industrial reaction, इसी लिए super important, mostly polymers, एलकीन दौरा ही बनाए जाते हैं, या एलकीन के derivative से बनाए जाते हैं, ठीक है, तो यह monomer है, high temperature pressure, catalyst, क्या बन गया, polythene बन गया, ठीक है, high temperature pressure, catalyst की presence में, आप बहुत सारे इलकीन के molecule लेते हो, monomers लेते हो, तो उससे एक polymer बन जाता है, उससे क्या बन जाता है, उससे polymer बन जाता है, क्या बन जाता है, polymer बन जाता है, ठीक है, है ना, चले आगे, चलो, conjugated diene का addition reaction, बहुत simple है, यहाँ पे दो चीजे होती है, एक होता है kinetically controlled product, एक होता है thermodynamically controlled product, दो possibilities होती हैं यहाँ पे, या तो 1, 2 addition हो जाए, adjacent position पे, या फिर 1, 4 addition हो जाए, तो temperature क्या दिया है, उस पे depend करता है, reaction क्या होगा, ठीक है, तो for example, बहुत simple है, मान लो आपके पास यह diene है, मैंने इसका HBR पे reaction गरा है, die in, दो double bond, अगर मैंने temperature कम रखा है, तो 1, 2 addition होगा, एक पे H, दूसरे पे BR, बीच वाले पे BR लगेगा, क्योंकि free radical के थूर हो रहा है, या positive charge के थूर हो रहा है, तो जहाँ पे जादा stable होगा, free radical या positive charge, वहाँ पे BR लगेगा, तो second position पे BR लग जाएगा, पर अगर temperature जादा है, तो resonance हो जाता है, जिसके कारण 1, 4 addition हो जाता है, तो हमने क्या सीखा, कि अगर diene है, अगर diene है, अगर diene है, ठीक है, अगर diene है, तो, अगर diene है तो, अगर diene हमारे पास है, temperature हमने कम लिया है, तो KCP बनेगा, kinetically controlled product, क्योंकि temperature कम है, तो जो easiest to form होगा, वो बन जाएगा, तो 1, 2 addition हो गया, अगर high temperature है, activation energy को पार करने के लिए, हमारे पास energy है, temperature हमारा रोना दोना है नी, बहुत energy है, तो thermodynamically controlled product बनेगा, ये जादा stable है, क्यों number of alpha H, एलकीन के पास जादा है, ये कम stable है, पर temperature कम होने के कारण, less stable के साथ संतोश करना पड़ता है, और अगर high temperature है, हमारे पास, तो activation energy को पार कर सकते हैं, और जादा stable product बना सकते हैं, जादा stable product, अराम से बना सकते हैं, ठीक है, पका, है ना, आगे जले, तो आप से पूछा गया है, चलो ये question ने उड़ा दिया, तो दो product होते है, KCP, TCP, यह उन्हें आपको समझा दिया, है ना, KCP में क्या होता है, temperature कम है, तो जो जल्दी बन जाएगा, तो अगर मैंने HBR यहाँ पर कराया है, minus 80 degree Celsius, energy नहीं है, तो क्या बनेगा, KCP बन जाएगा, 1, 2 addition हो गया, पर अगर temperature है, 35 degree Celsius, energy हमारे पास है, तो ज़्यादा stable product बनेगा, 1, 4 addition, TCP product, ठीक है, पक्का, अब आजाते हैं, alkyne पे, alkyne is almost similar to alkyne, यहाँ पे कुछ नया नहीं होगा, तो एक नई चीज यहाँ पे हो गई, देखो, जब हमने, इस पे reaction करवाया था, तो KOH से काम हो गया था, अब जब मैं, इस पे reaction करवाता हूं, तो पहले मेरे को KOH लेना पड़ेगा, फिर मेरे को NANH2 लेना पड़ेगा, दोनों बार, KOH लेने से काम क्यों नहीं चलेगा, यह चैट में बताओ, बताओ पड़ावट, KCP मतलब kinetically controlled product, TC मतलब, TCP मतलब thermodynamically controlled product, यहाँ पे बताओ, कि मेरे को NANH2 की जड़त क्यों पड़ी, second step पे, NANH2 में ऐसा क्या खास बात है, चलो, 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 पड़ावज की बातों में ध्यान देंगे, कौन NIT में जा रहा है, तुम क्या करोगे इसको जान के, पड़ावज लिखाई में ध्यान दो, ठीक है एनने इस टू बेस है दो एच कार्बन नहीं जहिल पाएगा बिल्कुल गलत रेजोनेंस बिल्कुल गलत हाँ वैबब सही बोला पहले के बाद बॉंट सेंट बढ़ जाएगी तो हमको जादा और बेसिक चाहिए बिल्कुल सही बोलाओ तो सही है जो ध्यान देगे पड़ेगा वो करेगा देखो पहला हाइड्रोजन को ओएच माइनस आके खा गया तो कोई दिक्कत नहीं है दूसरी बार यहाँ पे रेजोनेंस के साथ यह पाए बॉंड में मतलब हेलोजन के साथ इस पाए बॉंड का रेजोनेंस हो रहा है तो बॉंड स्ट्रेंथ कारबन और हेलोजन की बढ़ जाएगी इस बढ़ी हुई बॉंड स्ट्रेंथ को ओवरकम करने के लिए जादा तगड़ा बेस लेके आना पड़ता है इसलिए अगर आपको कोई ये reaction दे दे और इसके बाद 2 moles of alcoholic QH दे दे तो final product ये बनेगा ये advance में आ सकता है अब इसे लिखके ले लो अगर कोई आपको इस reagent पे इस substrate पे 2 alcoholic QH दे दे product यहीं पे आके रुख जाएगा आगे नहीं जाएगा पर अगर alcoholic QH के बाद NaNH2 दे तो alkyne बन जाएगा ध्यान देना ध्यान से ध्यान से इनी सब चीजों का हमको ध्यान रखना होता है यही सारी चीजे difference बनाती है प्लस 4 और माइनस 1 में तो क्या बन गया alkyne बन गया सेम काम आप क्या कर सकते हो jam diahelide एक carbon पे 2 diahelide की जगे आप क्या कर सकते हो vicinal diahelide ले सकते हो adjacent carbon पे 2 halogen वापिस से same reaction हेगा कुछ अलग नहीं है फिर आप tetra-halo-alkane alkyne पे 4 halogen adjacent position पे करा सकते हो क्या होगा zinc लिया अपने वो electron देगा एक इसको और एक इसको तो ये इसपे attack कर देगा ठीक है ये बाहर r c double bond c x x बन गया फिर से zinc आया electron इसको दिया यहाँ minus आया ये इसपे attack करके इसको बाहर कर देगा triple bond बन जाएगा सब similar reaction है कुछ अलग नहीं है alkyne के जैसा है इसलिए हमने alkyne time लगा के पड़ लिया आप grignard reagent ले सकते हो मेरे पास क्या है एक alkyne है grignard reagent आया c x 3 पे minus है इसको खाके चला गया यहाँ minus बन गया बहुत अच्छा हुआ ये क्या है sp 3 hybrid है carbon ion unstable ये क्या है sp hybrid है carbon ion stable ये further attack अब किस पे करेगा CH4 पे यहाँ पे minus है CH4 पे attack करेगा H plus खा जाएगा उसका और क्या बना देगा RC triple bond CH तो यहाँ पे आप कुछ भी R के साथ reaction करा लो N ही आ रही यह आएगा इस पे attack करेगा iodine को बाहर निकालेगा क्या बन जाएगा RC triple bond CH तो हम ग्रिग्राड रिएजेंट का यूज करकर higher alkynes बना सकते हैं यह सारे एकदम similar reaction है अब यह इसको याद कर ले न समझाने का कुछ भी नहीं है hydrogenation हो रहा है basically मैंने carbide लिया carbide क्या होता है carbide कैसा होता है पता है कि आपको C double bond C minus minus ठीक है है ना मैं जैसे उस पे water का reaction करवाऊंगा तो क्या बन जाएगा यहाँ पे आ जाएगा triple bond और बन जाएगा CA OH hold twice इसको आपको याद करना है इसका mechanism not important laboratory में prepare होता है पूछा जाता है basically simple सा acid based reaction हो अबर mechanism में नहीं आएगे ठीक है आप यहाँ पे क्या ले रहे हो metal ले रहे हो दो मोल किसके ले रहे हो iodophone के यह क्या है iodophone जो metal है वो सारे iodine खा जाएगा तो 2C बचेंगे अब यह stable कैसे करें triple bond बना के क्या बन गया acetylene और silver iodide ठीक है acetylene और silver iodide का formation हो गया कुछ इस तरीके से यह आएगा और सारे iodine खा के चला जाएगा यह दोनों बचेंगे विचारे गरीब भापड़े यह आपस में mod मना के stable हो जाएगे ठीक है यह तो हो गया इसका formation का reaction अब हम आजाते हैं alkyne की chemical property पे हर्षल बोल रहे है कि break दे दो 10 minute को और बचाए साड़े बारा वज़े break मिल जाएगा आपको ठीक है अब हमारे addition reaction पे ठीक है तो hydrogen का addition अगर हम कराना चाहें तो अगर आप poison catalyst लेते हो तो alkyne मनेगा poison catalyst नहीं लेते हो तो alkyne मनेगा हम यह already देख चुके इस पे हम electrophilic addition अगर कराना चाहें important point क्या है यह अगर मेरे पास एक alkyne है एक alkyne है और एक alkyne है तो इस पे electrophilic addition reaction की rate alkyne की alkyne से ज़्यादा होती है ठीक है क्या कारण है alkyne पे मैंने electrophilic addition कराया तो जो कार्बोकटायन बनेगा वो sp2 hybrid carbon पे बनेगा इसको कार्बोकटायन नहीं पसंद इसको कार्बोकटायन पसंद है alkyne पे electrophilic addition कराऊंगा तो जो कार्बोकटायन बनेगा वो 1 degree पे बनेगा या 2 degree पे मतलब sp3 hybrid carbon पे कार्बोकटायन बनेगा वो महाँ पे खुश है तो double bonded carbon पे positive दूँ कि single bonded carbon पे positive दूँ अब्यस्सी बात है single bonded carbon पे इस कारण कार्बो कटायन की stability के कारण alkyn की rate alkyn से जादा हो जाती है electrophilic addition में ठीक है यह important point है आ सकता है अब हमको halogen को add करना है तो मैं क्या करूँगा एक Lewis acid के साथ reaction करा दूँगा halogen की alkyne पे तो 4 chlorine यहाँ पे जुड़ जाएंगे ठीक है metal halide की presence में dark में dye और tetra halodervative बना देंगे reactivity order क्या CL2, BR2, I2Q bond strength के कारण और size के कारण इनका size बहुत है तो यहाँ पे steric crowding बहुत जादा हो जाएगी तो iodine bromine में दिक्कत आएगी size बढ़ा होने के कारण bond strength भी कम है तो chlorine maximum reactive फिर BR2 फिर I2 तो यह हो गया addition of halogens ठीक है पक्का तो यहाँ पे mechanism क्या होता है जो FeCl3 है यह chlorine एक को खा जाएगा और एक को Cl plus बना देगा यहाँ पे attack हो गया three member state फिर Cl minus आएगा खोल देगा फिर से Cl plus आएगा ऐसा करेगा same mechanism repeat ठीक है तो यहाँ पे क्या बन रहा है important बात non classical cation बन रहा है क्या बन रहा है non classical cation तो अगर आप से कोई पूछे mechanism में कि क्या बन रहा है addition of halogen में जब हम करा रहे है alkyne के उपर तो आप क्या बोलोगे non classical cation weber बोले doubt है क्या doubt है भई बताओ doubt क्या है बताओ कि बोलो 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 कि बोलो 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 सर reaction देखके डर लग रहा है अब डरने की क्या बात है इतना simple है यह दिया है FECL3 क्या करेगा CL2 को तोड़ देगा CL plus और CL minus में CL plus के पास electron कम है इसके पास electron जादा है तो यह दो electron CL को दे देगा तो इस पे plus आएगा non classical cation का formation होगा simple है यह उसमें क्या है वेवा तरे को डाउट ता पूछ सर bond strength का order उपर वाले में same as reactivity अतलब bond strength का order उपर वाले में same as reactivity हाँ जादा stronger bond बनेगा बाद में जाकर तो reactivity जादा बढ़ेगी size भी कम होगा steric repulsion भी कम लगेगा तो reactivity जादा बढ़ेगी plus cl के उपर positive आएगा वो तो बहुत तरे multiple factors है इसमें ठीक है देख वैबब यहाँ पे cl अपना loan pair इसको दे रहा है cl better loan pair दे पाएगा कि br better loan pair दे पाएगा chemical bonding में हमने क्या पढ़ा था हमने पढ़ा था back bonding back bonding third period से नीचे वालों में होती नहीं है क्योंकि loan pair का donation ढंग से होता ही नहीं है तो यह bond br और i अच्छे से बना ही नहीं पाएगे इसी लिए chlorine जादा फिर bromine फिर iodine ठीक है आगया समझ में clear है वेबव clear हो गया ओके सर समझ गया चलो आगे जलते हैं है ना फिर आप ने जैसे सिर्फ हेलोजन का addition किया था हमने अभी किसका addition किया था x2 का exact same तरीके से hx का addition हो जाएगा 4x जुडने की जगे 2x और 2h जुड जाएंगे ठीक है तो क्या होगा alkyne लिया hx डाला 2x जुड गए और 2h जुड गए जैम डाय हैलाइड major product बन गया इसको याद कर लेना आप ऐसा भी तो सोच सकते हो कि सर एक एक सिधर और एक एक सिधर नहीं जैम डाय हैलाइड बनेगा इस particular case में reactivity order क्या है जो जितना अच्छा acid वो उतने अच्छे से reaction करेगा क्योंकि first step में acid का break होना आपका rds generate करता है rds rate decide करता है तो जितना अच्छा acid होगा जो जितनी आसानी से h plus दे देगा उसकी rate भी उतनी ही जादा कम होगी चीक है है ना चलो आगे जलते हैं फिर जैसे हमने x2 edition किया था exact same तरीके से hox edition भी कर सकते हैं यहाँ पे क्या होगा c l plus बनेगा b r plus बनेगा i plus बनेगा non classical cation का formation होगा तो जो alkyne में हो रहा था exact same alkyne में होगा बस एक molecule की जगे दो molecule का addition हो जाएगा ठीक है एक molecule की जगे दो molecule का addition यहाँ पे हो जाएगा तो होगा क्या यह product बनेगा जैसे हमेशा बनता आ रहा है पहले भी यही बना था gem dye halide बना था h h बना था इस बार हमने h cl की जगे o h cl लिया है तो o h o h इधर जुड़ गया c l c l इधर जुड़ गया मैंने क्या बोला था एक carbon पे 2 o h impossible यहाँ से पानी जो अच्छा living group है वो बाहर निकल जाएगा और double bond o हो जाएगा तो जब भी एक carbon पे 2 o h होते हैं एक पानी बाहर निकल जाता है और double bond o बन जाता है ठीक है? है ना? unstable होता है पानी बाहर निकलेगा diachloro ketone बन जाएंगे क्या बन गया? diachloro ketone ठीक है? alkyne पे nucleophilic addition reaction भी हो जाता है कैसे? सबसे पहले आप एक metal देते हो जैसे Hg2+, Pb2+, Ba2+, ये क्या करते हैं? alkyne की electron density अपने पास खीच लेते हैं तो alkyne पे electrons कम हो जाते हैं तो nucleophile आके उस पे attack कर देता है जैसे एक reaction है water का addition, इसको kushrov reaction भी बोला जाता है तो हम क्या करते हैं? 1% HgSO4 लेते हैं ये HgSO4 जाता है और यहाँ पे आके Hg+, बना लेता है एक bond break करके तो positive charge आ गया यहाँ पे कौन है? पानी पानी पे क्या है? loan pair उसको positive charge दिख रहा है वो आके इदर से attack कर देगा ये bond खुल जाएगा तो क्या बन जाएगा? CH2CHOH ये Enol है, Unstable है फिर क्या बन जाएगा? Eldehyde फिर क्या बन गया? Eldehyde बन गया Keto-Enol-Totomerism यहाँ पे हो गया Enol था Unstable था Keto बन गया तो Keto-Enol-Totomerism ठीक है? Enol है, Unstable है Keto में convert हो जाएगा है ना? फिर oxidation reaction exact same, जादा oxygen दे दोगे तो carbon dioxide और water ठीक है? Acetylene का combustion किस में काम आता है? Welding में काम आता है क्योंकि localized level पे 3000 degree का temperature reach हो जाता है जब हम Acetylene का oxidation कराते हैं, तो आप इसको oxidize कराना चाहते हो direct oxygen देनी की जगे K-0-4, K2-C-R-2-O-7 permanganate, dichromate यह oxidizing agent होते हैं, बहुत तगड़े किसी को भी oxidize कर देते हैं आपके L-Kine को भी oxidize करके और carboxylic acid बना देंगे आप ozone olysis करा सकते हो तो यह बन जाएगा C double bond O, C double bond O, ठीक है? सब same reaction है, थोड़ा-थोड़ा अंतर आ रहा है, पहले bond को थोड़ा double bond O, double bond O लगाया, ठीक है? काम खतम, है ना? यह further breakdown नहीं होगा ठीक है? एक bond टूटेगा एक पे double bond O लगेगा एक bond टूटेगा, एक पे double bond O लगेगा यह बन जाएगा अब अगर मान लो, मैंने यहाँ पे zinc नहीं लिया तो यह क्या है? L-D-Hide convert किस में हो जाएगा? acid में किस में convert हो जाएगा? acid में convert हो जाएगा ठीक है? पर अगर मैं reductive O, लियाक्शन यहीं पे रुख जाएगा difference कहां पे आ रहा है? अब यह बहुत ध्यान से देखना यह वाला bond भी break हो रहा है oxidative O, लियाक्शन लिया जाता हूँ और अगर L-D-Hide वहाँ पे आके फस गया तो carbon carbon bond break हो जाएगा वो बना देगा H-COOH और C-S3-COOH तो यहाँ पे acid बन जाएगा यह फर्दर चला जाएगा किस में? CO2 प्लस जो भी वो बनेगा क्योंकि यह oxidative O, लियाक्शन लिसे से H-COOH फर्दर ब्रेकडाउन हो जाता है CO2 प्लस H2O में ठीक है? पक्का तो यह ध्यान रखना Reductive O, जोन लिसेस इसी ग्रुप पे रह जाएगा Oxidative O, जोन लिसेस अगर carbon की terminal side पे L-D-Hide आ गया इस पूरी chain की तो further break हो जाएगा हमारा compound एक acid, दूसरा acid और अगर दूसरा acid H-COOH है, तो CO2 और H2O बना लेगा ठीक है? अब इसका substitution reaction भी हो जाता है यह पूरा POC वाला part है इसका जो H है, वो acidic होता है हम main चीज़ क्या करें यहाँ पे? main point है कि alkyne का terminal H is acidic alkyne का terminal hydrogen is acidic मतलब, अगर यहाँ पे मैं NaOH लेकर आऊंगा तो वो OH इस H को H प्लस बना कर खा जाएगा और इस पे negative charge आ जाएगा ठीक है? पक्का है ना? तो यह इसका substitution reaction show कर देगा तो metallic derivative बन जाएगे most important reaction आज के पूरे lecture का यह तो 3-4 बार आ चुका है अभी तक है ना? अगर मैं alkyne लेता हूँ red hot iron tube को catalyst बना के इस पे reaction करवाता हूँ तो यह benzine में convert हो जाता है किसमें convert हो जाता है? benzine में convert हो जाता है किसमें convert हो जाता है? ठीक है? तो यह किसमें convert हो गया? benzine में convert हो गया अगर मैं ये लेता हूँ तो मैसी टाइलीन का फॉर्मेशन होगा क्योंकि ये वाला पार्ट तो बेंजीन में कनवर्ट हो गया और अल्टरनेट कार्बन पे CS3 CS3 आ गया इसको बोलते हैं मैसी टाइलीन 2018 जे एडवांस में एक क्वेश्चन आया था बार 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 ये क्वेश्चन रिपीट हो रहा है पक्का तो ये लेबोरेटरी टेस्ट है अगर आपके वास ये वाला इलकाइन है तो आप बेर्ज रिएजेंट यूज़ कर लो पिंक कलर डिसपियर हो जाएगा ब्रोमीन वाटर यूज़ कर लो रेड ब्राउन कलर डिसपियर हो जाएगा ओजोन यूज़ कर लो एसिड फॉर्म हो जाएगा तो तीन टेस्ट से हम एलकाइन का पता लगा सकते हैं कि ये एलकाइन है क्या टर्मिनल एलकाइन का अगर पता लगाना चाहते हो मतलब C, triple bond C, H है तो तीन तरीके हैं इसको याद करना है कोई मेकानिजम नहीं है इसमें बस ये होता है ये आपको याद करना है अगर मैं टर्मिनल एलकाइन पे क्यूप्रस क्लूराइड प्लस NH4 OH बदाता हूँ तो रेड प्रेसिपिटेट बन जाता है टॉलेंज रिएजिंट लेता हूँ तो वाइड प्रेसिपिटेट सिल्वर मिरर टेस्ट एने इन इथर लेता हूँ सोडियम इन इथर तो हाइडरोजन गैस रिलीज हो जाती है विच इस अ कलरलेस गैस तीन तरीके से हम पहचान सकते हैं कि टर्मिनल एलकाइन था कि नहीं था अगर मान लो यहाँ पे ह की जगे सी एस थरी लगा दूँ तो रेड प्रेसिपिटेट नहीं बनेगा तो हमें पता लग जाएगा टर्मिनल एलकाइन नहीं है तो अगर टर्मिनल एलकाइन है तो क्या होगा red precipitate आ जाएगा अगर आप tolens reagent लेते हो तो silver mirror आ जाएगा sodium in ether लेते हो तो colorless gas का formation हो जाएगा ठीक है अरे रुको यार अब हम आ गए aromatic hydrocarbon पे ठीक है इसका formation हम पहले ही देख चुके है alkyne से, alkyne से, alkyne से सिर्फ इसका एक reaction हमको देख रहा है and that is electrophilic substitution reaction जिसमें हम इसमें halogen जोड़ देते हैं या nitration करदा देते हैं या sulfonation या friedel craft reaction ठीक है तो आप बनाओगे कैसे hexane से CR2O3, L2O3 देख लिया benzene मन जाएगा alkyne से red hot iron tube benzene मन जाएगा aromatic hydrocarbon मन गया deoxygenation कराके अगर आपके पास phenol है zinc के साथ reaction करा दोगे तो वो oxygen खा जाएगा benzene बन जाएगा ये compound है zinc oxygen खा जाएगा benzene बन जाएगा ये तो अपना toluene बन गया क्योंकि यहाँ पे CS3B है ठीक है carboxylic acid से soda lime करा लो COH हड़ जाएगा क्या बच जाएगा आपके आज benzene toluene बन जाएगे grignard reagent अगर benzene के उपर minus charge है तो पानी के साथ reaction करवा लो पानी लेकर चला जाएगा benzene बना देगा पानी के साथ reaction करा लो या alcohol के साथ reaction करा लो acidic hydrogen है ये basic है acid base reaction खाके चला गया toluene बना लिया तो ये हो गई हमारी preparation की reaction कराते हो sunlight देते हो कोई भी medium आपने नहीं लिया है तो सारे double bond हटेंगे और 6 chlorine जुड़ जाएंगे इसको याद कर लेना इसमें क्या-क्या याद करना है reaction याद करना है और इसको बोला क्या जाता है benzene, hexachloride या triple six या gamma hexene या lindane ये चारो नाम आपको इस compound के याद होने चाहिए इसको याद करना है ये क्या होता है एक insecticide होता है तो हमने यहाँ पर क्या किया कोई medium नहीं लिया इसलिए free radical के थूँ reaction हो गया अगर हम दुबारा से hydrogen का reaction कराते है सारे double bond हट जाएंगे hydrogenation हो जाएगा ये बन गया catalytic hydrogenation जो हमने alkyne alkyne के लिए पढ़ा था सब सेम दुबारा नहीं पढ़ेंगे oxidation ozonalysis के थूँ क्या करोगे ये वाला bond तोड़ोगे double bond हो बनाऊगे ये वाला bond तोड़ोगे double bond हो लगाऊगे reductive ozonalysis कराया है इसलिए क्या बन जाएगा ये बन जाएगा oxidative ozonalysis कराओगे तो ये फर्दर acid में convert हो जाएंगे अभी तक जो पढ़ा था वो ही repeat हो रहा है exact same कुछ अंतर नहीं है अब नया आया है जो aromatic के लिए specific है aromatic के लिए अलग है ये characteristic reaction होता है hydrocarbon का हमने क्या लिया है electrophile nucleophile की जोड़ी का एक compound लिया है जैसे मानलो मैंने HX ले लिया या CL2 FeCl3 ले लिया तो CL plus CL minus बन जाएगा तो होता क्या है इसका mechanism देखते है सबसे पहले आपके पास एक electrophile generate होता है E plus वो E plus इसकी electron density जो pi bond density है जो गूमे जा रही है 6 electron इदर से उदर इदर से उदर resonance में उससे attract होता है bond break होता है फिर इस positive charge का resonance होता है तो क्या बनता है sigma complex क्या बन गया sigma complex बना तो electrophilic substitution reaction of arines मे intermediate क्या बनता है sigma complex ये पहला point फिर आपके वास nucleophile आया उसको क्या चाहिए वो hydrogen खालेगा यहां से तो यह negative charge आएगा negative positive मिलके double bond तो aromaticity retain हो गई regain हो गई और electrophile जुड़ गया halogenation कराऊंगा CL2, FeCl3 क्या generate होगा CL plus तो electrophile क्या बना CL plus इस पूरे reaction में आपको क्या आना चाहिए electrophile क्या बनेगा वो समझ में पहचान में आना चाहिए तो इसमें क्या electrophile बनेगा CL plus तो H हटाओ CL लगाओ बहुत simple है अगर मैं toluene ले लेता हूँ क्या ले लेता हूँ मैं toluene तो यह अपने hyperconjugation से ortho पे और para पे negative charge density बढ़ा देंगे तो reaction सिर्फ कहां कहां पे होगा ortho पे और para पे meta पे reaction नहीं होगा तो वो सारे group जो benzene को और electrons देते हैं वो इस benzene पे negative charge density बढ़ा रहे हैं जिससे electrophile और ज़्यादा attract होगा तो इनको बोला जाता है ortho para directing activating group क्यों क्योंकि ये electrophilic substitution के लिए electrophilic substitution के लिए ये ring को activate कर रहे हैं यहाँ पे OH लगा दूँगा ring activate हो जाएगी कोई भी plus M group लगा दूँगा यहाँ पे तो ring activate हो जाएगी तो ortho para directing है activating है ठीक है अगर CL to H new कराऊंगा CL dot तो यहाँ पे क्या बनेगा free radical वो free radical सबसे ज़्यादा stable है तो ring break नहीं होगी reaction यहीं पे रुख जाएगा CH to CL बन जाएगा free radical substitution reaction इसे क्या बोला जाता है free radical आया एक hydrogen को substitute किया CL लग गया free radical substitution reaction पर अगर मैं CL2 FECL3 के साथ reaction करवाता हूँ CL प्लस आएगा electrophilic substitution reaction किसने substitute किया electrophile ने किसने substitute किया free radical ने तो इसलिए FRSR इधर electrophile ने किया इसलिए ESR अब FEBR3 कौन आएगा BR प्लस तो क्या बन जाएगा यहाँ पे बताओ BR प्लस आएगा कि CH3 प्लस आएगा प्लस किसको देगे BR को कि CH3 को CH3 को देंगे कम electro negative है तो electrophile identify हमने क्या किया CH3 प्लस यहाँ पे कौन लगा हुआ है ortho para activating तो ortho पे लग जाएगा पेरा पे लग जाएगा तो ortho xylene पेरा xylene main काम क्या है electrophile को पहचानना main काम क्या है electrophile को पहचानना main काम क्या है electrophile को पहचानना हमको क्या पहचानना है electrophile चलो यहाँ पर फैचान लिया इसमें एलेक्ट्रोफाइल कौन बनेगा NO2 प्लस कौन एलेक्ट्रोफाइल बनेगा जब हम nitrogen कराते हैं nitrogen mixture लेते हैं concentrated NH3 और concentrated H2SO4 NO2 प्लस बनता है तो hydrogen को कौन सा एलेक्ट्रोफाइल substitute कर रहा है NO2 कर रहा है simple है वापस से activating group लगा दूँगा तो CS3 NO2 CS3 NO2 अगर मान लो मैं यहां पर ओएच लगा दूँँ तो एक ही प्रोड़क्ट मेजर बनेगा और्थो या पैरा बताओ कौन सब प्रोड़क्ट मेजर बनेगा अगर यहां पर मैं यही सेम मिक्स्टर यूज कर रहा हूं मतलब NO2 प्लस इलेक्ट्रोफाइल जनरेट कर रहा हूं तो और्थो और पैरा मैं इसे कौन सब प्रोड़क्ट मेजर बनेगा जवाब दो वैभव ने जवाब दे दिया बाकी बिलकुल mostly बच्चे सही जवाब दे रहे हैं कुछ गलत भी दे रहे हैं यहां पर और्थो प्रोड़क्ट मेजर बनेगा क्योंकि इंट्रा मॉलिकुलर एच बॉन्डिंग हो जाएगी जब यहां पर NO2 लगाएंगे तो NO2 और OH के बीच में तो यह slight variations है mostly mains में नहीं आते एडवांस में आते हैं है ना sulfonation करा सकते हैं reversible reaction होता है अगर मैं concentrated H2SO4 लेता हूँ तो electrophile मेरा क्या generate होता है HSO3 प्लस तो क्या जुड़ जाएगा SO3H यहां पर जुड़ जाएगा फिर मैं friedel craft reaction करवा सकता हूँ friedel craft reaction का मतलब क्या होता है यह होता है अगर मैंने ALCL3 लिया उसपे CS3 CL का reaction करवाया तो क्या बन जाएगा CS3 प्लस क्यूं क्यूंकि ALCL3 CL माइनस को खा जाएगा ठीक है CS2 यह nitrobenzine में इसको करवाया जाता है solvent medium कि इसको use करते है CS2 यह nitrobenzine क्यूंकि यह nonpolar होता है reaction में छिड़कानी नहीं करते मेरे को एक medium दे जते है reaction करवाने के लिए इसको क्या बोला जाता है fredel craft alkylation क्यूं alkyl group बेंजीन पे जोड़ दिया बेंजीन से toluene बना दिया ठीक है अगर यह लेता हूँ CL माइनस इस पे प्लस बनेगा कार्बोकेटायन बन रहा है तो rearrange भी होगा ऐसा नहीं कि इसको सीधा और चिपका के मैंने यहां पे लगा दिया नहीं जहां भी कार्बोकेटायन बनेगा rearrange होगा तो actual molecule actual electrophile जो है वो यह है यह attack करेगा और यह जुड़ेगा इसका नाम याद करना है यह क्या होता है क्या होता है क्या होता है क्यू मीन ठीक है बहुत बढ़िया फिर alkylation कराने की जगे asylation करा सकते हो कैसे कराओगे alcl3 यहां पे बनेगा प्लस यह attack करेगा coch3 यहां पे कोई rearrangement वगेरा नहीं होगा this is free of rearrangement क्योंकि यह rearrange नहीं हो सकता तो coch3 जुड़ जाएगा तो किस पे जादा electrophilic substitution reaction होगा यह बता दो ठीक है अगर यह 1 है if this is 1 this is 2 this is 3 this is 4 this is 5 तो rate बता दो फटापट से rate क्या होगी what will be the rate what will be the rate rate क्या होगी rate बता फटापट 5 4 2 1 3 4 5 2 3 1 5 4 2 1 3 बिलकुल rate होगी 5 4 2 1 3 दो तरह के ग्रूप होते हैं एक होते हैं activating जो ring में density बढ़ाएंगे negative charge की तो यह एक activating group है OH एक activating group है NO2 ring में density कम करेगा तो यह deactivating group है CS3 hyperconjugation के थुरू ring में activity बढ़ा रहा है negative charge बढ़ा रहा है यह भी activating group है और यह neutral है OH और NH2 में better resonance कौन करता है NH2 loan pair donation ability better है तो इसका order आजाएगा सबसे ज़्यादा 5 क्यूंकि सबसे ज़्यादा electron density यह बढ़ा रहा है फिर 4 यह दोनों मीजोमेडिक effect है फिर 2 यह hyperconjugation है फिर 1 नो effect और फिर 3 क्यूंकि यह माइनस M है तो 5 4 2 1 3 इस पर्टिकुलर group को जो और्थो और पैरा पे electron density कम कर रहा है इसको मेटा डायरेक्टिंग बोला जाता है क्या बुला जाता है मेटा डायरेक्टिंग अगर मैं इस पर्टिकुलर कमपाउंड पे CL प्लस का अटाक करवाता हूं तो CL यहां आके जुड़ेगा कहां के जुड़ेगा यहां के जुड़ेगा बिकॉस बाकी और्थो और पेरा पे तो electron density खतम हो गई बची कहां सबसे ज़्यादा मेटा पे तो मेटा सब्स्टिट्यूशन हो जाएगा ठीक है जैसे यह कंपाउंड है मैंने इसमें CL2, AL, CL3 मतलब CL प्लस का अटैक करवाया दो पॉसिबिलिटी बनती है पेरा प्रोड़क्ट या और्थो प्रोड़क्ट कौन सा मेजर होगा इन में से अगर यह A है और यह B है अगर if this is A and this is B कौन सा मेजर प्रोड़क्ट होगा बताओ इन दोनों में कौन सा प्रोड़क्ट मेजर होगा बताओ कौन सा अगर होगा बताओ इसका आंसर actually में steric crowding से जाएगा right answer is A para will be major ठीक है यह CL अगर यहां जुड़ेगा यह group बहुत बड़ा है बहुत भेंका repulsion लगेगा इसलिए यह हो जाएगा minor यह हो जाएगा major A question और A question और ठीक है और वो question क्या है वो question यह है कि यार इस वाली ring पे CL क्यों नहीं जुड़ा right वाली ring जो ring है उस पे chlorine क्यों नहीं जुड़ा यह बताओ right वाली जो ring है उस पे chlorine क्यों नहीं जुड़ा बताओ इधर भी तो क्लोरीन जुड़ सकता था और्थो पे या पैरा पे आरे क्या बात है आकाश बहुत बढ़िया ये वाला जो ग्रूप है ये माइनस एम इफेक्ट लगा रहा है ये पूरी रिंग डि-एक्टिवेट हो रही है एक्टिवेटेड रिंक कौनसी है ये तो जो भी लगेगा लगेगा तो इधर ही और मेजर कौनसा होगा पैरा वाला स्टेरिक रिपलिशन के कारण ठीक है ये कौनसा ग्रूप है माइनस एम तो ऑठो और पैरा तो गए रियाक्शन कहाँ पर होगा मेटा पर तो मेटा ये वाला reaction अब ये लगा रहा है प्लस H ये hyperconjugation के थुरू यहाँ पे यहाँ पे क्या बढ़ा रहा है बढ़ा रहा है electron density यल्लो पे CH3 किसक पे बढ़ा रहा है यल्लो पे और OH कहां कहां पे electron density बढ़ा रहा है blue पे तो CL कहां लगाऊ यल्लो पे लगाऊ की blue पे लगाऊ बताओ पटापट resonance is more effective than hyperconjugation तो electron density blue पे बहुत ज़्यादा होगी as compared to yellow पे तो CL blue पे आके लगेगा ठीक है तो यार हमने अभी तक ये सारी चीज़े सीखी है सारी चीज़े आपको एक साथ मैंने करके बता दी अगर मैं benzene पे CH2, CL2, AL, CL3 का reaction करवाता हूँ सबसे पहले इलेक्ट्रोफाइल क्या बनेगा CH2, CL+, तो pH, CH2, CL बन जाएगा दुबारा AL, CL3 ले लिया तो अब क्या बनेगा इलेक्ट्रोफाइल, pH, CH2+, तो pH, CH2, pH पे एक और pH पे आड़ हो जाएगा तो pH, CH2, pH बन जाएगा अगर मैं CH2, CL2 की जगे CH, CL3 लेता हूँ तो सबसे पहले तो जो बनेगा CH, CL2, प्लस बनेगा जुड़ जाएगा ठीक है फिर CH, यहाँ पे एक pH होगा pH, CH, प्लस, CL बनेगा फिर वो जुड़ जाएगा फिर pH2, CH, प्लस बनेगा वो जुड़ जाएगा तो फाइनली क्या बनेगा pH3, CH तो अगर multiple step में reaction हो रहा है तो electrophile कौन सा बनेगा उसको identify करते जाओ product बनाते जाओ ठीक है CCL4, ALCL3 मैंने लिया सेम कहानी last का एक CL नहीं हटेगा सारे CL रिप्लेस नहीं है 3 CL रिप्लेस हो जाएगे 1 CL बचेगा electrophile कौन बनेगा यह जाएगा, यहाँ पे plus आएगा, यह जुड़ जाएगा pH, CO, pH बना देगा क्यों? क्योंकि इधर भी chlorine है यह भी जाएगा फिर plus क्या बनेगा? इधर बनेगा तो इसको चलो तोड़ा सा डीटेल में बताज़ता हूँ ताकि आपको समझ में आजाए देखो, यहाँ पे pH है पहली बार में मैंने यह लिया तो electrophile क्या बना? C double bond O CL, इस पे plus तो product क्या बनेगा? pH, C double bond O CL फिर से pH पे reaction करवाऊंगा AL, CL3 लेके तो CL हटेगा plus 4 जाएगा यह किस पे reaction कर रहा है फर्दर? pH पे reaction कर रहा है तो यह electrophile है यह attack करेगा, क्या बनेगा? pH, C, pH double bond O तो यह हमारा हो गया है hydrocarbon खतम ठीक है? यह हमारा क्या हो गया है? hydrocarbon खतम हो चुका है ठीक है? एक last चीज बचिए oxidation, CO2, H2O मिल जाएगा, अगर आपने पूरा oxidize कर दिया तो catalytic oxidation इसको याद करना है दोनों reaction याद करने है समझाने का कुछ नहीं है, PDF से याद कर ले ना 300 degree पे कराओगे, phenol बनेगा 450 degree पे कराओगे, malike enhydride बनेगा अब, यह बहुत important है recently 3-4 साल में बहुत सवाल आ रहे हैं अगर मेरे पास बेंजीन पे ऐसी groups लगे में side change लगी हुई है बेंजीन से directly attached carbon के पास अब ध्यान से सुनना इसको बहुत focus करके बेंजीन से जो carbon directly attached है अगर उसके पास एक भी hydrogen है तो pH COOH बन जाएगा बाकी सारी आगे की chain further CO2 में oxidize हो जाएगी H plus K2Cr2O7 heat के साथ मतलब क्या बन जाएगा pH COOH यहाँ पे क्या बनेगा यह निकल जाएगा यहाँ से pH COOH यहाँ क्या बनेगा यह पूरा निकल जाएगा pH COOH यहाँ क्या बनेगा यह पूरा निकल जाएगा pH COOH पूरा निकल जाएगा pH COOH पर अगर मैं यह reaction करवाता हूँ तो इस case में इस case में sorry कोई भी reaction नहीं होगा oxidation कराने के लिए जो carbon directly attached है benzene ring के साथ उस पे एक hydrogen होना चाहिए है ठीक है cool शांदार आगे चले यह हो गया हमारा hydrocarbon समाप ठीक है तो अभी हो चुके हैं 1249 किते मिनिट का ब्रेक चाहिए बता दो पांच मिनिट चाहिए कि 10 मिनिट चाहिए फटावट बताओ इसके बाद अब हम जी ओसी आईजोमेरिजम आईउपी ऐसी पे जाएंगे जार आप लोगों ने बोला ता सर मेकैनिजम करा के बताओ तो मैंने मेकैनिजम करा के बता दिया दो घंटे एक्स्ट्रा पढ़ लेते हैं क्या परक पढ़ रहा है है ना पांच मिनिट का ब्रेक चाहिए दस मिनिट का ब्रेक चाहिए पटावट से बता दो 12.55 पे मिल रहे हो की एक बज़े मिल रहे हो दो दिन का ब्रेक चाहिए तू पढ़ाई छोड़ दे मैक्सिमम दस मिनिट का ही चाहिए भईया दस मिनिट का ब्रेक ठीक है तो एक बज़े वापिस मिल रहे हैं प्रेको नही आए हैं कि पर दिन दो नहीं प्रेको प्रेको झाल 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 बेटा यह compound होगा unsaturated क्यों होगा unsaturated क्योंकि यहाँ पर कार्बन और कार्बन के बीच में कौन सा बॉंड प्रेजेंट है पाई बॉंड प्रेजेंट है तो यह compound हो जाएगा unsaturated मैंने आपको बोला था कि हम लोग organic compounds को दो क्याटेग्री में divide करते हैं तो जो second number category है वो है close chain या फिर cyclic compounds इसके लिए हम लोग क्या-क्या बोल सकते हैं कि एक तो होते है homocyclic compounds और दूसरे होते हैं heterocyclic compounds homocyclic compounds का मतलब है वो कोई cyclic compound जहां की ring में सिर्फ और सिर्फ carbon atoms आ रहे हों अगर carbon के अलावा oxygen atom या फिर कोई nitrogen atom आ जाए तो वो compound होगा heterocyclic compound ठीक है तो बेटा यहां पर यह कोई example दिये हो है लाइक अगर अपन cyclohexane की बात करें तो cyclohexane saturated cyclic compound है benzene unsaturated homocyclic compound है यह compound alicyclic compound है और उसमें भी heterocyclic compound होगा यह aromatic compound है और यह alicyclic अभी बच्चों हम लोग कैसे देखते हैं कि कौन सा compound aromatic है या फिर कौन सा compound alicyclic है इसकी definition में आपको बाद में बताऊंगी अभी सिर्फ आपको इतना सा याद करना है कि यार जो compounds जो compounds aromatic नहीं है उन सारे compounds को हम लोग क्या बोल देते हैं alicyclic compounds कहते हैं यह सिर्फ cyclic compound के लिए applicable है ठीके बच्चों अब अगर अपन स्टार्ट करते हैं IUPAC system of nomenclature से यह तो introductory part था बच्चों अब अपन थोड़ा सा fast चलेंगे देखो IUPAC system of nomenclature का सबसे बड़ा benefit यह है कि किसी एक organic compound के लिए सिर्फ और सिर्फ एक ही molecular structure possible होती यानि कि कोई भी organic compound है तो उसका सिर्फ एक ही IUPAC name possible होगा यह सबसे ज्यादा unique बात है IUPAC system of nomenclature की ठीक है अगर अपन nomenclature की बात करें तो जब भी हम लोग किसी भी organic compound का नाम लिखते हैं कि सबसे पहले जिस तरीके से सबसे पहले हमारा नाम आता है उसके बाद सरनेम आता है वैसे कि वैसे ही organic compounds को लिखने का IUPAC compounds को लिखने का भी एक method है वह method क्या है सबसे पहले secondary prefix लिखना है then primary prefix then word root then primary suffix and then secondary suffix अब हम एक-एक को consider करते जाते हैं अगर बिटा word root की बात करी जाए तो word root हमें किसी भी organic compound में ये बताता है कि उस organic compound के parent chain में कितने carbon atom present है यानि कि हमें word root क्या बताता है कि किसी भी organic compound में कितने number of carbon atoms present है parent chain में ठीक है तो बिटा अगर एक carbon होता है तो हम लोग word root में लिखते है math 2 के लिए eth 3 के लिए prop 4 के लिए but 5 के लिए pen 6 के लिए hex 7 के लिए hept 8 के लिए oct इस तरीके से ठीक है अब अगर primary suffix की बात करी जाए तो primary suffix क्या बताता है ये बताता है कि कोई भी organic compound saturated है या फिर unsaturated like अगर कोई compound saturated है तो हम लोग उसके लिए in लिखते हैं unsaturated है तो in लिखते हैं और अगर triple bond वहाँ पर present है तो हम लोग वहाँ पर iron लिख देते हैं ठीक है इसी तरीके से अगर किसी organic compound में दो double bonds आ जाएंगे अगर हम लोग यहाँ पर किसी organic compound को consider करें और अगर वहाँ पर कोई दो double bond present हो तो हम लोग उसके लिखते हैं यानि कि यह जो a है वो extra में आ जाता है इसी तरीके से अगर दो triple bond present होंगे तब भी हमें यहाँ पर extra a को mention करना पड़ेगा ठीक है अब अगर primary prefix की बात करी जाए तो primary prefix सिर्फ और सिर्फ cyclic compound के लिए यूज किया जाता है यह चीज़ ध्यान रखना बच्चों कि जो primary prefix है वो सिर्फ और सिर्फ cyclic compounds के लिए यानि कि सिर्फ और सिर्फ ring वाले compounds के लिए ही यूज किया जाता है और जो primary prefix होता है उसके लिए हम लोग cyclo, bicyclo और spiral इस तरीके से यूज कर सकते हैं secondary suffix जो होता है वो होता है functional group suffix यानि कि secondary suffix हमें ये बताता है कि किसी भी organic compound में characteristic functional group कौन सा present है अगर secondary prefix की बात करी जाए तो जो भी parent carbon chain के अलावा जो भी groups होते हैं उसको हम लोग किस में लिख देते हैं secondary prefix में लिख देते हैं क्या बोल रही थी बच्चों में कि parent carbon chain के अलावा जो भी अपने groups होंगे उनको अपन किस में लिख देंगे secondary prefix में लिख देंगे जैसे कि alkyl, methyl, ethyl, hello compounds, alcoxy, methoxy, ethoxy, nitro, nitride, nitro तो ये सब क्या हैं बच्चों ये सारे के सारे primary, sorry secondary prefix हैं अब हम लोग saturated hydrocarbons की naming की बात करते हैं तो बच्चों किसी भी hydrocarbon की naming करते वक्त सबसे पहला काम क्या करना होता है longest carbon chain का selection करना होता है तो इस तरीके से हम लोग longest carbon chain का selection कर लेंगे फिर जब हम लोगोंने carbon chain को select कर लिया उसके बाद में हमें ऐसे carbon chain को select करना है जहां की maximum number of substituents present हो third number चीज आती है कि हमें वहाँ पर parent carbon chain की numbering करनी पड़ेगी तो हम लोग क्या कोशिश करते हैं कि जितने भी substituents हैं उन सभी substituents को क्या मिल जाना चाहिए lower number जैसे कि हमारे पास यहां पर दो possibilities थी कि या तो हम लोग इसको two number देते या फिर हम लोग इसको five number देते तो हम लोग इसको कौशा number देंगे two number देंगे क्योंकि यह lower number और highest priority वाला number हो जाएगा ठीक है अगर मान लोग कि एक से ज़्यादा substituents present है तो हमें क्या चीज लगानी होगी first point difference rule लगाना होगा that means कि मान लोग कभी हमारे पास one two three ऐसे करके कुछ आ रहा हो एक बार हमारे पास one one five करके कुछ आ रहा हो तो उस condition में हमें इनको one two one compare करना होता है यानि कि one और one same है two और one में से कौन lower है one lower है तो हम लोग इस वाली numbering को सही कर देंगे और ये वाली numbering गलत होगी तो हम लोग हमेशा numbering करते वक्त क्या लगाते हैं बच्चों first point difference rule लगाते हैं कोई-कोई बच्चे जब doubt पूछते हैं तो ऐसा बोलते हैं कि हम लोग इनको add कर दे क्या तो add नहीं करना होता first point difference यानि कि one to one compare करना होता है ठीक है इसके बाद अगर बात करी जाए कि यार कभी-कभी ऐसा भी तो हो सकता है कि जो organic compounds हो वहाँ पर जो substituents से वो same number पे आ रहे हो like अभी तुम इसको ज़्यादा consider मत करना ये मत बोलना कि ये वाली parent chain ले लो मान लो कि parent chain ये है assume कर लिया तो यहां से भी इसको two number मिल रहा है यहां से भी इसको two number मिल रहा है तो जब हमारे पास ऐसी situation आती है तो हम लोग क्या चीज़ फोलो करते हैं alphabetical order को फोलो करते हैं यानि कि ethile और methyl में से alphabetically कौन पहले आएगा इthile पहले आएगा that means कि हम लोग इसको lower number assign कर देंगे इस तरीके से हम लोग यहां पर करते हैं ठीक है अब मान लोग की एक ही सब्स्ट्राइट दो बार आ रहा है तो die 3 बार आ रहा है तो try 4 बार आ रहा है तो tetra 5 बार आ रहा है तो penta 6 बार आ रहा है तो hexa इस तरीके से हम लोग यहां पर die try tetra penta का use कर देते हैं पर हम लोग इनको कभी भी alphabetical order में consider नहीं करते हैं ठीक है अब देखो यहां पर यह कोई example है यह वाली अपने पास क्या हो गई parent carbon chain हो गई अब अपन ने क्या किया इसका numbering किया तो numbering करने पर क्या होगा यहां पर यहा अब अगर इसका देखें तो 1,2,3,4 इसका नाम क्या बन जाएगा 2,3 dimethyl butane as it is अगर यहां से देखें तो 1,2, sorry 1,2,3,4,5,6,7 यह longest carbon chain हुई तो हम लोग इसका नाम क्या लिख देंगे 4,4 dimethyl heptane ठीक है तो बच्चों अभी तक तो हम लोगों ने saturated hydrocarbons के लिए naming पढ़ अब हम radicals के लिए naming पढ़ रहें कि radicals का किस तरीके से यूज करना है और इसमें जो बहुत important चीज़े वो होते हैं complex radical इनमें बच्चों को problem आती है अब आप बोलोगी कि माम यह simple radical और complex radical में difference क्या है यह बता दो तो बताती हूँ यार क्या difference है simple radical क्या है बटा जहां पे लंब complex radical का मतलब क्या होता है कि यार किसी substitute पे अगर वापस से substitution हो जाए तो हम लोग उसको क्या कह देते हैं complex radical के देते हैं जैसे CH3 methyl radical simple radical है CH2 CH3 methyl radical simple radical है CH2 CH2 CH3 propyl radical है CH2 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 CH3 butyl radical एक simple radical है यानि कि यहाँ पर यह सीधे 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 carbon chain चले जा रही है पर अगर इस पर वापस से substitution हो जाएगा तो यह किसमें चेंज हो जाएगा complex radical में चेंज हो जाएगा यानि कि यहाँ पर इसका नाम क्या हो जाएगा बिटा क्लोरो मिथाईल as it is अगर यहाँ पर hydrogen की जगद C-L लगाएगा तो इसका नाम हो जाएगा 1 क्लोरो इथाईल as it is यहाँ पर C-L लगा दे तो यह 1,23 तो इसका नाम क्या हो जाएगा 2 क्लोरो प्रोपाईल नाम हो जाएगा तो इस तरीके से किसी भी सब्स्टिट्वेंट पर फार्दर सब्स्टिट्यूशन होने पर किसका फॉर्मेशन हो जाता है complex radical का ठीक है अब देखो इसी का एक example देख लेते हैं यहाँ पर यह कोई 2 complex radicals दिये हुए थे अब देखो यह तो अपनी parent carbon chain हो गई यहाँ पर इससे क्या जुड़ा हुआ है 1,2 यानि की 1,1 dimethyl, ethyl जुड़ा हुआ है इसकी बात करें तो 1,2 dimethyl, propyl जुड़ा हुआ है तो अब देखते हैं alphabetically कौन पहले आएगा तो बेटा alphabetically ethyl का E पहले आता है propyl से इस वज़े से हम लोग इस वाले subsequent को क्या assign करेंगे lower number assign करेंगे तो यहाँ पर इसका नाम क्या हो जाएगा 5,1,1 dimethyl, ethyl 6,1,2 dimethyl, propyl, decane यह बात हुई बेटा saturated hydrocarbons की अब बात कर रहे हैं unsaturated hydrocarbon की तो unsaturated hydrocarbon में हमें क्या करना होता है कि जैसे न तैसे multiple bond को that means कि double bond को हमें किसमें लेना होता है parent carbon chain में यानि कि सबसे पहली priority अपनी क्या होनी चीए कि double bond जैसे न तैसे किसमें आ जाए parent carbon chain में आ जाए दूसरा काम अपन को क्या करना है कि यार अपन ने double bound को तो parent carbon chain में ले लिया अब अब अपन को number of carbon atoms जितने ज्यादा number of carbon atoms हो सकते हैं उतने ज्यादा number of carbon atoms को अपन को किसमें include करना होगा parent carbon chain में जैसे कि यहाँ पर देखो one two three four five six included है अगर अपन नीचे जाते तो five होता है ना तो इस तरीके से अपन ने क्या किया कि इस straight chain को किस की तरह ले लिया parent carbon chain की तरह जिससे क्या हुआ maximum number of carbon atoms parent chain में include हो गए अब numbering करते वक्त हमें क्या ध्यान रखना है कि यार अगर multiple bond और substitute दोनों present हो तो preferably multiple bond को हमें lower number assign करना पड़ेगा ठीक है फिर जिस तरीके से हम लोगों ने saturated hydrocarbons के लिए lowest lock and true apply किया था वैसे के वैसे यहाँ पर भी हमें lowest lock and true को apply करना है यह बात हुई बैटा unsaturated hydrocarbons की ठीक है अब बात करते हैं naming of cyclic hydrocarbons की तो बच्चों difference कुछ भी नहीं है वही सारी चीज़े follow करनी है सिर्फ difference क्या आएगा कि हमें यहाँ पर primary prefix क्या लगाना पड़ेगा cyclo लगाना पड़ेगा एक बात और बता दू कि यार यह जो cyclo होता है ना primary prefix का इसको हम लोग alphabetical order में consider नहीं करते हैं पर कब consider करते हैं जबकि cyclo word as a substitute आ रहा हो तो हमें इसको alphabetical order में consider करना होता है other than that हमें इसको alphabetical order में consider नहीं करना होता ठीक है तो बिटा वापस से जो order है वो वह ही है कि सबसे पहले functional group को priority देनी यह देन multiple bond then number of carbon atoms then maximum number of substituents then nearest lock end और सबसे बाद में किसको priority देनी है alphabetization को ठीक है यह सारी चीज़े में आपको बता चुकी lowest lock end और alphabetization के बारे में तो बिटा अभी अपन को इनका numbering करना था यार cyclic ring पर कोई दो substituents जुड़े हुए थे अब हमें कोशिश क्या करनी थी कि यार जो substituent alphabetically पहले आता है क्योंकि किदर से भी numbering करो अपने पास position तो same आएंगी यानि कि position तो बिटा one और three ही आएगी अब अपन को यह देखना है कि यार अपन किस को अपन lower number दे तो जो alphabetically पहले आएगा उसको हम लोग lower number देंगे और जो बाद में आएगा उसको हम लोग कम priority यानि कि लोइस priority assign करेंगे तो इसका नाम क्या हो जाएगा वान फ्लोरो थ्री फ्लोरो साइक्लो हेग्सेन अब बात होती है कि यार ये कुछ special suffix होते है special suffix का मतलब क्या हुआ ये carb word वाले suffix होते है तो दिमाग में आता है कि यार ये carb word वाले suffix कभ यूज होंगे और कभ यूज नहीं होंगे तो बच्चों सिर्फ दो जगह ऐसा होता है कि ये carb वाले suffix यूज होते है वो दो जगह कौन-कौन से है पहली चीज तो जब भी कोई chain terminating functional group जब भी कोई chain terminating functional group डारेक्टली किसी ring के साथ attached हो या फिर benzene ring के साथ अगर attached हो तो हमें वहाँ पर carb suffix का यूज करना होता है दूसरी condition कब बनती है जबकि आपके पास कोई ऐसा organic compound दे दिया जाए जहांकि तीन या फिर तीन से ज़ादा तीन या फिर तीन से ज़ादा chain terminating functional group present हो तो उस condition में भी हमें carb word का यूज करना होता है ठीक है बच्चों तो बेटा अभी देखो जैसे carboxylic acid को अपन क्या लिख सकते है जैसे CWHOE के acid होता है इसको अपन क्या लिख सकते है alkane carboxylic acid लिख सकते है जैसे देखो ये कोई example है यहाँ पर आप लोग क्या देख रहे हो कि यार ये CWHOE है वो डारेक्टली इस रिंग के साथ जुड़ा हुआ है तो इसका नाम क्या बन जाएगा cyclopropane carboxylic acid पर यहाँ पर ये CWHOE इसके साथ डारेक्टली नहीं जुड़ा हुआ तो यहाँ पर ये वाली parent chain बन जाएगी क्योंकि यहाँ पर ये parent chain बन जाएगी और case 2 भी बच्चों मैंने आपको बता दिया था तो यहाँ पर देखो इस example में आप लोग क्या देखी हूँ कि CWHOE, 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 3-3 CWHOE है है ना? 3-3 CWHOE है और मैंने आपको क्या बोला था? कि या तो 3 या फिर 3 से जादा chain terminating functional group होंगे तो हमें वहाँ पर क्या लगाना पड़ेगा? कार्ब वर्ड का यूज करना पड़ेगा तो इसका नाम क्या हो जाएगा? प्रोपेन 1, 2, 3 Tricarboxylic Acid ठीक है? तो एक बार में आपको functional group की table बता देती हूँ Carboxylic Acid CWHOE के लिए OEC Acid suffix होता है सलफोनीक एसेड के लिए सलफोनीक एसेड ही होता है एनहाइडराइड के लिए OEC Anhydride लिखा जाता है एस्टर के लिए Alkyl O8 Alkyl Carboxylate लिखा जाता है Acid Helide के लिए Carbonil Helide या फिर Oil Helide लिखा जाता है Amide के लिए Amide या फिर Carboxymide लिख दिया जाता है साइनाइड के लिए कार्बोनाइट्राइल नाइट्राइल इस थरीके से लिख दिया जाता है आईसोसाइनाइड के लिए कार्बिल अमीन लिखा जाता है है ना एल्डी हाइड के लिए एल या फिर कार्बेल्डी हाइड का यूज होता है ketone के लिए own लिखा जाता है alcohol के लिए all thiol के लिए thiol suffix होता है और NH2 के लिए amine suffix होता है तो यहाँ पर वही rules को follow करते हुए आपको functional group के साथ naming करना होता है अब अच्छो aromatic compounds की बात करते हैं यह तो हम लोगों ने general compounds की बात करी अब यार aromatic compounds के साथ क्या होता है हम लोग उसकी naming कैसे करें तो यार aromatic compounds की naming करते वक्त एक चीज़ ध्यान रखनी है कि यार यह तो कोई aromatic compound है अगर इसके साथ में कोई भी side chain जूड़ी हुई है और side chain पर या तो कोई functional group है या फिर कोई multiple bond है या फिर कोई substitute है अगर इन तीनों चीज़ों में से कुछ भी present है तो उस condition में इस side chain को अपन को किस की तरह treat करना पड़ेगा parent carbon chain की तरह treat करना पड़ेगा और अगर यहां से कुछ भी attach नहीं है ना तो functional group ना ही multiple bond ना ही substitute कुछ भी attach नहीं है सिर्फ simple अगर ऐसी कोई chain है तो उस condition में हमें इस aromatic compound को किस की तरह treat करना पड़ेगा parent carbon chain की तरह यानि कि आपको बास समझ में आगी होगी कि अगर aromatic compound के साथ जुड़ी हुई side chain के साथ अगर कोई भी functional group, multiple bond या फिर substitute आकर जुड़ता है तो उस condition में वो chain बन जाएगी parent chain और benzene बन जाएगा substitute और अगर कुछ भी नहीं जुड़ा हुआ हो तो फिर benzene को हमें किस की तरह treat करना है, parent carbon chain की तरह हमें इसको treat करना है, चीक है तो यह इसका कुछ होता है, जैसे मालो कि यहाँ पर यह कोई दो एक्जामपल्स आपको दिये हुए तो आपने क्या देखा कि यार यह जो C double O H वो directly इस aromatic ring के साथ जुड़ा हुआ है, तो इसका नाम क्या हो जाएगा benzene carboxylic acid as it is बेटा यहाँ पर भी same condition हो रही है कि यार aromatic ring के साथ directly क्या चीज जुड़ा हुआ है functional group जुड़ा हुआ है तो इसका नाम क्या हो गया benzene carbaldy hide ठीक है बच्चों अच्छा एक बहुत ही funny riddle है बच्चों इसका answer करना फटा-फट riddle है what spends all the time on the floor but never gets dirty क्या होगा इसका answer जल्दी से answer करो बच्चों यह आपके लिए ही बनाए गएंगे puzzles बच्चों आपको इस session का pdf मिल जाएगा आप उसका tension बिलकुल भी मतले ना आपको इस session का pdf available हो जाएगा ठीक है तो इसका answer क्या है बटा your shadow हमारी shadow हमेशा होती है ना floor पे इस तरीके से ठीक है सभी के answer गलत है सभी लोग dust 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 ऐसे answer कर रहे हैं और बच्चों इस video को अपने इस video को लाइक करना न भूले अपने friends के साथ जादा से जादा शेयर करो और साथ ही साथ इस channel को subscribe करना भी ना भूले ठीक है चलो बच्चों वापस से आपको याद दिलाया जा रहा है बच्चों की आपके dream तक पहुँचने में हम आपके साथ हैं जहां तक आपका syllabus complete नहीं होगा वहां तक हमें भी chain नहीं आएगा तो बच्चों स्टार्ट करते हैं अब नया टॉपिक जनरल organic chemistry बहुत important टॉपिक है बहुत ज्यादा important टॉपिक है क्योंकि पूरे organic chemistry में ये यूज होता है अभी आपने पहले hydrocarbon पढ़ा है तो वहाँ पर सर लगा रहे थे ना plus m effect minus m effect resonance effect ये effect वो effect वो सारे effect आप इस वाले chapter में पढ़ने वाले हो ठीक है चलो देखो सबसे पहली चीज तो यार ये electron displacement effect क्या होता है तो किसी भी कोई भी electron के अपनी जगह से move करने की वज़े से अपनी place से displace होने की वज़े से जो effect arise होता है that is electron displacement effect अगर हम लोग यहाँ पर बात करें category की तो हम लोग इसको दो category में categorize कर सकते हैं कौन कौन से effect में एक तो होते हैं permanent polarization effect दूसरे होते हैं temporary polarization effect temporary polarization effect कब होगे जबकि हम लोगों को ये effect किसी reagent के presence में observe हो रहे हैं और जो effect हमें कोई reagent नहीं डाला कुछ भी नहीं डाला तब भी हमें जो effect observe हो रहे हैं वो है actual में और वो क्या हैं बेटा permanent polarization effect यानि कि कुछ भी मत डालो है ना कुछ भी नहीं डाला कोई reagent add नहीं किया फिर भी हमें जो effect दिख रहे हैं वो कौन से होंगे बेटा permanent polarization effect होंगे ठीक है अब अगर हम लोग इनके examples की बात करें तो temporary effect का मतलब क्या है किया reagent डाला और हमें effect observe हो गया वो कौन सा होगा temporary polarization effect होगा जैसे कि electromeric effect पर बिना किसी reagent को डाले जो effect हमें observe हो रहे हैं वो कौन कौन से हैं बेटा inductive effect resonance effect और hyperconjugation effect ठीक है एक बात और है बेटा वो क्या है कि यार जब hybridization sp होता है तो carbon की electronegativity हो जाती है 3.25 के अप्रोक्स जब sp2 hybridization होता है तो carbon की electronegativity हो जाती है 2.75 के अप्रोक्स और जब sp3 carbon होता है तो carbon की electronegativity होती है 2.5 के अप्रोक्स हम लोग इस data से क्या conclusion निकाल सकते हैं हम लोग इस data से ये conclusion निकाल सकते हैं कि यार sp hybridization में सबसे ज़्यादा electronegativity होगी then sp2 में और then sp3 में यानि कि हम लोग बेटा क्या बोल सकते हैं कि यार अगर percent as character increase होता है तो electronegativity भी increase होगी ये बात हम लोग यहां पे बोल सकते हैं ठीक है अब यार कोई भी chemical reaction होती है है ना कोई भी chemical reaction होती है तो bond तो break होता ही है अब तो bond break होता है कोई भी organic reaction हुई तो पहले तो bond break होगा फिर नए bond का formation होगा तो यार यह जो bond break होता है यह भी दो तरीके से ब्रेक हो सकता है वो कैसे कैसे एक तो होता है homolytic bond breaking और एक होता है है हेट्रोलाइटिक bond breaking ना हम से ही क्या पता चल रहा है कि है होमोलाइटिक बाउन ब्रेकिंग यानि की equal distribution of electrons की बात हो रहे है तो यह bond में कितने electron होते हैं दो electron होते हैं तो एक electron A पर जाता है और एक electron B पर जाता है that means कि जब भी homolytic bond fusion होगा तो किसका formation हो जाएगा free radicals का formation हो जाएगा जबकि अगर अगर अपन हेट्रोलाइटिक बाउन फिशन की बात करें जैसे कि A भी है है ना अब क्या हुआ कि यह जादा electron negativity वाला है तो इसको क्या हुआ कि लालच आ गया अब अगर इसको लालच आ गया तो यह क्या कोशिश कर रहा है कि यार मुझे ऐसा दिमाग लगाना है कि जैसे ना तैसे इस bond के दोनों electrons मेरी तरफ किच जाए तो यार अगर यह bond के दोनो इसकी तरफ खीचेंगे तो फिर क्या होगा कि इस एक पर आटम पर जाएगा positive चार्ज और बी आटम पर आजाएगा negative चार्ज अब आपन तो organic chemistry की बात कर रहे हैं Karbon की chemistry की बात करना है? That means की homolytic bond fission से किसका formation होता है PB, carbon free radical का formation होता है, जबकी heterolytic bond fission में carbocatience and carbokatience का formation होता है क्या बोल रही हूँ बेटा कि होमोलाइटिक बॉन्ड फीशन में कार्बन फ्री राडिकल का फॉर्मेशन होता है और हेट्रोलाइटिक बॉन्ड फीशन में कार्बकिटायन एंड कार्म एनायन का फॉर्मेशन होगा ठीक है अब इटा नेक्स अपन बात करने इंडक्टिव इफएक्ट की इंडक्टिव इफएक्ट के साथ क्या कहानी है इंडक्टिव इफएक्ट के साथ ये कहानी है मतलब इसकी डेफिनेशन क्या होती है इंडक्टिव इफएक्ट की डेफिनेशन ये होती है कि polarization of sigma bond that means कि inductive fact में सबसे पहला काम तो क्या होगा कि यार ये जो sigma bond है इसका polarization होगा और polarization बोले तो किसी पर positive charge और किसी पर negative charge आएगा ये अपन को पता है अब यार ये polarization होता क्या है क्यों होता है ये polarization तो ये polarization क्यों होता है जबकि दो different electron negativity के elements एक दूसरे से जुड़ते हैं यानि कि हम लोग inductive fact की definition क्या बोल सकते हैं कि due to difference in electron negativity of groups sigma polarization generates and this polarization is called as inductive effect यानि कि sigma bond के polarization की वजह से जो effect observe होता है वही effect क्या होगा बिटा inductive effect होगा ठीक है अच्छा ये कुछ बनाया हुआ है यहाँ पे इसको बड़े ध्यान से देख ले ना तुम क्या है यहाँ पे कार्बन है उसके साथ क्या जुड़ा हुआ है फ्लोरीन अब कार्बन कैसा है बिटा है sp3 कार्बन है that means की 2.5 electron negativity का कार्बन है फ्लोरीन की electron negativity कितनी है 4.0 है ना तो अब क्या करेगा फ्लोरीन को लालच आ गया क्या लालच आ गया कि यार इस बॉंड की of electrons को तो मैं अपनी तरफ खीचऊंगा तो इस ने लालच की वज़े से क्या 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 अपनी तरफ electrons को खीच लिए तो यह क्या हो गया नेगटिव अब आपको पता है कि यार लेने वाला negative होता है और देने वाला क्या होता है positive होता है ना тоб तो इस वज़े से fluorine पर आया delta negative charge और carbon पर आया delta positive charge अब क्योंकि इस पर positive charge आया तो इस carbon की electronegativity increase हो गई अब ये बाजुवाले से खीच रहा है इसके उपर delta to arise हुआ इसके उपर delta to arise हुआ इस वज़े से इसके उपर charge आया that means कि आप लोग क्या देख रहे हो कि electronegativity difference की वज़े से यहाँ पर bond का polarization हो रहा है और इसी bond के polarization को sigma bond के electrons के displacement को ही हम लोग क्या कह देते हैं बच्चों inductive effect तो अपन यहाँ पर क्या बहु सकते हैं कि जो delta x है it is greater than del x 1 it is greater than del x 2 and it is greater than del x 3 और जो magnitude of charge होगा तो जितना negative charge इस पर आएगा उतना ही total positive charge यहाँ पर generate होगा अब बेटा यहाँ पर एक चीज़ और बोली जाती है वो क्या बोला जाता है कि यार यह जो inductive effect है यह distance dependent effect है वो कैसे distance dependent effect है कि जैसे जैसे फ्लोरीन के साथ distance बढ़ती जा रही है वैसे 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 inductive effect कम होता जा रहा है तीक है और क्या बोला जाता है यह बोला जाता है कि तीन carbon atom और उसके बाद यह जो inductive effect है वो negligible हो जाता है, that means कि 0 के बराबर हो जाता है, यानि कि उसका कोई measurable effect नहीं रहता, ठीक है? अब inductive effect के लिए अपन को एक चीज और पता चल रही है, कि यार ये जो inductive effect है, वो कैसा है? ये permanent effect है, कैसा effect है? permanent effect है, क्योंकि ये बिना किसी reagent की presence के observe हो रहा है, अब अपन बेटा इसके types पढ़ रहे हैं, पहला type पढ़ रहे हैं, अपन minus eye effect, तो minus eye effect क्या होगा? कि यार कार्बन के साथ अगर जादा electronegative atom आके जुड़ गया, तो वो क्या effect, कौनसा effect शो करेगा? minus eye effect शो करेगा, अब जो minus eye series होती है, उसका जो order होता है, वो कुछ ये होता है, मैं तुम्हें बता दू कि ये जो order है, वो on the basis of electronegativity है, किसके basis पर लिखा गया है, बेटा, electronegativity के basis पर ये effect लिखा हुआ है, ठीक है? रेंचो बोल रहा है कि मैं ये minus eye और plus eye कैसे पता चलता है, ये बेटा electronegativity से पता चलता है, कि जिस ग्रूप की electronegativity कार्बन के comparison में जादा होती है, वो दिखाता है minus eye effect और जिस ग्रूप की electronegativity कार्बन के comparison में कम होती है, वो दिखाता है plus eye effect, वो क्या दिखाता है बेटा प्लस आई इफेक्ट दिखाता है तो अगर अपन प्लस आई इफेक्ट के लिए डेफिनेशन देखें तो अपन क्या बोल सकते हैं हम लोग ये कुछ बोल सकते हैं कि if the electron donating power of group is higher than that of hydrogen then these groups are known as प्लस आई group और अगर प्लस आई सीरीज की बात करी जाए तो सबसे पहले कौन से ग्रुप आ रहे हैं बेटा negatively चार्ज ग्रुप सा रहे हैं क्यों क्योंकि इन पर electron density जादा होती है और अगर इन पर electron density जादा है तो ये क्या चाहेंगे ये जल्दी से जल्दी अपना electron देना चाहेंगे ठीक है अनुष्का पूछ रहे है कि ये learn करना होता है ना बिल्कुल बेटा minus i plus i का order और minus m और plus m का order आपको जरूर पता होना चाहे है क्योंकि जब आप goc का ही जो second part है acidic strength और basic strength वहाँ पर जब आप इसको पढ़ते हो तो आपको इसको apply करना होता है इस order को तो ये जो order है वो आपको पता होना चाहे है आपको याद होना चाहे है ठीक है अब ये जो सारे सारे जो point है वो मैं आपको पहले बता चुकी हूँ अब अपन यहाँ पर देखते हैं कि यार ये inductive effect की applications क्या क्या है तो यार इसकी application पढ़ाने से पहले मैं आपको एक general चीज बता दो वो क्या है कि जो charge होता है ना बेटा it is inversely proportional to stability यानि कि अगर किसी species पर charge ज़्यादा है तो उसकी stability क्या होगी कम होगी ठीक है यानि कि मान लो कि अगर कोई carbocytion है तो वो क्या चाहेगा कि उसका positive charge क्या हो जाए कम हो जाए और positive charge का मतलब क्या होता है कि वो species कैसी है electronically deficient species है यानि कि ये carbocytion कब stable होगा जबकि इसको कोई electron देने वाला मिल जाए और electron देने वाले का क्या मतलब है जो कि plus i effect शो करता हो है ना तो अपन यहाँ पर क्या बोल सकते है कि यार जितना जादा plus i effect होगा उतना ही जादा carbocytion की stability होगी अगर minus i effect जादा होगा तो stability कम होगी carb anion की बात करें तो अगर plus i effect जादा है तो carb anion की stability कम है जबकि अगर carb anion की लिए बोला जाए अगर minus i effect जादा है तो carb anion की stability भी जादा होगी ठीक है बिटा तो अभी अगर अगर अपन इस वाले question को solve करें तो बिटा आप लोगों को बहुत ही ध्यान सी इसको solve करना है क्यों करना है क्योंकि Smith एक और नया rule में introduce करने वाली हूँ जो की inductive effect के लिए apply होता है and that is dnp rule पहले अपन इस question को solve कर लेते हैं फिर में आपको बताऊंगी कि क्या होगा ठीक है यहाँ पर no2 अपना क्या show कर रहा है minus i यहाँ पर यह दो-दो fluorine भी अपना minus i वापस से minus i यह भी minus i अब यार सबसे पहली चीज़ अपन को क्या देखनी है यहाँ पर distance जिसकी distance कम होग that means कि देखो कि यहाँ पर distance किसकी सबसे कम है इस वाले की यानि कि यह सबसे पहले आएगा भी ठीक है अब अगर b, c और d में comparison किया जाए तो यह तीनों ही minus i लगा रहे हैं पर आप लोग क्या देख रहे हो कि यहाँ पर यह दो-दो fluorine atoms हैं तो क्योंकि यहाँ पर दो-दो fluorine atoms हैं तो इनका minus i comparatively क्या होगा जादा होगा यानि किसके बाद अपने किसको लग दिया b को लिख दिया अब अपन को c और d में comparison करना था तो यार मुझे यह बताओ कि minus i series में no2 और cn कौन पहले आदा है no2 पहले आदा है इस वज़े से हमने फिर किसको रखा no2 को फिर किसको को रखा हमने cn वाले को यानि कि हमने यहाँ पर कौन सा rule apply किया है dnp rule apply किया है यानि कि सबसे पहले हमें कौन सा factor लगाना पड़ेगा distance वाला then हमें लगाना होगा group वाला और फिर लगाना होगा power वाला ठीक है अब अगर acidic strength वैसे तो मैं आपको detail में बढ़ाने वाली हूँ पर यह भी inductive effect पर depend करती है जितना ज्यादा minus i होगा उतना ही ज्यादा acidic strength होगा अगर plus i increase होता है तो acidic strength decrease होती है basic strength के लिए इसका just ultra होता है अगर plus i effect बढ़ता है तो basic strength भी बढ़ती है और अगर minus i effect बढ़ता है तो basic strength क्या हो जाती ही बटा कम हो जाती है अब हम लोग next electronic effect देख रहे है और वो next electronic effect क्या है बटा next electronic effect है resonance effect अब यार यह जो benzene है ना इसके लिए तीन तीनी structure दी गई और पूछा बताओ इन तीनों में से कौन सी सही है तो यार अब ना अपने तो नहीं बैठेंगे experimentally क्या चीज observe किया गया मतलब पहले तो क्या assumptions दिये गए कि यार बेंजीन की structure में single bond भी present है और double bond भी present है that means कि double bond के लिए bond length कितना आना चीए था 1.34 angstrom आना चीए था और single bond के लिए bond length कितना आना चीए था 1.54 angstrom आना चीए था पर जब real में जब bond length को measure किया गया तो वो ना तो single bond की bond length आई और ना ही double bond की bond length आई तो वहां से क्या conclusion निकला कि यार ये जो बेंजीन है वहां पर ना तो purely single bond present है और ना ही purely double bond present है वहां पर actual में partial double bond present है क्योंकि हमें जो bond length observe हुई वो bond length कितनी observe हुई बेटा 1.39 एंगस्ट्राम और ये किसको रिप्रेसेंट करती है ये रिप्रेसेंट करती है पार्शल डबल बॉंड को तो यहां से साइंटिस्ट किस conclusion पे पहुंचे कि यार ये जो बेंजीन है ना इसमें ये जो पाई electrons है ये जो पाई बॉंड है वो एक ही जगह पर localized नहीं है वो पूरी रिंग में क्या कर रहे हैं घूम रहे हैं फिर रहे हैं है ना इस वजह से हमें जो bond length observe हो रही है वो पार्शियल डबल बॉंड की bond length observe हो रही है तो यहीं से phenomenon आया बच्चो resonance का और resonance के लिए क्या बोला गय resonance को ही क्या कह दिया जाता है resonance कह दिया जाता है ठीक है अब अगर हम लोग resonance की definition देखें तो वहां पर भी यहीं चीज़ बोला हुआ है कि जब हम किसी molecule की structure को किसी एक Lewis structure से रिप्रेसेंट नहीं कर सकते हमें एक से ज़्यादा structures बनाने पड़ते हैं तो हम लोग ऐसे structures को कहते ह है resonating structure और इस फिनोमेना को कहते है resonance अब अगर resonance के characteristics की बात करी जाए बच्चों तो resonating structure रियल structure नहीं है वो कैसे structures है बच्चों hypothetical structures है ठीक है और जो resonance hybrid होता है वो उन सभी जो resonating structures है उनके contribution से क्या बनता है resonance hybrid बनता है और एक चीज़ अपन क्या बोल सकते हैं ये भी बोल सकते हैं कि यार जो जितनी ज़्यादा stable resonating structure होगी उसका resonance hybrid में उतना ही ज़्यादा contribution होगा ये भी अपन बोल सकते हैं ठीक है तो इसके important points क्या क्या है वापस से वापस से वही चीज़ रिपीट हो रही है क्या रिपीट हो रहा है वापस से कि resonance hypothetical है resonance hybrid क्या होता है कि resonating structure के contribution से बनता है according to their stability ये distance independent effect है जबकि जो inductive effect था वो कैसा था बेटा distance dependent effect था है ना resonance क्या है intramolecular phenomena यानि कि within the molecule होता है दूसरे molecule के साथ इसका कोई connection नहीं है ठीक है अब resonance की वजए से किस कंडिशन में किस किस कंडिशन में हमें देखने को मिलता है तो यह कप कब देखने को मिलता है जबकि system कैसा हो planar हो और system conjugation में प्रजेंट हो कॉंजगेशन का मतलब क्या होता है कि parallel पी और बाइटल system वहां पर present होना चाहिए क्या चीज़ प्रजेंट होना चाहिए पीर लंब और बाइटल system वहां पर present होना की ठीक है अब यार एक चीज और है वो क्या है कि क्या हम लोग इन सभी सिस्टम्स को एक साथ समप कर सकते हैं क्या बिल्कुल कर सकते हैं वो कैसे बच्चों यह बहुत important चीज से ध्यान से देख लेना कि जब भी positive charge, negative charge, free radical, pie bond या फिर long pair pie bond के alternate position पर आते हैं जब भी positive, negative, radical, pie bond और long pair pie bond के alternate position पर आते हैं तब उस सिस्टम में resonance possible होता है other than that वहाँ पर resonance possible नहीं होता यानि कि यह सबसे ज़्यादा essential condition है resonance के लिए कि अगर कहीं पर ऐसा कुछ present होगा तब ही resonance present होगा other than that resonance present नहीं होगा बच्चा पूछ रहा है विशाल की मैं contribution का क्या मतलब होता है contribution का मतलब यह होता है कि जैसे benzene है benzene की जो resonating structures है वो equivalent resonating structures है तो equivalent resonating structures का मतलब होता है कि दोनों का contribution 50-50% है तो जो resonance hybrid बनेगा वो दोनों के 50-50% contribution से बनेगा पर अगर कोई ऐसा कोई compound है जहां की कोई structure ज़्यादा stable है और कोई structure कम stable है तो जो structure ज़्यादा stable होती है उसका resonance hybrid में contribution ज़्यादा होता है in comparison to वो वाली structure जो की कम stable है ठीक है अब बिटा यहाँ पर अगर pi pi conjugation की बात करें तो आप लोग क्या देख रहे हो मैंने अभी condition बताई कि इसके alternate position पर अगर pi bond present होगा तो यहाँ पर यहाँ पर जो है हमें resonance देखने को मिलेगा other than that हमें यहाँ पर resonance देखने को नहीं मिलेगा तो इसके examples देख लेते हैं जैसे यह कोई दो structures बनाई हुई है तो यहाँ पर आप लोग क्या देख रहे हो pi sigma pi alternate position पर आ रहा है तो यहाँ पर resonance possible है as it is यहाँ पर देखो pi sigma pi यहाँ पर भी alternate position पर आ रहा है यानि कि यहाँ पर भी resonance possible है फिर मैंने next condition बताई थी long pair pi bond वाली तो यहाँ पर भी यह इस तरीके से resonance हो जाएगा कि यह long pair pi bond बना लेंगे pi bond negative charge बना लेगा negative charge pi bond pi bond negative charge तो इस तरीके से हमारे पास यहाँ पर resonance observe हो जाएगा अब pi vacant orbital यानि कि positive charge की बात हो रही है तो यह pi electron ऐसे जा रहा है हमें यहाँ पर resonance observe हो रहा है as it is अगर radical की बात करें तो radical की case में बेटा आपको हमेशा one one electron को move कराना होता है एक एक electron को हमें यहाँ पर move कराना होता है ठीके लॉन पेर positive charge की बात करी जाए तो carbon के पास क्या चीज़ प्रसेंट है बिटा वैकेंट pi orbital प्रसेंट है तो क्या होगा यह लॉन पेर कहां जाएगा carbon के वैकेंट pi में जाएगा और हमें यहाँ पर resonance observe होगा ठीके एक चीज़ और बता दू बेटा यहाँ पर तो यह positive charge था अगर मानलो negative charge आ जाए तो आपके दिमाग में आ रहोगा मैं हम अगर negative charge आ जाए तो फिर हम लोग क्या करते तो भी resonance होता है जैसे अगर अपने example ने CCL3- का तो यहाँ पर क्या होता है carbon यह जो chlorine atom है इसके पास क्या चीज़ present है vacant d orbital present है इसके पास vacant d orbital present है तो इस carbon का जो negative charge है वो chlorine के vacant d में जाता है और हमें यहाँ पर resonance observe होता है ठीक है बटा अब बटा इसी से related एक example दिया हुआ है एक मिनिट हाँ तो बटा यहाँ पर जो next topic आ रहा है that is stability of resonating structure कि हम लोग किस तरीके से resonating structure को represent कर सकते है ठीक है तो बटा stability के लिए मैं आपको सिर्फ 5 point बताऊंगी पर यह जो 5 point से वो हमेशा आपको sequence wise ही apply करना है सबसे पहला point क्या है सबसे पहला point यह है कि जो uncharge structure होती that means कि जो neutral resonating structure होती है वो ज़्यादा stable होती किसी charge resonating structure के comparison में ठीक है यहाँ पर यही चीज बोला हुआ है है ना कि जो neutral structure है वो ज़्यादा stable होती है polar resonating structure के comparison में तो यहाँ पर first और second में अगर compare करें तो first की stability ज़्यादा हो जाएगी second से ठीक है second number point क्या है कि वो resonating structure ज़्यादा stable होती है जिसमें ज़्यादा number of pi bonds that means कि हर एक atom का octate completed होता है वो resonating structure जिससे हम लोग क्या बोल सकते हैं कि वो resonating ज़्यादा वो resonating structure ज़्यादा stable होता है जहां कि हर atom का octate completed हो तो यहाँ पर हमें ये दो structures दे रखी हैं यहाँ पर आप लोग क्या देख रहे हो कि यार एक भी pi bond नहीं है यहाँ पर एक pi bond है तो यहाँ पर क्यूंकि pi bond ज़्यादा है तो इसकी stability ज़्यादा है और इसकी stability काम है थार्ड नंबर अगर structure की बात करी जाए तो क्या बोला जाता है थार्ड नंबर पॉइंट में कि यार जब भी negative charge ज़्यादा electronegative atom पर होगा वो ज़्यादा stable होगा जबकि positive charge जितने ज़्यादा electronegative atom पर होगा उतना ही ज़्यादा stable होगा तो आपको यहाँ पर क्या दिया होई कि यार एक बार carbon पर negative charge है और एक बार oxygen पर negative charge है तो कौन ज़्यादा electronegative है oxygen ज़्यादा electronegative है तो अगर वो ज़्यादा electronegative है that means कि ये वाली structure ज़्यादा stable होगी इस वाले structure से fourth number क्या बोला जाता है कि यार कभी भी जो same charges हैं कभी भी जो same charges हैं अगर वो एक दूसरे के आजू बाजू आ जाएंगे यानि कि उनमें क्या होने लग जाएगा repulsion आपको पता है कि same charges के बीच में क्या होता है repulsion होता है ठीक है तो अगर उनमें रिपल्शन होने लग जाएगा तो इस वज़े से क्या होगा कि उनकी stability क्या हो जाएगी कम हो जाएगी जबकि यहाँ पर positive positive charge दूर दूर है तो यहाँ पर इनकी stability क्या होगी जादा होगी फिफ्ट नमर रूल क्या कहता है कि यहाँ जितने जादा aromatic structures होगे उतनी ही जादा क्या होगी stability होगी तो आप लोग क्या देख रही हूँ कि यहाँ फर्स्ट वाला जो structure है वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक benzenoid ring है जबकि जो second वाला structure है वहाँ पर दो-दो benzenoid ring है that means कि यह वाला structure है वह जादा stable होगा इस वाले structure से तो बच्चों आपको यह पांचो rule समझ में आ गए होंगे मैंने क्या बोला था जब start क्या था कि हमेशा इन five rule को sequence wise ही apply करना है यानि कि सबसे पहले non-polar वाला charge वाला उसके बाद octate वाला rule उसके बाद में repulsion वाला rule और सबसे last में benzenoid structure वाला rule आपको apply करना है यह five rules आपको बहुत अच्छे से याद करने है तो बच्चों अभी देखते हैं यह वाला जो question है आप लोग solve करोगे इसको बताओगे कि यार इसमें क्या आना चाहिए order आपको यहाँ पर in resonating structures का stability का decreasing order लिखना है क्या लिखना है decreasing order of stability आपको यहाँ पर mention करना है ठीक है लिखो यह order बिटा प्लीज जल्दी करो सभी बच्चों का जल्दी जल्दी answer आना चाहिए सभी बच्चे जल्दी से answer करेंगे बिटा मेरे पास answers आ रहे हैं पर वो सही नहीं है कुछ answer सहीं है कुछ गलत है सबका line से same answer आना चाहिए बच्चा करेंगे बच्चा आना चाह और प्लदी से तक THIS आना है प्लदी का यह फ्ल वो सहीं है क् करेंगे थी जल्दी सेतमिक है मतर प्लदी का झाहिए conquist다 चलो discuss कर लेते हैं सबसे पहली चीज क्या देखनी थी number of pie bonds नहीं नहीं सबसे पहले क्या देखना था कि या structure neutral है या फिर charge है तो आप लोग क्या देखिए हो कि या फर्स्ट वाली structure क्या है neutral है यानि कि सबसे जादा stable होगी फिर second, third और four में अगर आप देखोगी तो किस से देखोगे number of pie bonds से तो second number में एक pie bond present है यानि कि first के बाद क्या आएगा second आएगा फिर अगर अगर अपन third और four के लिए comparison करें तो यहाँ पर अपन कौन सा factor apply करेंगे electronegativity factor electronegativity के लिए आप लोग क्या देख रहे हो कि यहाँ पर more electronegative atom oxygen पर negative charge है that means कि यह ज़्यादा stable होगा तो one, two, three और four यह हमारे पास final order आएगा तो one, two, three, four बच्चों इसका correct answer था बहुत बच्चों ने गलत किया इसको चलो next देखते हैं equivalent resonating structure का concept equivalent resonating structure मैंने आपको अभी अभी बताया था equivalent resonating structure का मतलब क्या है एक जैसी resonating structure यानि की जिनका resonance hybrid में contribution कितना होता है 50-50% होता है ठीक है तो यहाँ पर अपन लोग क्या बोल सकते हैं कि यार इसका जितना contribution होगा ठीक उतना ही contribution इसका भी होगा that means कि x equal to क्या हो जाएगा y हो जाएगा ठीक है second number अगर अपन देखें तो बेंजीन की दोनों structures क्या है equivalent resonating structures हैं अगर third number की बात करी जाएं मैं होने में तो क्या होता है organic acid है वैसे अपन लोग जीनर ली क्या बोलते ही कि यार हम जो inorganic acids होते हैं वह ज्लादा acidic होते हैं in comparison to organic acids that means कि यह तो organic acid है इसकी acidic strength क्या होना चीनता हूこれ SCovanoster क्या होना चाहिए present पर यह organic Viadas होते हुए भी इसका जो acidic strength होता है वो inorganic acids के comparable होता है क्यों comparable होता है क्योंकि यह जो squaric acid है वो four equivalent resonating structure से stabilize होता है इस वजह से जो squaric acid है वो बहुत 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 जादा acidic होता है बच्चों अब ये जेई में 2021 25 जुलाई shift 1 का question है previous year question है attempt करो और मुझे बताओ कि इन में से सही answer क्या होना चीए बताओ बेटा विकास आपका सही था मुझे पता है हुआ है मैंने पहले ही mention कर दिया था कि decreasing order of stability बताना है मैंने पहले ही ये बता दिया था बोल दिया था आप बच्चों को अ मैंने प्सक्षारी आप बता दिया था राय था को लाइड बताना है झाल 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 तो बच्चों यहाँ पर जो correct answer आएगा वो आएगा first number option ऐसा क्यों है क्योंकि यहाँ पर क्या है कि जो like charges है वो एक दूसरे के पास पास है तो इसकी stability क्या होगी कम होगी next question attempt करो यह जेई में 2021 जुलाई shift 1 का question है करो इसे यहाँ पर वेटा आपको क्या चीज़ पूछा हुआ है यह पूछावाई कि resonance stabilized कार्बोकिताइन्स कौन कौन से है तो आप लोग क्या देख रहे हूँ कि यह resonance stabilized है यह pipe on यहाँ चला जाएगा यह भी resonance stabilized है पर यहाँ पर 2 sigma आ गए तो यह resonance stabilized नहीं है as it is अगर अपन d वाले option की बात करें तो यह भी resonance stabilized नहीं है तो यहाँ पर जो correct option आएगा वो आएगा a and b यानि की कौन सा option सही होगा third number option बिलकुल सही होगा next question करोगे बच्चों which of the following compounds does not exhibit resonance इसमें बताओ कौन सा answer सही है यह वाले question का answer बताएंगे सभी बच्चे अब यहाँ में क्या बोला हुआ है कि बताओ यार इन में से कौन सा resonance शोनी करता तो आप लोग क्या देख रही हूँ कि यहाँ पर lawn pair है lawn pair pi bond बना लेगा pi bond negative charge resonance possible है as it is benzene molecule में यह खुद खुद के pi bond ही resonance कर रहे है यहाँ पर अगर देखो तो यह c double bond onh2 है तो यह lawn pair यहाँ जाएगा pi bond उपर जाएगा that means कि यहाँ पर भी resonance possible है जबकि अगर आप fourth number option देखो तो यहाँ पर double bond उसके बाद में single bond फिर से single bond फिर lawn pair आ रहा है that means कि यहाँ पर यह alternate position पर present नहीं है तो यहाँ पर resonance possible नहीं होगा यानि कि कौन सा option correct हो जाएगा बच्चों fourth number option बिलकुल correct होगा ठीक है next question में बच्चों आपको stability of given carbo ketones पता करना था बताओ यार यहाँ पर stability का क्या order आना चाहिए बताओ बच्चों बताओ बिलकुल right युदा बच्चों कि कि युदा युदास बच्चों कि अधल दूएगा आना चाहिए पीताओ युदादित बताओ युदाँ नहीं है युदादित बच्चों का जल्दी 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 आंसर आ रहा है तो बिटा यहां पर देखो सबसे पहले चीज तो यार यह क्या है यहां पर क्या है एलेक्ट्रो नेगेटिविटी जादा है यहां पर यहां पर हाईब्रिडाइजेशन क्या रहा है बटा स्पी और यह हमें कहां पर अब्जर्व हो रहा है फर्स्ट नंबर ऑप्शन में यानि किसका फर्स्ट नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही है और ज्यादा तर स्टूडेंट्स का यहां पर सही आंसर आया है नेक्स्ट बच्चो हम लोग टॉपिक देखते हैं मीजोमेरिक इफेक्ट जिसको की हम लोग रेजनेंस इफेक्ट भी कह देते हैं बच्चो मीजोमेरिक इफेक्ट और रेजनेंस इफेक्ट में कुछ ज्यादा डिफरेंस नहीं है अगर मैं यहां पर बोलू तो मीजोमेरिक इफेक्ट का मतलब यह होता है बटा कि जैसे कोई कॉई कॉन्जुगेटिट सिस्टम है उसके साथ जुड़ा हुआ ग्रुप है तो वो ग्रुप क्या करेगा अपने इलेक्ट्रोन डेंसिटी को कॉन्जुगेट सिस्टम में देगा और अगर वो अपनी इलेक्ट्रोन डेंसिटी को देगा तो वो क्या करेगा कॉन्जुगेटिट सिस्टम पर इलेक्ट्रोन डेंसिटी को इंक्रीज करते हैं वो प्लस ए groups कहलाते हैं minus m groups वो कैसे कहलाएंगे बच्चो माइनस m groups कहलाएंगे यानि कि एक बार हम लोग इसकी definition read-out कर लेती कि definition कब क्या है दा ऑट्र एक्टेम्स और ग्रूप विच्ट डॉनेट और विड्रो इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोंस ron Conjugated System via Resonance, Show Resonance और Mesomeric Effect मैं आपको Plus M Effect के बारे में बता चुकी हूँ Plus M Effect वाले Groups क्या करेंगे Conjugated System पर Electron Density को बढ़ा देंगे और ये Plus M Groups क्या होते हैं जहांकि जो Atom है उस पर कौन सा Charge हो Negative Charge हो या फिर Lawn Pair हो अगर किसी Group के First Atom पर या तो Lawn Pair या फिर Negative Charge प्रेसेंट हो तो वो क्या दिखाते हैं Minus M Effect की बात करी जाएता है Minus M Effect कौन दिखाएंगे जो की क्या होंगे Conjugated System के साथ जुड़े हुए Groups जहांकि Y की Electronegativity X की Electronegativity से जादा हो उस Condition में हमें क्या Observe होता है Minus M Effect Observe होता है या फिर जो Compound हो या फिर जो Group हो उसके पास Vacant P या फिर Vacant D Orbital प्रेसेंट हो ये वाली जो चीज है वो जहां पर भी Fulfill होगी वहां पर हमें Minus M Effect Observe हो जाएगा यानि की ये Minus M वाले Groups क्या करते हैं बच्चों किसी Conjugated System से Electron Density को अपनी तरफ Attract कर लेते हैं ठीक है और अगर Minus M Effect वाले Group की बात करी जाए तो ये सारे Groups क्या दिखाते हैं बटा Minus M Effect दिखाते हैं अच्छा अब ये J-Main 2021 25th July Shift 2 का Question है सभी बच्चे इसको Attempt करेंगे सभी बच्चे इसका आंसर बताओ किसका आंसर क्या होना चाहिए क्या है झाल झाल दुर्गेश को डिनर करना है तो बेटा डिनर तो शाम को करते हैं अभी तो कुछ करना ही नहीं है आपको है ना अभी तो पढ़े जाओ आराम से चलो इलेक्ट्रों डेंसिटी की बात हो रही है तो यहाँ पर तो कोई प्लसम ग्रूप नहीं है यहाँ पर यह एक प्लसम है यह यहां पर यह दो दो प्लस-एम ग्रूप है यहां पर भी यह दो दो प्लस-एम अब क्या है यार कीजिए जो ग्रोमीन होता है इसका प्लस-एम जादा होता है in comparison to क्लोरीन that means कि यहाँ पर हमारे पास जो option आएगा वो कौन सा आएगा first number option हमारे पास आजाएगा यानि कि D पर electron density सबसे जादा फिर C पर फिर B पर और फिर A पर ठीक है next topic start कर रहे हैं बिटा इसका next topic है hyperconjugation hyperconjugation क्या होता है यार अभी अभी अपन resonance में बढ़कर आए कि यार πाई बॉंड पाई बॉंड के साथ conjugate करता है पाई बॉंड लॉन पेर के साथ conjugate करता है पाई बॉंड रैडिकल के साथ conjugate करता है पर जब पाई बॉंड सिग्मा बॉंड के साथ conjugate करता है तो हम लोग उसको क्या कहा देते हैं हम लोग उसको कहा देते हैं hyperconjugation यानि कि जब carbon hydrogen bond की जो sigma electron density है वो जब pi bond के साथ conjugate होती है तो हम लोग उसको क्या कहते हैं hyperconjugation कहते हैं ठीके यानि कि hyperconjugation को और क्या कहा जा सकता है कि hyperconjugation is sigma pi conjugation क्या कहा जा सकता है hyperconjugation is sigma pi conjugation ठीक है तो बिटा हम लोग इस hyperconjugation को no bond resonance भी कहते हैं क्यों कहते है no bond resonance क्योंकि तुम लोग क्या देख रहे हो यार कि जब ये bond टूटा है ना और इस पर जब ये positive charge आया तो इस carbon और hydrogen के बीच में कोई bond present नहीं है इस वज़े से हम लोग इसको जो hyperconjugation effect है जो बेकरनाथन effect है इसको no bond resonance भी कहा जाता है क्योंकि जब हम लोग इसकी hyperconjugated structures का formation करते हैं तो उस condition में carbon और hydrogen की बीच में कोई sigma bond present नहीं होता ठीक है अब यार इसके लिए condition क्या होती कि यार हमें कब तो अब अगर अपन यहां पर इसकी condition की बात करें तो condition क्या होती बच्चों इसके लिए कि यार एलकीन, एलकाइन, है ना, free radical या फिर कार्बो केटाइन के respect में जब भी alpha position पर hydrogen present होगा यानि कि sp3 carbon से जुड़ा हुआ hydrogen present होगा तो हमें hyperconjugation observe होता है ठीक है अब यार एलकीन के लिए वही चीज बोला हुआ है कि यार ठीक है महाँ पर observe होगा कार्बो केटाइन के लिए भी same चीज है कार्बो केटाइन में कैसे होगा देखो यह sigma bond तूटके यहाँ पर जाएगा, pi bond form हो जाएगा, यहाँ पर positive charge हो जाएगा इस तरीके से यहाँ पर hyperconjugation observe होता है as it is radical में observe होता है, है ना, अगर अपन benzene ring की बात करें तो benzene ring में भी जब benzene के साथ methyl group लगा हुआ होता है या फिर benzene ring के respect में alpha position पर कोई carbon hydrogen present हो sp3 carbon hydrogen present होता है, तो हमें hyperconjugation observe हो जाता है अब आप लोग एक चीज और ध्यार लगना, वो क्या है कि जब आप यहाँ पर, यहाँ पर जब आप hyperconjugation करवा रहे हो तो जो अपनी pi electron density है, वो कौन-कौन सी position पर आ रही है ortho और paraposition पर आ रही है, यानि कि ortho और paraposition पर electron density क्या है जादा है और अगर यहाँ पर electron density जादा है, यानि कि अगर कभी भी electrofile आएगा electrofile का मतलब होता है electronically deficient species तो कभी भी अगर electronically deficient species आएगी, तो वो species कौन सी position से जाकर जुड़ेगी और थो या फिर paraposition से वो जाकर जुड़ जाएगी, ठीक है बेटा अगर class खतम कर दूँगी मैं तो अभी यह topics रह जाएगे मेरा aim यह है कि कम से कम GOC आधा हो जाए, ठीक है समझ रहे हो बेटा, GOC कम से कम आधा तो करवा दू यह मानलो कि 15 to 20 मिनिट और पढ़ाऊंगी, इसके बाद नहीं पढ़ाऊंगी ठीक है, खुश हो ना तुम लोग देखो, यहाँ पर वही सारी चीज़े लिखी हुई है कि इलेक्ट्रोफाइल आएगा तो वो कहाँ पर जुड़ेगा, और तो और पैरा पोजीशन पर यह इसके लिए hyperconjugative structures की बात कर दी, अब यार अगर इसके applications की बात करी जाए, तो हम लोग इससे क्या चीज़ इस इस एलकाइन की stability के लिए भी अपन यह कह सकते हैं कि यार जितने जादा जादा फ़ीशन होगा और उतनी ही जादा क्या हो जाएगी, stability हो जाएगी, ठीक है इस तरीके से, अब यार ये वाला जो example है वो थोड़ा सो specific example है किस तरीके से specific example है बेटा कि यहाँ पर 3, 6 और 9 alpha hydrogens present है यहाँ पर भी 9 है और यहाँ पर भी 9 है अब यार अपने दिमाग में क्या question आता है कि यार तीनो जगा number of alpha H तो same है अब कहाँ पर hyperconjugation जादा होगा तो बेटा वहाँ पर hyperconjugation जा जाएगा तो आपको पता है कि यार जो carbon hydrogen bond होता है वो ज़्यादा ज़्यादा वीक होता है carbon deuterium और carbon tritium के comparison में क्योंकि carbon tritium सबसे ज्यादा strong bond है then carbon deuterium and then carbon hydrogen bond तो क्योंकि यह ज़्यादा जल्दी तूट जाएगा यानि कि यह hyperconjugation जादा करेगा और अगर यह hyperconjugation जादा क करेगा तो तो क्या होगा इसकी stability क्या होगी जादा होगी that means कि हम लोग यहां पर stability order क्या बोल सकते हैं one is greater than two is greater than three ठीक है अगर radical की बात करी जाए तो radical में भी same है अगर heat of hydrogenation की अगर अपन बात करें तो यह दो factors पर depend करते है किन-किन factors पर बेटा कि जितने ज़्यादा pi bond होगे उतनी ही ज़्यादा क्या होगी heat of hydrogenation होगी और कोई भी alkene की stability जितनी ज़्यादा होगी heat of hydrogenation उतनी ही कम होगी यानि कि हम लोग एक तो देख सकते हैं इसको number of pi bonds के basis पर और दूसरा हम लोग इसको देख सकते हैं on the basis of stability ठीक है अगर bond length की बात करी जाए तो यार यह bond length के साथ भी बहुत अच्छा comparison देते हैं वो कैसे देते हैं यहाँ पर hyperconjugation नहीं है मान लो और जब hyperconjugation बन रहा है तो हमारे पास यह कोई structure बन रही है तो अब आपने यहाँ पर अगर अगर वान ओन टू c1 और c2 को अगर अपन compare करें तो आप लोग क्या देखें कि यह c1 c2 के बीच में क्या है double bond है है ना और hyperconjugation के बाद single bond है यानि की hyperconjugation की वजह से c1 और c2 के बीच की bond length क्या हो जाएगी increase हो जाएगी अगर अगर अपन c2 और c3 की की बाद करें तो अपन क्या conclusion निकाल सकते हैं कि यार पहले तो single bond था पर बाद में कौन सा bond आ गया double bond आ गया यानि की bond length क्या हो जाएगी कम हो जाएगी जबकि अगर अपन carbon hydrogen की bond length की बाद करें तो पहले तो एक proper bond था यानि की atoms क्या थे पास पास थे और जब hyperconjugation हुआ तो ये atoms की बीच में कोई bond नहीं रहा यानि की atoms comparatively क्या हो गए दूर हो गए तो इनकी bond length क्या हो जाएगी इनक्रीज हो जाएगी ये conclusion हम लोग यहां पर hyperconjugation की basis पर निकाल सकते हैं ठीक है अगर अगर अपन बेटा heat of combustion की बात करें तो heat of combustion के लिए हम लोग क्या कह सकते हैं क्यार जितने जादा number of carbon atoms होंगे उतनी ही जादा क्या होगी heat of combustion अगर किसी compound की stability बढ़ती है तो heat of combustion कम होती है as it is अगर कहीं पर strain भढ़ता है तो heat of combustion भी बढ़ेगा ठीक है अगर हमें इन चारों को arrange करना हो तो हम लोग किस basis पर करेंगे बिटा number of carbon atoms की basis पर आप लोग क्या देख लिए हो कि up to down जाने पर number of carbon atoms increase हो रहे है और अगर number of carbon atoms increase हो रहे है तो यहाँ पर जो heat of combustion है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा increase हो जाएगा ठीक है अब बच्चों यह वाला जो question है वो आपको attempt करना है यह question आपके जेई में 2021 27th July shift 2 का question है सभी बच्चे attempt करेंगे इसको और सही answer बताएंगे दुर्गेश पूछ रही है या फिर पूछ रहा है कि strain क्या है तो बेटा strain का मतलब है कि यहां की शुर्णक का मतलब होता है कि जैसे कोई रेंग पर मेंबर तो क्योंकि वहां पर हृं जाधा होता है यानि की थैनका मतलब यह कि स्टैबिटी कम है क्योंकि वह आइडियल बांड आंगल को फॉलो नहीं कर पाती है ना तो strain का मतलब है ring strains है ठीक है हुआ है मेरे पास सही आंसर ने आ रहा है बच्चों सही आंसर दो मुझे आप लोग सही आंसर ने आ रहा है बच्चों इस वीडियो को like share और अन classics करो बलकुल भी मत बूलो ज्यादा सा ज्यादा बच्चे इस वीडियो को like करो अपने friends के साथ शेयर करो ताकि वह भी प्रिप्रेशन कर पालें और इस चैनल को subscribe करो, चलो start करतेज़ा यहां पर आप लोग क्या लेख रहे हों कि यार, hyperconjugation एक permanent effect है, तो यार, बिल्कुल सही बात है, hyperconjugation कैसा effect होता है, permanent effect होता है, क्योंकि बिना किसी reagent की presence के हमें ये observe होता है, ठीक है, second statement क्या है कि hyperconjugation in ethyl cation involves the, ethyl cation का मतलब होता है, यहाँ पर क्या है, positive charge है, ठीक है, involves the overlapping of carbon sp2 hydrogen 1s bond with mt2p orbital of other carbon, बिल्कुल गलत बात ह क्योंकि other carbon का कौन सा orbital involved होता है, sp3 orbital involved होता है, ना कि sp2, यानि कि ये statement क्या हो गया है, गलत हो गया है, यानि कि हम लोग यहाँ पर क्या बोलेंगे, कि statement 1, 2 ठीक था, पर statement 2 क्या है, गलत है अच्छा, एक बहुत ही funny reading है बच्चों आपके लिए, what starts with an e, ends with an e, and only has one letter in it, बताओ, बताओ बटा, यहाँ तो दिमाग चलाओ यार तो बच्चों इसका जो answer है वो है, n envelope, start भी e से होता है, बंद भी e पर होता है, मतलब end भी e पर होता है, है न, और इसके अंदर सिर्फ क्या होता है, one letter होता है तो बच्चों आपके dream तक पहुंचने में हम लोग आपके साथ हैं, आप लोग इसी तरीके से लगातार महनत करते जाएं, आप लोगों को बार बार ऐसा हो रहा था कि यार माम आप session को end करो, end करो तो मैं end कर देती हूँ क्योंकि तीन बज़े से तुमारी वापस से class भी है, तो आज के session को बच्चों यही end करते हैं, अच्छे से preparation जारी रखो, अच्छे से अच्छा करने की कोशिश करो बच्चों बहुती कम टाइम बचा है आपके exam होने में, all the best बच्चों मचा दो